अब ढूंब जाहिए को जैसा कि आप सब्सक्राइब देख पार रहें पीए थिए और कोई फ्रेशाइब आपके पर शूंगे यहां पीशिष के जाएगी यहां के पहसी सारे बंचे यहां पर जॉइंच कर चुके आज देखते जाएगे दोस्तों, आज एक पढ़िया और पहत्रीन तरीके से, आज एक बहुती पहत्रीन और पढ़िया तरीके से, हम लोग बीमसी को कवर करने की कोशिश करेंगे, एक दम शॉट और स्वीट रखा जाएगा, सिंपल रखा जाएगा चीदों को, और आपको प करते हैं अपनी क्लास को आगे बढ़ाते हैं आप लोग, तो क्लास को आगे बढ़ाते हैं दोस्तों, पटा पटा और रख्चे जॉइन हो जाते हैं दीजिए, तो चलिए, मैरी बेस्ट गेट रहंग और 55 आईए, आम एन एक्सपर्ट इन गेट, यसी, एसी, एसी, जाई, और दोस्तों, मैंने अपना मास्टर साइड इरोटी से कंप्लीट किया है, इन इस्ट्रक्चल इंजिनिंग, मेरा बेस्ट गेट स्कूर 902 है दोस्तों, और अगेट इस्पिरेंस गेट इस्टी में तीन साल से उपर है, और सिविल इजिनिंग में आल्मोस में सारे करता हूँ, और BMC में तो मेरा बहुत ही ज्याद रुजी है, ठीक है दोस्तों, और मेरा कोड अभी दूस कर सकते हैं CS10, अगर आप 10% of discount अवेल करना चाते हैं, प्लस के सब्स्क्रिप्शन पे, ओके दोस्तों, प्लस के सब्स्क्रिप्शन पे, आप लोगो क्या-क्या हो सकता है, crash courses हैं, जो जो आपके papers हाने, MPSC हो गया, SSC हो गया, जो जो papers हाने के आते जाएंगे, उसी हिसाब से हम लोग crash courses लेके आएंगे, बातने live classes आपकी चलती हैं, आप जानती हैं, प्लब्लम नहीं आने बढ़ी दोस्तों, ठीक है, चलिए, तो शुरू करते हैं, आज तो हम लोग बिल्कुल समय परवाद नहीं करेंगे, समय परवाद नहीं करेंगे और बहुत जाधा पढ़ाई करने ही कोशिच करेंगे, ओके, बहुत जाधा पढ़ाई करने ही कोशिच करेंगे, ओके, so today we will discuss, so today we will discuss quickly, entire BMC, okay, we will cover entire BMC today, okay, building materials and construction, which is a very important topic, which is a very important topic, when it comes to your SSC, state exams इन में तो बहुत भी ज़ादा जरूरी है, okay BMC is very important और अगर मैं बात करता हूं, GATE और ES की, तो ES में इसका बेट अच्छा गासा है ES में, if you know about previous years, तो आप जानते होंगे कि आपके जो ES का पेपर होता है जो objectives आते हैं, उसमें objectives में हर साल 5 से 10 questions आपके, ठीक हैं from 5 to 10 questions आपके building material से आपके हैं, ठीक हैं obviously questions आपके dynamic in nature, questions बहुत dynamic हैं तो मैं कोशिश करूँगा कि आपको tips and tricks से, tips and tricks से conceptually चीदर remember कराने कोशिश करूँ ताकि आप लोग वहापे अगर guesswork भी करते हैं, तो आपके आफर सही हो सकें, okay okay my dear friend, and gate में इसका weightage 2-3 marks से maximum, ठीक है, इसमें कम आता है, in gate weightage is very less, so I hope it is clear तो जो exams में लोग focus करने वाले हैं my dear friend, जो एक्जाम में लोग focus करने वाले हैं, वो हमारा है, gate, gate questions very easy हैं, तो वो easy हो जाएंगे, ESE, जो भी आपके state level exam है, जो भी आपके state level exam से, okay, and जो भी AE, JEE की vacancies आती हैं, उन सम्में ये काम आने वाला है, ठीक है, जितने भी आपके DMRC, AUP, BCL, all exams will be covered, okay, so just don't worry, just don't worry, तो चलिए, we are ready, we are ready, आज हम लोग शुरू करते हैं अपनी class को, let's move ahead, so we will see, तो हम लोग आज देखते हैं, क्या क्या हम लोग कवर करने वाले से, आज के 3-5 गंटे में, ठीक है, आज जो marathon के बच्चों लोग विले हैं, उसमें लोग कवर क्या करने वाले हैं, ठीक है, क्या कवर करने वाले सब, देखिये, उसमें हम लोग दोसको कवर करने वाले हैं, सबसे पहले, cement, first of all, we will deal with cement, all, जितनी भी तरह की चीज़े, जो भी चीज़े important है, from exam point of, जैसे, cement के test क्या है, type क्या है, manufacturing क्या है, hydration reaction क्या है, clinker composition, जितनी भी तरह की चीज़े हैं, units of cement साब लोग प from any exam point of view, ठीक है, you won't believe me, ठीक है, you won't believe me, कि आपका जो cement or concrete है, इसी से सारे question आने वाले exam में, ठीक है, तो आप बहुत ज़दा focus करिए cement or concrete पे, जो कि इनका weight is दादा है, और जो बाकि आपका brick है, brick masonry है, ठीक है, इन से जो लोग बीवारे बनाते है, masonry जो होती है, timber, stone aggregate, इ then believe it or not, आपका cement or concrete सबसे दाओने वाला है, ठीक है, तो in this marathon session, तो मैंने कुछ ऐसा plan किया, in this marathon session, my most of the time will be devoted to cement and concrete, okay, cement or concrete, चलिए, बिल्कुल सही, तो next, चलिए, बढ़ते हैं, हम लोग आज आगे, cement शुरू करने जाएं, दोस्तों, अब हम लोग सुरू करते हैं, I hope आप हैं, आज हम लोग ये cover करने वाले हैं, इस class में, तो जिन बच्चों को इन topics में दिखका थे, अब उनकी सारी दिक्कात हतम होने वाली है, तो चलिए, दोगो, सबसे बहले हम लोग बात करेंगे, cement, cement की बात करने जा रहे हैं, अब हम लोग सिर cement, cement की बात चलिएगी, उसके हम लोग concrete देखेंगे, फिर हम लोग brick देखेंगे, फिर हम लोग timber देखेंगे, और उसके बाद last हम लोग देखेंगे दो उसको stones, okay, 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 ठीकें, और जो भी बच्चे हैं, वो ये उसे queries क्लियर करते रहे हैं, okay, चलिए, तो cement हम लोग समझाएंगे, पहले उसका, देखेंग हम लोग तो क्या क्या चीज़े बनती हैं, क्या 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 चीज़े बनती हैं, उसके बारे मात करेंगे, उनकी प्रॉपरिटीज की चर्चा करेंगे, ठीक है, और उससे एक्जाम में किसके सरे कुष्चन आते हैं, ये भी हम लोग बात करने वाले हैं, तो ये ग्वाती क्विक मेराथन ओने वाली है क्विक टाइप की मेराथन है जिसमें आपका सारा टॉपिक कवर करा दी जाएंगे okay okay my dear friends so then we will deal then we will deal with test cements पे क्या-क्या test करते हैं what test we perform on cement then type of cement okay all the types of cement we have more than 30 types of cement in market okay artificial cements manufacturing बहुत बढ़ चुकी हाँचकल depending on property depending on usage बहुत सारे हैं बहुत सारे cements हम लोग produce करते हैं okay my dear friends then we will then we will cover all the uses ठीक है जैसे आपने सुना होगा low heat cement तो चली शुरू करते हैं जादा समयना बेस्ट करते हुए okay बिल्कुल pdf I will try to provide on my telegram channel मैंने आपको बता दिया कैसे आप follow करेंगे मुझे आपको मैं फ्रीवेटर हमा प्रोवाइड करते हुए don't worry message कर दियेगा ठीक है आपको मैंने अपने सारे social handles बता दिये हैं तो आप लोग को पीडियस मिल जाएगी just don't worry चली दोस्तों शुरू करते हैं शुरू करते हैं लोग अब cement की कहानी तो cement की एगर मैं बात करूँ ठीक है cement की मैं बात करूँ अगर so there was a man एक महाशे थे जिनका नाम था जोसेफ अस्पदिन okay जोसेफ अस्पदिन was one man उन्होंने क्या किया था अपने cement को invent किया था he was the inventor of cement okay बहुत ज्यान सुनिए बहुत बढ़िया चान है तो इनोंने क्या किया इनोंने क्या किया यस है Monte Coo can you see limestone you है limestone Can you see limestone okay यह limestone उसके बाद ही आपका Clay इनोंने क्या किया Limestone clay और पाणी को मिल host Joseph Asufadelle ने क्या किया Limestone clay and water को मिला दिया can you see here okay इनों तीनों को मिलाया और तीनों के Mixture को and the combination of these three इनको बहुत हयूप लिए दिख जो पानी बिला यह क्योंकि पानी उपने बहुत है थे मिंथट ने रिग ख़िया थे सबया सब्सक्रा चीज कोईए जिसको नाम दिखिए स्प्सक्राइब क्योंकि भूंडिन भी आगई फ़ी आगी दे लिख़ा दिख़्रोंद लिखिविन के बाद एक चीज मनाई जिसको इनों नाम दिया सीमेंट उसके बाद इनों ना देखा कि सीमेंट तो बहुत बढ़ी चीज बन गी तो हम लोग सब्ज़ेगे लिए तो इनों ने क्या करा अपने गोस के साथ इसका पेटेंट ले लिया और एक कंपनी खोल दी ठीक है ऑफिर इनों ने क्या करा पेटेंट ले लिया है और फिर इनका सीमेंट दीमें दीमें 1124 से पॉब्लर होना शुरू हुआ अचा दोस्तों क्या बताईए मुझे बताईए कि प्रण बताईए विए विए यह चलने वाला है आपका आज का सेशन है यह चलने वाला है साड़े पीन गटा कम से कम तीग है बट हम लोग कोशिश करेंगे कि पांचों पांचों चैपर अच्छे से कवर कर लें थीग है यस ओके माइडियर फैस तो फिल्कुल सहीवाग तो से पहले कोई बीटिंग नी बनती थी क्या दुनिया में इससे पहले सीमें और यूज नहीं होता था तो सीमें जैसी कोई और चीज नहीं थी जो बिल्लिंग मना सके तो चलिए देखिये यह था मेरा पोर्ट्रेंट इस्टोन समझते है ठीकिए यह आपके पॉर्के पत्थर अब देखें यहां पर यह दो स्टों से जिए भी इक्दम सीमेंट जैसे इस अब होते पहले से पहले वह बात से से अब तो जैसे आप देख सकते हैं जो सिए फोर्ट्रे भी बैदरी कुर्ट चर्श आपको दिखाई दे रहा है यह दोस्तों फूरा-फूरा पूर्ट रिच्टोन से बना हुगा है, पौर्ट रिच्टोन भवाद ज़्यादा चलंगे था जैसे आपकी रॉमन सिविलाईज़ेशन दें पर्छाइं है पर हरे चीज दोस्तों हरे चीज हम लोग सब्सक्राइब है नहीं हम लुग पोर्टरेंड इस्टोण से समझाए वर इसे न शरेफ पॉकर्टुफमें। बेका 7 आप यह दो पस mitä री इत तो आंठे ब केसे आए पस्योंपोन पृट रेन तो और अज़िए। करें उना हुआ है सीमेनटि मैं Dentald इस प्रण व्हां है और सब करें पर charms शोबं प्रोटा करता है फाग्ड़ सोलाइं दी तो यह भी पहले प्र finely जुसेरे श्रुट wissen जी ने इसका नाम portland cement क्यों दिया, दिए यह नहीं ने आभिषकार किया है, जुने आपसा समय नाम क्यों दिया, i1 को प्रोपर्टीश है उसकी जो properties है color है जो binding nature है it is very similar to Portland stone it is very similar to Portland Portland stone और Portland stone क्या है दोस्तों यह मुझे बताने की जरौद नहीं है ठीकिए अभी मैंने आपको दिखाया Portland stone यह आपका Portland stone है यह पहले यूथ होता था और Portland में जो पथर पाया जाता था जो पत्थर पाया जाता था, उसे की जैसे property उसका market खतम करने के लिए, उसका market खतम हो जाए इसमने भाइसाब ने, मेरे जोशेप जी ने, cement की रचना की, ठीक है, cement का invention किया, और तब से यह popular हो ग üzerine, तो क्योंकि युदेर ब्राइब क्मपाउंण जिससे बायंतिक्विंड असमक्राइबारा क्लस कि अधिरे करें के अधिमिंट क्लेशा दिखा नाम से एक रहुत दिकमिकान जिससे बायंडिवांडिक राइंब हाई शैक stat, Maar में ब्रीन हो एक कि पहले से मेरा portland stone चलता था और जो से थे ने portland stone जैसी एक चीज बना दी जिसका नाम सीवेंट रती है और उने portland सीवेंट और वो धी में प्रचलित होता चला गया और आप जानते ही दोस्तों आज वो कितना यूज होता है चलिए दोस्तों आप जो फास चीजे देख रहें आस पास चाहे पत्थर थेखें चाहे सीवेंट चाहे स्टोन देखेंगे चीज articles करी है तो उसके अंदर उसके अंदर my dear friends बहुत तरह के मेंटेर होता है अप जैसे महां लेजेए आप भूम रहें और आपने पहाड़ी देखी और प पक्त्थर आपके है या जो भी आपकी चीज आप देख रहें आप आप सक बालू देख देख ने उन सब के अंदर आइरन उक्साइड, मैंनेशिया, समझने ही कोशिश करिए, ओके, होता ही है, होता ही है, कि everything in this earth has some minerals, और क्या-क्या minerals होंगे, देखिए, जनली क्या होता है, metal के सारे oxides होता है, metal के non-metals के oxides होता है, तेक है, क्योंकि metal और non-metals जो ले रहे हैं, अब metals non-metals जैसे आपके magnesium हो गय यह सब oxides बनाते हैं, तो जैसे मेरा calcium है, तो cao बना लेगा, aluminium है, aluminium है, aluminium है, तो मेरा l2o3 बनाएगा, क्योंकि exist करते हैं, जब लोग बंधन बनाते हैं, जब यह chemical combined होता है, तो ज्यादा stable हो जाते हैं, तो अर्थ में आपको aluminium नहीं मिलेगा, अर्थ में आपको aluminium oxide मिलेगा, ऐसे आपको carbon अकेली नहीं मिलेगा, carbon oxide मिलेगी, silica अकेली नहीं मिलेगा, si o2 मिलेगा, क्योंकि bond बनाने से, इनकी stability पड़ जाती है, तो यह सब कुछ गिने चुने 2-4 compound है, जैसे आपका calcium oxide को मैं lime बोलना हूँ, calcium oxide को lime बोलना हूँ, इसको मैं बोलना हूँ, air 2 o3 को alumina, can you see here, can you see here, yes, si o2 sir को मैं बोलना हूँ, silica बोलना हूँ, silica बोलना हूँ, उसके बाद मैं लिखा sir, iron oxide आपका क्या होता है दोस्को, iron oxide आपका क्या होता है, Fb2O3, Fb2O3, समझ रहे हैं, और ऐसी जो मेरा magnesium हो गया, MgO, और भी चीज़ हो सकती है, जैसे आपका Na2O हो गया, K2O ह हो गया, और भी चीज़ हो गया, और भी चीज़ हो गया, बत, but remember my dear friend, but remember my dear friend, that in majority of the materials, in majority of the materials, there are three type of materials, okay, in majority of things, we have three types, three type of components, okay, so क्या है वो मेरे three type of components, first one is your calcareous, first one is your calcareous, okay, first one is your calcareous, then is your arguleceous, and next one is your siliceous, बहुत द्यान समझ यह, okay, तो, आप जैसे, कोई पत्थार है माली जए, ठीक है, आप समझने कोशच करिए, कोई पत्थार है मेरा, तो उस पत्थार के अंदर, CAOB होगा, AL2O3 भी होगा, और SIO2 भी होगा, तीनों चीज़े होंगी अंदर, ठीक है, अब कुछ पत्थार ऐस सुआटे होगे सर, कुछ पत्थार ऐसे होगे, कुछ पत्थार ऐसे ओने वाले हैं जिनके अंदर, जैसे माली जी मेरा रॉट यहां ने बनाना चाहिए, यह नहां होगा, यह माली जी मेरा रॉट है तीना, यह रॉट आप उछा के लाए, तो देखे, इसके अंदर, CAOB कुछ पत्थर ऐसे होंगे इनके अंदर calcium oxide का percentage जादा होगा, okay which will have more percentage of CAO तब उस तरह के materials को मैं क्या बोल मुझे है, ऐसा नहीं है कि मेरा limestone, chalk, marine shells और जो मेरा cement rock है इनके अंदर AL2, O2 और silica है नहीं, होगा, इनके अंदर भी होगा, लेकिन इनके अंदर अगर मैं पूछूँ हूँ, अगर मैं पूछूँ हूँ कि limestone, chalk, marine shell, cement rock इनके अंदर क्या जादा है, CAO इनके अंदर मेरा calcium oxide की मात्रा जादा है, बाकी जो compounds है, बाकी जो आपका iron oxide है, SI Urdu है, बाकी सकी मात्रा कम होगी Similarly, similarly, my dear friends, यह जो आपके पत्फर यह आप देख रहे हैं, shale है, clay है, cement rock है, chalk है, blast furnace lag है, marl है, इन सबको मैं आगे बताऊंगा, discuss करूंगा, शिंदा मत कीजिया, Okay, तो यह जो आपका, यह जो आपका क्या नाम है, argilatious compounds है, इनके अंदर बताई किसकी मात्रा जाद होगी, comment down below कि इसके अंदर किसकी मात्रा जाद होने वाली वर्टा, इन सबके अंदर AL2O3 की मात्रा जादा होगी, और जो बाकी चीज़े हैं, जो बाकी चीज़े हैं, जै फिर अब मैं अगर बात करता हूँ, siliceous material ही, तो यह जो मेरे पत्थर हैं, जो मेरे rocks हैं, जो भी मेरे materials हैं, इनके अंदर सर ऐसा नहीं है कि sandstone के अंदर CAO और AL2O3 नाम हो, सब कुछ है, लेकिन सर मैं काऊंगा, यह जो मेरे sandstone है, इसके अंदर silica थी मात्रा maximum है, मैं है, मेरे हर एक material जे अंदर हर एक टाइप का chemical होगा, बट, अगर उसमें माल लेजाए, आपका 80-90% CA हो गया, 80-90% lime हो गया, तो मैं क्या बोलनुगा, दोस्तो, मैं क्या बोलनुगा lime, तो मैं बोलनुगा calcerous material, अगर उसके अंदर 80-80% मेरा AL2O3 हो गया, तो मैं बोलनुगा तो मैं यहाँ बताना चाहता हूँ दोस्तों, आप लोगो, मैं यहाँ बताना चाहता हूँ, जैसा कि आप देख भी पा रहे हैं, क्या बताना चाहता हूँ मैं, कि आपके जितने भी यहाँ पे देखे, listen, basic constituents of all the materials on and inside a surface, earth surface में जितने material हैं, उन सब में यही 5-6 basic चीज़े हो तो दोस्तों क्या करते हैं, हम लोग भूँ सारा raw material लेकर आते हैं, बहुत सारा raw material लेकर आते हैं अब देखें, जो से थे जितने क्या के लिए क्या है थे, lime stone, clay और water, तो यहाँ पर बिम लोग क्या करेंगे, what will do, हम लोग भूँ सारा raw material लेकर आएंगे, ठीक है, धरती से, यह मारी मिट्टे पथर लाइमसटोन लेकी इंगे, उनको अच्छे रेके ल स्टोर करेंगे एक ज commerce फिर उनके बाद उनको रजाए प्रपोर्शन नहीं उन yap प्रॉपर्टी में नहीं मिल पाएंगे, उसके बाद उन्हें हम पीसेंगे, उनको अच्छे से पीसेंगे, बॉल मिल में, दोस्तों यह आपके बॉल मिल है, हम लोग क्या करें, बहुत सारे पत्थर लेके आए, लाइम स्टोन, कैल्शेरिस मेटियल, अर्गलेस मेटियल लेके उसके बाद मैं क्या करूँगा, इसको भट्टे में गरम करूँगा, इसको मैं किल में गरम करूँगा, जो मेरा मटियल बन जाएगा, जो मेरा होमोजीनिस विक्षर बन जाएगा, ठीक है, उसको मैं भट्टे में गरम करूँगा, देखें, यह मेरी किल है, रोटरी किल नो इसको लोब डिटेल में भी समझेंगे, चिंता मत के लिए, आपने बस इतना समझना है, कि सर मैं धर्टी से बहुत सरा मेटियल उठा के लाया, लाइमिस्टोन क्ले, मैं कैल्चेरियस और आरग्लेशियस लेकिया, बेटा मैंने आपको भी होता है, लाइमिस्टोन आपका कैल् चेरियस और आग्लेशियस बडिटेल अधरमा एंग शीयरपात भी होता है, ऍटैकर मैं मेरा कॆ बनाता है, तक कि बहुत हुआ नगया होता है, बते मीस्टोन आपको लेकिन जब भूसे निकली के बाद बगणी केली है,। फिर यह जो मेरा क्लिंकर बना है सर। देख रहा है या बेख मेरे इस सर।4 list को फिर ऺई ph primero औरius सो याँ फिर में Mr li zaj टेख ओंद ने फिर उन्हान को घुनिता मेरे मेरे फिर इस देखियों आप उसे फिर pack करके भेज सके हैं, यह सब छीज हम भी लाग चुने दो ताकि हम रो डिजाय प्रोपर्टीज विल पाएं, हम चाहते हम इस प्रोपर्टीज विल पाएं, तो वह प्रोपर्टीज करता हूँ, ओवरल समझ गए सरा, ओवरल सर मुझे समझ में आ गया, ओवरल अज़र स्केविल पाएं, यहां पर आपर आपकी जो मैं कैरें गए, तो यहको पूर्टीज विल पाएं, आपके तो ऩरीज पींगे, देखेंगे सहर दोगोके सब्सक्राइं, जा यहां पीस होगा, अभी मैं बताय है, आई टोलि यह पूरस तो पूरा शेटप आप देख यहां पर आपकी जो मैटीरियल आया है करेक्ष्ट करेक्ष्ट होने के बाद उनको मैं आप इस होंगा जैसे यहांने बात की दी बॉल मिल्स ने यहां पर बहुत सरी डस निकलती है उसके आधिसे मां भट्टे भीजूंगा रोटरी किल में आए यहां यहां इसे आए कि अधिकर बाद एक किल्टे जान तो थंडा करेंगे या देख सकते हैं पे त्रेंगे हैं और बड़ते से जिप्टे से मेरा किल्ण से जाविए दो खलेंगे तो प्रूंगे तो फिर उसमें क्या करूंगा उसे मैं store कर लूँगा उसे मैं store करूँगा और फिर मैं उसमें gypsum और भी fly ash, windle component सब मिला दूँगा मिलाने से क्या होगा मेरी properties enhance हो जाएंगी और फिर मैं उसे सब चीजें मिला के अच्छे से piece दूँगा मैं उसे क्या करूँगा, cement को बड़े bunker में भर दूँगा, cement को silo के अंदर भर दूँगा और फिर cement silo को बनने के बाद मैं क्या करूँगा उसकी packing करूँगा और उसके अंदर में लिखतूँगा जो भी मेरा cement होगा, वो क्या होगा, cement manufacture हो चुका है, उनको आप में packing करेंगे, और pack करने का उसे आप market में face देंगे, अब जैसे आप देख रहे हैं, यहाँ पर ESP लगा हुआ है, क्योंकि बहुत बड़े dust हो जाती है, तो डस्ट को निकालने के लिए आप ESP लगा हुआ है, तो यहाँ पर जो heat हम लोग दे रहे हैं, उस fuel का पूरा management है, coales हम लोग यहाँ heat produce करते हैं, तो यह सब चीज़े हैं, yes, okay, my dear friend, तो यह आपका major process है, आप हम लोग समझते हैं, एक चीज़ को detail में, इसको हम लोग समझने कोश्च करेंगे, एक लिंकर क्या होता है, calcination से क्या what I am doing, sir, आपने limestone, limestone मतलब मेरा calcerious material, बहुत जहाँ सुनना, listen very carefully, limestone और claylia, claylia, जो argillaceous material है, उनको आप लेके आए, ठीक हैं, अब और obvious सी बात है, जो आप यह material लेके आ रहे हैं, तो इनके अंदर impurities भी आ जाएंगी, बहुत सारी, अंचाही impurities भी आ जाएंगी, समझ रह खोड़ी बहुत रहे हैं, इनको मैंने किया, heating, पीजने के बाद मैंने पल राइस करने का, बॉल मिले हैं, उसके मैंने इनको heat किया, आचा दोस्तों, जब मैं गरम करता हूं, गरम करने की प्रक्तिया को मैं बोलता हूं, calcination, क्या बोलता हूं, जब मैं किसी भी substance को हाई टे पिखल नने चाहिए, बस इतना हो कि वह इतना, उसका क्या ना मिए, ऐसा हो गया, मेरा जो इतना हो गया, कि वह Ques हो जाए, आपस में जुड़ जाए आपसको जुड़ जाए, आप माल लिगे अंदर आपका lime था, अंदर आपका silica था, अंदर आपका A2 था, खील बना ले जो जो आपसे क्यों हो जाएं, पिखल के जुड़ जाएं, पूरा नहीं पिखलनाएं उसको, पूरा नहीं कुझलाना है, उसके अजिस प्रोसेस में आप क्या करते हैं, तो obviously you know, जब आप हीट करते हैं, देखे हीट करते हैं, दो थीज़े होती है, आपके complex compound simple में टूट जात हैं, और जब उस simple component टूटता है, तो कुछ gases निकलती है, gases are liberated, क्योंकि bonds टूटेंगे, heat करने, bonds टूट कैंसर मेरे, gases are released, जैसे CO2 हो गया, तो याद रखिए कि calcination जो मेरा process है, उसमेरे CO2 gas भी वाल होती है, और भट्टे में, जो मैं भट्टा ले रहा हूं सर यहां पे, जो म यह, can you see the temperature, which is very important, यह ask, it can be arzen ingram, okay, okay, yes, yes, very good, okay, so now I'm very clear, now I'm very clear, that calcination होगा, उसका clinker बनेगा, clinker को आम लोग पीज देंगे, clinker को pulvise कर देंगे, जिब सम और, जो भी मेरी importance ही, उसको मिला के, मैं पैकिंग करके, भीज होगा market marketing है, जैसे कि मैंने आप लोग को यहां पे स process है, it can be of two types, यह, देखे, देखते जाए आप, तो, दो तरीके से हो सकता है, एक को होता है, एक को होता है, मेरा dry process, एक होता है bed process, तो dry process से बच्चों क्या करना है, हमने calciarious material, arglacivative बिलाया है, उसको pizza, जैसे मैं आपको बताया, कहा पीसेंगे दोसकों, वही मेरा ball मिल में पीसेंगा दोसको, बताया है मैं आपको, और ऐसे ही पीसा, पीसने के बाद उनको correction करने के बाद, पीसने के बाद, और उनको correct production बिला दिया दोसको, और store कर दिया, इसे बाद बताया है, और यहां से फ्यूल दूँगा, घर्भी दूँगा, और मेरे klinkर बन जाएगे, जब जब वो शूफर लगते हैं जब वह थंडे हुने लगें हार्ट झाएं पर भाल मिलके अंदर फीज दूगा और जगने इन दोफिर मिलके और फीज दूगा और विदें सेमेट सायलो इसालो मेरा फाइनल सीमेट तयार हो चुका है सिमेंट सालो मेरा फाइनल सिमेंट तयार हो चुका है और पैकिंग करके मैं भीज दूँगा तो यह जो मैं हीटिंग कर रहा हूं देखिए भट्टे के अंदर उसी को मैं को बोलता हूं इस अपको फाइटे आपको फाइटे आपट्य के अंदर इसका मतलब आपने उस में अपस में क्यूस हो जाय है सिर्फ इसलिए किया ताकि वो लोग आपस में फ्यूज हो जाए, मैटियल मेरा आपस में फ्यूज हो जाए, अच्छा यह तो मेरा ड्राइ प्रोसेस हो गया है, क्योंकि सर इसमें आपने कहीं भी बॉटर नहीं आइड़ किया, नो बेर बॉटर इस एडिट, यह तो यहां पानी मिला देते हैं, और मेरा खीचट सी एक जरी बन जाती है, क्योंकि आप लेके मिट्टी आ année हैं, लेके तो पत्थर आ रहें हैंगे उनको आप मीश्चर पीजे मिला देंगे, खीज प्त्री मुलेगे के ज़एगे, समझ रहे हैं ?। और्ड़िकों देखें यहां पर मिच्छी ठर्ने असान है, यहां पर mix करना असान है क्योंकि पानी से अच्छा mixture बन जाता है homogenous मिलाने में असान ही होती है उसके बाद भाई करना है उसके कुछ नहीं करना है आप उनको अच्छे से correct proportion मिलाईए proportion आप अच्छे से control कर सकते हैं और आप उसको फिर से rotary tail में cal sign कर दीजिए और rotary tail में आपका क्या होगा cal sign हो जाएगा और फिर क्लिंकर बनेगा जैसा मैंने आपको बताया क्लिंकर गरम गरम होंगे जब ठंडे पड़ेंगे तो hard हो जाएंगे फिर उसमें gypsum मिलाके क्लिंकर को पीस के अचा दोस्तों जो के पीसने वाले काम होते है फल्राइशन होते है वो आपका tube मिल या ball मिल में होगा जैसे कि मैंने आपको इमेज दिखाया था ठीक है अच्छे आती है लेकिन इसमें पाता है कि फ्यूल जादा बेस्टा पक्चों कि को सोचो पानी है कर रहाएगा तो उसको भी जलाना पड़ेगा समझ लोग पानी भी तो रहेगा उसको भी चलाना पड़ेगा तो क्या होगा प्रॉब्लम होगी फ्यूल जादा बेस्ट होगा तो आज कर दोसको modern process का है dry process अब हम लोग क्या करते है फाणी मिलाए फाणी मिलाए विनाही हम अच्छी से बिसकरने को सच करते है तो इन इस देज अब ड्राइप्रोसेस होता है जिसने fuel consumption कम है क्योंकि पानी है जब पानी नहीं यह तो fuel consumption कम होगा अब यह जी हाँ तो वेट मेरा अच्छा था और वेट म सब्सक्राइब करते हैं ड्राइप्रोसेस का भी चलंग में है तो चलिए पढ़िए सीमेट आप समझ गया है अब दोस्तों मेरे बात ध्यान सुनिया यह जो पेस स्लाइड आपके सामने आई है बहुत महरत होई है तो आप लोग उसे अप्रिशेट करिएगा और आप लोग इना मैटेकल की फॉम में जमझ दे हैं आप मैं है को बना लिक्स म में का लग déjà सब पासे बरियर अविए घ्या उस और साथचीजे होगी लाइम, सिलिका, ऐलुमिना, आइरन ओक्साइड, मैंनिशिया, सोड़ा, प्रोटेस्ट, सल्फर, ट्राउक्साइड, और भी चीज़े होंगी, बड, ओविसली, सबसे जादा क्या है, उसमें, सिये हो, मैं चाहता हूँ, सर्जो मैं रोमेटे लेके आया हूँ, उसके अंदर सियो की मात्रा कितनी रहे, लगबग 60-65%, ठीक है, 63, 20, 6, 3, 2, देकिं कैसे आप करना है, 63 का सिक्स यहां आगया, 63 का 3 लिजे यहां आगया, ट्वेंटी का 2 लिजे यहां आगया, तो मैं इसको यहां से आप करताू, 6, 2, 6, 2, 2, ऐसे आप याप कर लिजे, 6, 2, 6, 2, 6, 3, 2, 1, 6, 3, 2, 6, 3, 2, करता है लाइम स्ट्रेंध को कंट्रोल करने वाला मेरा लाइम और सिलिकर है अगर आप लाइम को स्लोगरता है यह जब आप आप लाइम की मात्रा को कम करेंगे तो चीजें जल्दी जल्दी होगी और लाइम के करद मात्रा पढ़ाएंगे तो चीजें जल्दी होगी तो अब क्योंकि आपको इमेजिन कैसा करना है अब उसको इमेजिन करेंगे जो सारे तिन के अलग अलग होता है तो उससे क्या होता है वो भी सेटिंग जल्दी नहीं करता है तो अगर आप सिलिका पढ़ा देंगे तो चीजें आपस में अलग हो जाएंगी सीमेट के पार्टिकल दूर हो रहा हैं बॉंदी प्रॉब्लम को समझ लिए स्पीड जैसे आपका अलग है जैसे आपका अलग है आप समझ चाहिए स्पीड बच्छों आपनों पेशेंस रखिए बस आप सुनिये मेरे तरफ से एक भी पॉइंट शूटे करें गल्कूर चिंता मत कीज़ों के आप लोग कमेंट इजे मैं सब को लेकिन अगर इसके बहुत जादा होगा बेटा इची समझे जल्दी काम शेतान का जो भी चीज़ जलवाजी करेगा वो गलत है अब आप लोग भी आराम से पढ़िए ठीक है चल्दी आराम से पेशेंस रखिए तो आपको सब्कूर सही होगा जलवाजी करेंगे दिक्तर उ इन सब को फ्यूस कन्डे में कोन मदब करता है अर अक्षाड तो अब देख लिका का परसेंटेज आपका 17-25 की वीची कुछ भी हो सकता है चाहे 22 परसेंटेज जाए उसको कोई प्रॉल्म की बाद नहीं है लेकिन इन जंडर जो पुकों में लिखा हो ओं में आपको बता र और मेंगनेशा क्या करता है अनसाउंड नाता है वेटा सबसे इंपॉर्डट पॉइंट यहां पर अनसाउंड नेस अच्छा दो आप सोच रहोंगे साउंडनेस यह क्या रही है देखे पहले तीन चीज समझे ए ट्रिक समझे जो पॉइंट आपको यहां रखने मोटे मोट एक है मेरा लाइम और सेकेड वणी ईप सिलिगा यह दोनों इसट्रेंद वाला है ठीक है उसके बाद साउंडनेस को अंट्रोल करने मैले तीन लोग सब्सक्राइब करें मेरा सीमें एक वाल्यूम चेंज कर रहा है जब आपने सीमें पानी विलाया और वॉल्यूम चेंज बहुत ज्यादा हो रहा है तो मैं बोलूंगा सर मेरा सीमें इंसांड नहीं हो चाहिए सर आपने दीवार बनाई धर तो आप अगर unsound cement है, let me write it here, let me write it here, unsound का मतलब, unsound means, unsound means high volume changes, unsound means high volume changes, okay, unsound means high volume changes, yes, clear, तो मैं चाहता हूँ कि मेरा cement क्या रहे है, sound रहे है, cement sound रहे है, उसकी volume change जादा ना हो, okay, my dear friends, उसके बाद और भी दोचाल लोग यहां पर आ जाते हैं, जिनको कोई मतलब नहीं से बट आ गए हैं, हम लोग चाहते नहीं थे, जैसे soda, potash, alkali, आपको पता है, metal के जो oxides होते हैं अब माल देle cement के अंदर alkaline, यह है तो cement जब पानी जाता है, तो पानी के साथ यह alkaline घुल जाती है कि अलकली पाने से बहर आँती है तो इसके बाद चाहिए आपको पता है अलकली को बूली होगी है लेकिन पानी इवड़करट हो जाएगा और ऐलकली पीषे चुट जाएगे और सफेज धब्बे पड़ जाएगे इन सफेज धब्बों को इन वाईट पैचेस को मैं क्या बोल तो वह पैचिस नहीं पढ़ना है क्योंकि इस पोपर salt deposit हो रहा है और वह salt deposit आते कहां से हैं या तो cement के अंदर से आते हैं या तो मेरा weather से आते हैं बहार से मौसम से समझ दे हैं आप बहार environment से atmosphere से मेरा chemicals आते हैं तो भी मेरे तब बढ़ सकते हैं ठीक है तो alkalis मुझे desirable नहीं है लगे क्या करते है वॉलिंस चाथे मुझे दस या शुपज होते हैं या ए कि रहात है करते हैं बिदक्रत की बात थे पर बत क्रंग को तो करने वाला है अब मेंसे ब्सेंद करने वाले जब को दूर-दूर करता है, बंधन में problem लाता है, ठीक है, ये bonding में problem लाता है, इट creates problem, during bonding, टो सीमेट अपका strength देगा, लेकिन जदा होगा, तो obvious भी क्या होगा, चीज़े slow होंगी, और आपका चीज़े अलग-अलग होंगी, और आपका चीज़े अलग-अलग होगी, और अल्वना कैसे आतकना है, फास्ट, क्विक, तेज, ठीक है, जाता होगो तो दिक्कत किया दे, आइरन ओक्साइड आपका क्या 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 सबको बांध के रखता है, इनको आप याद रखे हो कि है, चलिए, बिल्कोल, सी वाटर यूज़ करने से लिक्राइस आता है, बिल्कोल स सब कुछ था, लेकिन कुछ चीजें से हम लोग क्लिंकर करने के बाद भी उला रहे थे, कुछ चीजें, सम पॉंपोनेट्स, आइडिंग आफ्टर क्लिंकर कॉंपोजिशन, यहां में आपको दिखाया था, यहां देखिए, इस डिएग्राम में यहां जो मेरे क्लिंकर बनक सकता हूँ, क्योंकि दूस्ता आपको पता है, जो मेरे आजकल thermal power plant से कोईला जलता है, बहुत सारा fly ash निकलता है, वो fly ash मेरे dispose भी हो जाता है, उसे हम लोग सीमेंट में इसमाल कर सकते हैं, इससे होता है कि सीमेंट की workability बढ़ जाती है, ठीक है, सीमेंट की workability बढ़ जाती है समझ रहे हैं, तो उसको यूटलाइस करने रहे हैं, उसे सीमेंट भी यूज़ करता हूँ, आजकल गौर्मन भी कापकी योजनाय चला रही है, तो fly ash से मेरी workability बढ़ जाती है, और मेरा जो अपना waste है, वो भी dispose अफ हो गया, और साथ ही साथ सीमेंट की industry में यूज़ भी हो धहर बढ़ाने के लिए, सीमेंट के अंदर patience बढ़ाने के लिए, मैं क्या करता हूँ, what I do, I add gypsum, gypsum में 23% मिलाता हूँ, ताकि क्या हो, setting time बढ़ जाए, ताकि मेरा सीमेंट कैसा हो जाए, slow हो जाए, ताकि मेरा सीमेंट कैसा हो जाए, slow हो जाए, yes, यहां में लिख देता अब होता है, जो मेरा क्लिंकर बनता है, इसके अंदर है, जो मेरा क्लिंकर बनता है, जो मेरा क्लिंकर बनता है, यहां देखा था मैरे क्लिंकर, यह था आपका क्लिंकर, यह क्लिंकर था, अब आपने क्लिंकर बना था, जब आपने इसको गरम किया था, हीट किया था, कितने इतना temperature आपने बढ़ा दिया, इतना temperature बढ़ाया, temperature इतना ज्यादा हो गया, कि आपका क्लिंकर की जो नॉमेटियर्स थे, जो compound थे, वो सब जो गए, ठीक है, resultant compound जो बनते हैं, fuse होने के बाद, गरम होने के बाद, उन्हें बोलता हूँ से, बोलता हूँ से, क्या बोलता हूँ देखें, यस, क्लिंकर निकला मेरा गरमा गरम महार बटे से, और temperature कि वहाने कितना रखा था, क्लिंकर मैंने आपको बढ़ाया था, बढ़ाया था, बढ़ाया था, 14-15 हो है, ना, high temperature, क्लिंकर बहार निकले लेकिन उनका तेमरेशर से अभी 1200 है, आप क्या करिए, उनको चाहिए, अगर आप चीजों को हॉले हॉले करेंगे, असानी से करेंगे, ग्रैजुली करेंगे, तो development अच्छा होगा, ठीक है, अब होता क्या है, क्योंकि जब आपने उसका temperature बहुत जादा करा, तो जो अंदर CAO, silica था, lime था, alumina था, यह सा आपको जोडने लगेंगे, ठी अब आपको जोड़ा बनता है, मेरा tricalcium silicate, क्या बनता है, tricalcium silicate, tricalcium silicate, tricalcium मतलब CAO, 3 CAO, 1 SiO2, तो इसको मैं short rate रसे लिखता हूँ, C3S, यहां देखे, symbol है, C3S, अब ऐसी मेरा dicalcium, dicalcium मतलब 2, तो 2 CAO, not SiO2, इसको मैं मोलता हूँ, C2S, पता होगा आप लोगो, ऐसी trical इसको मतलब 4 CAO, 1 alumina, और 1 epitose के अगर जुड़ गए, तो मेरा बनजय का C4A है, इसमें A का मतलब alumina, F का मतलब, यहां आपका iron oxide, A का मतलब alumina है, S का मतलब दोस्तों क्या है, S का मतलब आपका silica है, C का मतलब lime, समझ गए आप, इनके नाम क्या है, नाम क्या है, नाम क्या है नाम क्या है, alite, bellite, cillite, bellite, simple, simple, बता है आप सबको, तो मेरे clinker के अंदर सरे यह 4 compound है, और 4 compound बहुत ज़रोड़ी है, कुछ ना कुछ इंका काम होता है, आईये समझा जा जाए, सर, ठीक है, इनको समझा जाए, आँछा याद रखो, तुमारा S3S के अंदर कितने compound है, कितन सब्सक्राइब कितने मॉलेकुल है मैं दिए छेल तभी तो मैंने लिखा सी पोर यह है चार सी होके एक अलूनाज और एक आरेनोसर दर जुड़ गए जोड़े क्यों कि आपने टेमरेचर दिया अचा इनके अलावा भी छोटी मोटी अलकली वगएरा पढ़ी रहती है इनके अलावा भी सब्सक्राइब कुछ अलकली सोडा पोटेश इसा पढ़ा रहता है ना सल्फर पढ़ा हुआ है मैं चाहता नहीं हूं लेकिन यह है अंदर क लेकिन जो में काम हो रहा है आपका वह हो रहा है किससे लाइम से सिलिका से और अल्यूना से लाइम सिलिका अल्यूना आपके में पॉंपरेंट हैं देखिए यहां सुनिया है सबसे बेस्ट सबसे ओ है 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 घौर इफेर डिश्टि को अच्छे से अब बटों के अंदर तो सबसेंट अच्छे के और सबस्क्रीस तरह कोसें श्रूल ऌति-टील की सिर्ट की करते हैं 5लाकशत चुरींट अगर जो बाद नहीं पार 5-6 महात्यवत》 यहलो मैं च्रांट खूजिए नहीं पु करनेगे सिर्टोस फर्जीम्राइब UEश के श्रूल quicker, और खूशहर के शिपर हाईब मेरी freezing thawing resistance तर जाधा होगी इसमें freezing thawing resistance जाधा होगी गया CTS होगा और freezing thawing resistance यहां पे कम हो जाएगी आप सोचिंगे freezing thawing resistance जमना पिखलना दोस्तों आप एक चीज चीज समझेगे आप माहले कि एक दूंदिक कंट्री से लिए होता है नहीं है 2012 नहीं करना है जो इस अबरुम हमने क्ट्रा प्राट pregnant बोल्च विभाथ है 9 सेटी करें म fiल दिछाब्या दौि अगर आपका स्थाईश के मात्रा ब्री मारा कारी ありंक नाइक थो रखेंगी और का चाहते यह अच्छी बात है लेकिन जो आपका यह है C2S यह दिक्कत है यह प्रॉब्लम देगा समझ रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल सही बात है तो आपका यहां पर फिर्ण फारेशन स्कम हो जाएगी यह जाधा हीट देता है यह पांसो जूल पर ग्राम अगर इसका आप लेंगे और रियाट करेंगे पाने से तो कितनी हीट निकलेगी कितना हीट फारेशन आएगा 500 जूल और इसका खोलेशन आपका लिवग से न अब सीडोस यहां और श्रेंग पर आपका अब सब्जी करेंस और याद रखतल के यही धोना है मेंकर मतलब वंबर यहीं दोना है जो इन और इनसे प्यूत नहीं श्रेंग ज़वासी करते हैं इन से के सेंटिं टानि काम होता है। कि इस्थी ऑले हैं क्याद स्प्थूर्टैंच करते हैं यह क्यों झ Eggs затू को आप और हम से नियुज्डवाजी करते हैं इमिजिटली जो पाने को देख रेक्शन कर जाए या फ्लैश सेटिंग करें है यहाद रखिए वह है मेरा सीध्री है जहां को सता है यहां देखे जितना भी आप गोड़ एर टैलिक से देखें वह सब रट जाहिए वह आने वाला है समझ लिए बहुत इंपोर्टन ठीक है बहुत इंपोर्टन तो इमना परस कंपॉंड है आप आपको बता है जलवाजी तो सेटिंटाइम होगा क्या होगा कम और जब भी दोस् यह सुनते ही आपको एक बात याद आनी है सुनते ही आपके दिवान गाना चाहिए शल्पेट है कैसे मैं जब आपको समझाने जा रहा हूं चिंता मत करिए ठीक है बस आप समझ गए है जलवाजी होगी तो बॉल्यूम चीन जादा होगे क्रैकिंग होगी बहुत जादा और सबसे कम ही जैना चाहिए टार सbor दे आम चेट करेस्त शचरी खलेगा यहां रेमि Shark करता है एक रविल मेरा। कम मात्रों जल्पी से बन गी होना नहीं किसे नहीं हम को समें पर आणब होसा चीन बढ़ना सेदा इस में इसकेड मेरेसे समिव्य spongy को सब्सरती बढ़ने सी सीपोर एक बढ़ेगा तो मेरे स्टेमेंटिक स्टेंथ क्या होगी दोस्तों कम होगी समझ गया बहुत बेगार है यह और यह रिस्पॉंसिबल है और मैं आपको बता देता हूं क्योंकि यह जलवाजी करते हैं तो इंसा इतना महदर है नहीं अब बन जाते हैं बन जाते हैं त स्टेंग को कम करते हैं जलवाजी होगी और ऑफिसलिवाजी होती है तो प्रॉब्लम साना शुरू हो जाते है तो आप याद रखे कि मेरा जो क्लिंकर बनाए उसके अंदर वो कंपाउंट में है वो है उपर के दोनों सी टूस यह दोनों स्टेंग करते हैं यह अगली स्टे अब जो आपका C3S था यह आपका C2S था माइट जाहां सुनिया है अब इन में पानी मिला है इनके बीचे जो दोस्तों केमिकल रियक्शन होने वाली है इनके बीचे जो केमिकल रियक्शन होने वाली है इनके बीचे जो केमिकल रियक्शन होने वाली है इनके बीचे जो केम और जब यहreating करते हैं bet नकी अर्वित कर आछेज था जब गीर्याइक करते हैं तो वेटा क्या बनता है । जैय sensor एक तो पनोल। नम खुमातलों क्या अक्यगा की हटमऊहने मुटना राज और जसे इसे मृत曦 शेक से यहां पर शेक शोंब्राफक Con Whenever .3 water. .3 water. यह अपका क्या है? CSH Gel. अब यह Gel ही आपका responsibility है किसके लिए strength के लिए? जैसे- जैसे मेरा cement जमता जाता है. ठीक है? जैसे- जैसे मेरा cement जमता जाता है, strength क्या होती दोवंको? strength बढ़ती जाती है, ठीक है? इस CSH Gel के साथ साथ, इस CASA gel के साथ साथ मेरा calcium hydroxide भी बनता है, जो कि अच्छा product नहीं है, ठीक हैं, अच्छा product नहीं है, अब आप समझें हैं, इस CASA, veo-to-IS जो साथ साथ बनआएं, वो एक by-product है, undesignable है, गो अच्छी बात नहीं है, अच्छा नहीं है, क्यों? क्योंकि उससे होता है sulfated है, उससे हो कि अच्छा प्रोट नहीं है जिससे अटैक हो रहा था वह बन दएक पर सब्सक्राइबू न चेल तो ज्यादा बना रहा है तो मुद्धन सब्सक्राइब तो इसको अगर आप देखें कंपेर करें तो जैल मेरा ज्यादा बनता है किसमें तो मैं कौँगा सीवेंटिक वह बहतर है तो समझते हैं बहुत असान सी बात है इसको आप याद रखिए बस आप याद रखिए यहां से जो मेरा एक्रिंजाइट जैल बना यहां जैल जो मेरा बन रहा है सर वही मेरा जैल रिस्पॉंसिवल है याद रखिए बच्चो बहुत इंपोर्टेंट वही मेरा जैल रिस्पॉंसिवल है इस्ट्रेंग के लिए ठीक है अच्छा हाइटिशन डिबेंड किसके ओपर करता है तर जाहिर सी बात है अगर आप उसके अंदर क्या ले रहे हैं अगर मुझेज़ करते ना आपक दुट्रेंगे में बुटक प्रेम मिल जाएगी चिंदा मत ओ ठीब cassette मिलेगी ओव के तो मेरा जो इंग्रीडियंस है इंग्रीडियंस हिसाप से रहे हैं जल़वाजि वाला इंग्रीयं अंदर है तो जाहिती बाता और रिक्शन तेज थे जैसे मेरा C3 है पाने को देख यह मेरा C3 है पागल जाता है तो रहां करता है इम्मीजिएटली समझें आप सब्सक्राइब करते है तो रहां में रहां करते हैं को मेरा C3 हैा जो भी यह है आपकर्णे समय हैं मैं के इस अधर क्लिंकर के अंधर 4 चार चीजे जैए और वही पाने कसा गयाट करके जल मनाती है वही मेरा पानिक साथ रियाट करेंगे जब भी तो बनेगा से मेरा जल या बनेगा जल पार्टिकल्स और इन जल को अपसे मैं बोलूँगा क्या बोलूँगा या एट्रिंजाइट जेल अब जरा समझो यहां समझने कुशिफ करो कि सबसे ज्यादा हीट यह सब एक्जाम में आएगा तभी मैं लेकिया है उसमाई सामने हीट ऑफ इसका है देखो अभी बता है मैंने पागल आदमी है यह बहुत जल्दी में रहता है कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अगर दो प्रॉब्लम नहीं होगी ठीक है बिल्कुल अच्छी बात होगी वाईटी है न वो तो बन जाता है तुम जब रॉम मटिल लेके आयो रॉम मटिल के अंदर अलुमिना था आईरन ऑक कि अगर तुमने सब का एक ग्राम लिया देखो अमा उठीट का नहीं अगर तुमने सब का एक ग्राम लिया दो सभसेट है कोल मनाएगा यह सीवरे सिर्डियू सेडिया विल्कुल समाझ भेसर जार नो ब्लॉब्लम अब मैं बात करता हो रेट ऑडरेशन दी हैम में बात करत लेकिन तुमने देखा कि C4AF, C4AF पर 20 ग्राम रियक्ट कर गया है, तुमने C3AF का देखा सर प्लस ग्राम रियक्ट करा है एक सेकंड के अंदर, फिर C3S का देखो कि C3S और C2S क्या करते हैं, स्लो चलते हैं, C3S और C2S तुमारे स्ट्रेंथ वाले लोग है अराम चलते हैं, इ पहले तुम लोग कर लो हम तो अराम से चलते हैं, हम तो महीनों बाद खेल खेलेंगे, हम तो महीनों बाद इस्टन देखे आएंगे, तुमको मैंने बता दिया पहले ही, कि C2S और C2S के स्पीड इतनी जागा नहीं है, आराम स्पीड लिखा है, ठीक है, स्पीड उनतर स्पीड लो है, ठीक है, बिल्कुल सही, तो मैं अब बोलूगा यहाँ पे, मैं बोलूगा, क्योंकि अराम से चलता है, तो जो C2S है, इनकी से स्टेंध भी जाद आएगी, अरली स्टेंध मेरे कौन देगा, C2S, और लेट स्टेंध, अल्टिमेट स्टेंध मेरे कौन देग किस्ट्रेंध इन होनों से आ रही है, इस्ट्रेंध सिर्ण्थ सोटवीट से आती है, और अगर मैं आप सेटिन टाइम की जवार करो, कि सबसे जख 20 हमें हाट लो हमकों कौन दिखाई देगा? तो C3S, जो सबसे पहले मैं हाट होता हमकों कौन कौन है? C3S, सबसे पहले पान सबसे लास्ट में कोई आएगा सीट गुए अब जो मेरे पार्टिकल थे वो इसने पानी जुड़ा तीक है इसने मेरा पानी जुड़ेगा पानी जुड़के बनाएगा जेल और जेल के जो पार्टिकल बनेगे कुछ पानी उसके अंदर होगा जेल के पार्टिकल बनेगे कुछ पानी उसके अंदर होगा सब कितना पानी उसके अंदर जा सकता है याद रख को 23 परसेट इस तरह के पानी जो जुड़ गये जो जुड़ गये उससे बच्चों में बोलता हूं बाउंड वाटर और कुछ पानी लोग और डालते हैं ताथी चीज वड है खानी वीच में जगे है आणी जो कंषसी आखी रहे हैं तो वह मेरा पानी में तो चुटा चलके प्लीन पर्लीच को और दूबा जल में पानी पानी में पीमी आए कट। जो कमाइन नहीं हुआ वह लगवक 15% एधा है अच्छा ज्यादा क्यों लेके चलते हैं तोड़ा ज्यादा इसे लेके चलते हैं ताकि रियक्ष्ण अच्छे से हो पाए अच्छे से वोपाए अब ऐसा तो है नहीं को तेस की जरोते हैं तुमने तेस दिया ओफेसी बात है कि तुम जो यहां पर CTS ले रहे हो उनको जरुआते पानी के लगवक 23% उनको लगवक 23% पानी करोते हैं लेकिन थोड़ा सा पानी ज्यादा लेके चलते हैं ताकि रियक्ष्ण अच्छे से अच्छे से अच्छे हैं लेकिन हाँ यह बात साच है कि in order to complete in order to complete the reaction हमें तो सिर्फ 30% पानी चाहिए लेकिन थोड़ा सा एफिशेंसी चाहिए रहे है जिसके लोग ज्यादा पानी लेके चलते हैं ओके यह समाझ में आगे तो आप याद रखिए कि मेरा water by cement ratio मतलब सीमेंट अगर मेरा 100 है तो water कम से कम 38% होना चाहिए इससे कम रखेंगे तो आपकी जो reaction से जो पानी लेके चलिए तो reaction आपके अच्छी होगी फिर बात करते हो तो sulphate attack की बहुत ज़रे sulphate attack आ रहा है और अभी मैंने आपको बताया था कि जैसी बेटा आपको C3A दिखे तुरंट आप बताईए sulphate attack तुरंट गोले sulphate attack C3A मतलब sulphate attack क्यों देखिए यहाँ पर सबको यहा दिख रहे हैं C3A जब पानी से react करता है तो बनाता है CAS gel जैसे वो CSH gel होना रहा था C3A मेरा CSH gel होना रहा है वैसी मेरा CAS gel अब यह जो CAS gel होता है सर यह gel बहुत खदरनाग है सर यह gel क्या करता है सलफेट जो भी आपके calcium sulphate magnesium sulphate कोई भी sulphate होगा उसके साथ जुड़के calcium sulphate बनाएगा जिसकी volume बहुत जाता होगी सर यह gel इतना खूल जाता है इतना खूल जाता है कि इसकी जो volume है सर 227% बढ़ जाती मतलब दो गुना से भी जाता जब इतना volume बढ़ेगा तो सब्सक्राइब मेरा सीथ्री अंदर है और सीथ्री को गलती से sulphate मिल गया सीथ्री में जेल बनाया और उसके जेल के साथ जब sulphate जोड़ गया है हर एक बहुक कमपाउंड जेल होगा उस जेल के साथ मेरा sulphate मेगशियम sulphate जोड़ जाएगा समझें तो जो कमपाउंड बनेंगा उनकी volume जाता होगी और जब volume जाता होगी तो उसको volume जाता होगी तो क्या होगा फैले लगेगा मेरा concrete यहाँ देखो फैले लगेगा और इस तरह से दरारें cracking falling यह सब होने लगेगा तो मेरा concrete expand करेगा देखो expansion होगा बहुत सारी cracking आ आपका जो CVA है उसके जल से जब sulphate जोड़ते हैं तो volume बढ़ती है volume बढ़ती है volume मेरी बढ़ जाती है कोई प्रॉलम नहीं अब तुम पूछो के सर यह जो मेरा concrete था अच्छा कासा concrete था इसमें sulphate आया कहा से इसमें sulphate आया कहा से यहाँ देखो सॉइल से देखो यह तुम्हा सॉइल दिख रही है इस सॉइल से सॉइल आ जाएंगे ग्राउंड वाटर से आ जाएंगे समुदरी पानी से आ जाएंगे जाएंगे साथ एक बच्चा पूछ भी रहा था है है ना very harmful sea water से मेरा sulphate आ जाएंगे calcium sulfate, magnesium sulfate, magnesium sulfate है ना गटा होती है तो को पता मसाला लगाते है तो ब्रिक एंदर से भी आ से सथे हैं और जो मेरा seaver होते हैं सीवर के अंदर के होता है बहुत सारा कछ्रा होता है महाँ से भी मेरा sulphate आते हैं तो बहुत डीटिल मेंने जाहेंगे आप पर अगरॉमेंटगेए पूरा सब्सक्रावन सब्सक्राइब देखो देखो अब इसा करिए अब बच्छों करिए आप ऐसा करिए आप ऐसा करिए sr, इसकी मातरकों से 2-3 % अची है, ताकि क्योंकि gypsum का काम क्या है, gypsum का काम सेटिं ने कम करना भी है, लेकिन sr आप ऐसा ना करिए कि उसको 15 % ले ले ले, अगर आपने उसको बहुत जदा लिया, तो sulfate attack हो जाएगा, अगर आपने उसको बहुत जदा लिया स्मझ में आगि और यहां दखे सर्भिक होता होता है किसके सोता है चुर्ड वाइक होता है सीध्री ए और यहा आपने देख admired reactor पीर कि यहां देखा था this सिबाहलों के यहां अपने देखा था सीयोच उड्आइबल कहें यहां अफने देखत था दुकितने टाइब की दो पेरा दुकित है फील्ट गॉसा लैब करूंगा अब पील्ट टेस्ट करने मिनन कमें ऐसे फिजिकल टेस्ट टेस्ट फिर केमिकल टेस्ट सारे टेस्ट हम लोग अब वादेक्षिकल करने पढाले हैं अब पाइनेस से करिस्टेंस शुर्ट सेट इन देखे लोग से बहुत आयो गोई है यह लैब में करते हैं तो फिल्ड एस देखो क्या होता है तो ग्रीनिछ के लिए सब को पता है ग्रेश रंगा गरा सीमेंट होता है अगर तो अपनी सिमेंट इस पीछ में रखो तो उसे स्मूर होना चाहिए लख नहीं होना चाहिए यह इ अगर तुमने सिमेंट को पानी से भरी पाल्टी में पेका, तो उसे थोड़ी दर बाद ना चाहिए. पहले कि वाज़न तेहर रह उसे कि लॉअने चाहिए और जो गण नगव दो स्पार्म के लिए मदर्ण होगों । थो सम्ट टा है बहुत है इसलें ऑने पानी लेता है क्रों अगरों बतालों गढ़ है तो मेरे लेफ लार प्रोंат अध्रमCR मेदाव है समझ रहे हो पानी को एप्सॉल्ट कर लिया है समझ गया है उसके इस्टेंज कैसे नापतों में फील्ड में मैं क्या करता हूं फोट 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 ब्लॉग बना दों ब्रिकेट का मतला ब्लॉग देखो यहां ब्लॉग बना है क्या साइज है 50 mm 25 12 यहां लिखा हुआ साइज तो मैं बाहर निकालूगा तो वह जल्दी नहीं टूटना चाहिए वह इदनी जल्दी ना टूटे ठीक है तो मैं कहूंगा सर उसकी स्टेंद भी जो मेरा सीमेंट आप लेके आए बोरियों में वह सीमेंट लिश्टेंग अच्छी है यह साब गया इसके सारे प्रिट टेस्ट जल्दी है जल्दी नहीं टूटना चाहिए फिर आप में बात करतों फिजिकल तो पहला मेरा फिजिकल टेस्ट की है देखो यहां लैब में मेरा पहला फिजिकल है फिर कॉन साई चेमिकल अधिक हैं यह स्मा डियर फ्रेंज बिल्कुल गोपाल जी सही बता रहे हैं कि मेरा teamet जो क्या नाम है 5% ज्यादा नहीं होना चाहिए लग बिल्कुल सही बिल्कुल सही very good very good you all are right दो देते हैं दो तो देखें पहले करते हैं लोग सीव टेस्ट पहले दोस्तों लोग क्या करते हैं ताब 10 माइकरों कितना माइकरों है90 सिमेन से किया हमने साधा सेसे has कि आडर ीचे आ है और उपर उपर 10 जैदा सिमेन ना रुखेल आपने लिया उसका 10 परसेंट हिसा वह वा नितना चलिए वह और तो देखेंफिए अगर OPC आप ले रहे हैं, OPC को आपने छली से पास, 100 g आपने लिया, उसको आपने 15 min से शेक किया, से पास किया, आप चाहते 90% से ज्यादा नीचे निकल जाए, और 10% से कम उपर रह गया, अगर ऐसा हुआ तो आप कहेंगे, जो रेसिडिव, जो ऊपर बच रहा है, उसको क्य आपको पता है, जो एर पास होगी, तो head का loss होगा, जिस तरह से, पानी पास होता है, उसी प्रकाल से, अगर सब्सक्राइब करते हैं इसको मेजर करने के लिए वो है मेरा नर्स एंड ग्लेंज अपरेटर्स पूछने आपसे नियुका । यहां देगा लिए अपने के लिए अब आपने के लिए अपको ब सबस्क्राइब अगर को सब्सक्राइब करें जोंका इताइक उसक एरिया कितना अपने के लिए आपने muffled सेंटिमितर स्कॉरर पर ग्रम ऐसी आरेसी आरेसी, आरेसी क्योंकि रैपिड हर्ट नेकि अैकि उसकी और जाज है तो और महीन होगा, और फाइन होगा समझत अब। तो वो कितना नाचीए, 212ची है ना या अगर में इसको में मिटर स्कार पर केजी में देखूं, तो में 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 225 और 325 बच्ची में बच्ची गए गए और पीसरा मेरा कौन से है दोसको और बैगरा टर्बीटर यह ज्यादा इमपर्टेट नहीं है, इसका नाम आप जाद रखे इसमें क्या करते हैं, क्या है करत बहुत इंपोर्टन जितना इपन बता दिया है तक है और भी अग्रते लिकर जरूर नहीं यहां पर दोस्तों मेरा कन्सिस्टेंसी टेस्ट क्या अटा कंसिस्टेंसी टेस्ट तो इसमें मुझा करते हैं विकायट अपरेटर्स होता है मेरा यह जो मेरी मोल्ड आप देख रहे ह यहां मैंने विकेट मोड ली वाहाँ एदे और यह मेरा जो फ्लंजर आप देख रहे हैं लोगों यह आपकी स्केल आपि यह प्लास का इंट है इसके अंदर है संधर सीमेंस और था चेमेंट भरेंगे मासेट करेंगे की आपनी की मात्र 화ल करेंगे rebel 10% पानी गिलाएंगे। फिर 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 अगली आपर 20% पानी गिलाएंगे फिर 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 अगली बार क्या करेंगे। प्लंजर को रिलीज करेंगा, अब देखेए होता क्या है कि हामें ऐसा सेमेंट का पेष्ट मेंख captive दो is cheap standard और अपने आप नीचे से 5-7 लिप का देख हो जैसे नीचे 5-7颯े जाए को तो सीजाए नेचे 500 लागल इसी तो तो अब देखो घर के डिख़ गर है घ्रां में तसके का में पंधेर के लिए इस इसना घंतल कि अगत्ली में बालव। तुम्हारा जो प्लंजर तुम्हें होता है हं तो दीखो कि चाहना इस श्क्राक्व गरंस उपर से 23 म разм या मैं कहूं, bottom से या मैं कहूं, bottom से 5-7 thunder मतलब जो मेरा cement है उसके त PLAY कि प्लंजर अपन्याब जाके कहां पर रूख रह है आपन्याब जाके पाह रूख जा रहा है अपन्याब जाके आ def performer कि नीचे से मेरी कितनी जगे बची रहे जाए आपका मोल्ड है, तो मैं वो मॉश्टर केटेंट निकालूगा, अब कैसे निकालूगा और फ्राइज दोगा, मैंने 10% मिलाया तो प्लंजर अंदर जाई नहीं रहा, अभी पानी बहुत कम है, फिर मैंने कहा करा 20% मिलाया, इसका मतलब विसकॉस्ट थोड़ी कम होई, प्लंजर और नीचे जाएगा, मैंने 25% मिलाया, इतना नीचे गिया, कि नीचे सब कितनी जगे बची दोगा, मीचे से यहां कितनी जगे बची, आप समझे रहे हैं, जैसे माल लेजिए प्लंजर है, आपका मोल्ड है, तो मैं बोलूगा, सर इसका मतलब 25% water, 25% को मैं एसा water content, दोश्को मैं बोलूड गिलाना है, जिससे मेरा फ्लंजर फां से साद में नीचे से, पां से साद में अंपर बॉल्टम रूप जब घंगा, अब पी मैंने निकाल लिया, पी निकाल लेका फाईदा किया है, पी निकाल लिया है, जो एक अगर निकाल लिया मैंने तो स्कुवाइर निडल लेते हैं और फाइनल सेटिंग तायम के लिए अम्रोग लेते हैं अगड़े अ अगड़े देखा जायें देखो तुम यहाँ तीन सेटप देख रहे हो तीन सेटप अबसक्वारा रहे हैं पहला को पर कि पहला को साठे के लिए, प्लंज्दर को अब्सक् सब्सक्राइब खुक्षों नहीं करना है अब एक काम करो वैटा सेंपल लो 300 ग्राम का थ्या सुटना बहुत ध्यान सुटना सेंपल लो 300 ग्राम का उपसे पानी विला दो पानी कितना मिलेंगी 0.85 पी अब तुम पूछो कि पी क्या है अरे पी वह ही ऑप बेटा नॉर्बल ग तो यहां जितना पानी मिला था उसका 0.85p यहां मिला दो इसका 0.85p यहां मिला दो setting time एक्जाम पूछे जाता है कि setting time में हम लोग कितना पानी मिला था क्या बता दो गच्छो लोग 0.85p अब एक काम करेंगे हम यहां पे square needle को lower करेंगे square needle पर नीचे जाएगी अपने आप कितनी देर में वो नीचे से 5-7 mm जाकर रुचा है जैसे वहां पर रुखी गी नीचे से 5-7 mm जाकर आप रुचा है उसे में बोलूँगा initial setting time और किस apparatus की जिए क्या attach कर देथा मैंने विकएट में आप पर इस assembly मैंने क्या attach किया था ता 1m square के needle दीग है केंट नहीं है कोई प्राइब में अब मैं फाइनल शर्ट अ चाहता हो तो मैं क्या करूँगा फाइनल चॉलर लो है यह देखो यहा धिकोड़ कॉलर दिख रहा है यह देको ऑनल कॉलर दिख रहा है यह आद फूटाइज से तूटी सी बहार निखी हो है अगर आमको फाइनल सेटिंग टाइम निकाला है तो इसको रिलेस पाइज पाइनल सेटिंग टाइम अच्छा इनिशनल सेटिंग टाइम याद लखो तुम्हारा OPC जो होता है उसका कम से कम 30 मिट होना चलिए तुम्हारी जो सूई थी सब्सक्राइस को सब्सक्राइस के सहां हम याद इस यह आर्याल सेटिंग वाइज कि अजल्दी चलिए ब ही निक्कत क्योась है अच्छी बात नहीं है कोओ प्रोल्म नहीं क्या है इस अब इनिशंग टाइम को मतलब क्या कि तुम अगर अंदर तो सीमेंं भिज कर सकते हो तो उसकी व्हें आदे घंटे में 100मीं करते हो उसकी प्लास्टीसीटि अभी जिंदा है उसकी प्लास्टीसीटिaffe डही नहीं ऐप ए उसकी अभी फ्लृृडिटिटी अभी है समाज्जे हो तो आ मैरि वरीकृड वोड रीभ उन कर सकते हो इतनिया सेटिंग टाइप का मतल्फ स्टार्टिंग जब से कुन्ह पानी विलाया पानी विलाने से लेकि है है', शुरू के 30न सेट तक तुम तुम्हारा जो cement dust में रीमिक्सिंग कर सकते हैं तो प्लास्टिक प्लास्टिक प्रपर्टिक होई नहीं है अगर उसके उपर कोई चीज हम रखते हैं तो इंप्रेशन नहीं बनेगा अगर उसके उपर हम कोई चीज रखने हैं तो वहाँ पर निशान नहीं पड़ेगा समझ जो जैसको लोग घर में क्या करते होगे जब लोग कॉंट्रीटिंग करवाते हो तो कभी-कभी कोई जानौर जल गई तो उसके पर दोड़ जाते हैं देखाए कर ने कर रहा इस को लोवर करूंगा और देखने कब तक मेरा निश्עन आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो क्या करहा तुमने बच्छों क्या किया कि तुमने say smaller की है उवा कि अन्यॉल क्या टो देखा 5 लंट या निशान पड़ा तुमंने उसको फिर से ग़ा चे गढ़ तुमने तुमने उसको 7 लंट बाद किया मीडल makes an impression मेरा जो ऑन्यॉल कॉलर है ना बनाई वो इंप्रेसयन नाबना ऐए तेक है इसका मतलब इसका मतलब सर मुझे तब तक रुखना है जब तक मेरा इंप्रेशन एनलो पॉलर ना बनाए और मेरी सूई अंदर चली है तो लगबाद 10 गंटे बात क्या होगा जब तुम्हारा इनलो पॉलर नीचे जाएगा तो आप कोई भी इंप्रेशन नहीं आएगा कोई भी इंप्रेशन नहीं आएगा लेकिन जो करी सूई है तो यहां पर नेकल गए प्रोजेक्ट आउट हो रही है वो अंदर जाएगी लेकि इसका मतलब सर अब मेरा सीमें अच्छी खासी श्टेंग दे चुका है अच्छी खासी श्टेंग दे चुका है और आप उसके और आप टेंशन नहीं जरोद नहीं है आप फॉमवर्ग खोल सते हैं या दरको फॉमवर्ग तुम हमेशा फाइनल सेटिंग ताइम के बाधी खोल होगे ठीक है अच्छा मालो तुम्हें जल्दी जल्दी शेटर खोल लें जल्दी फॉमवर्ग खोलने तो क्या करोगे पॉइंट 788P यहां तको इजाम में पूशा जाएगा 0.78P अब भोता क्या है बच्चो पोता क्या है माइड या फ्रेंड्स हम लोग साउंड नेस्ट का मत्तब जाद है चेंज इन वॉल्म सिमेंट आपर सेटिंग जब मेरा सिमेंट सेट करेगा तो इसे में अजर कैसे करे तो मैं दो बताया था है था है सर यहां पे बैंगेश्या और सफर कैसे अंसाउंड्स हा रही है लेकिन उनका कंटेंट आप देखे कितना कम है 2% क्या भीगाड़ेगा मेरा 1.5% क्या भीगाड़ेगा कुछ नहीं जो में साउंड्स आ रही हो दोस्तों को किस के से आ रही हो तो मैं साउंड्स नापने वाला हूँ वो नापोगा सिर्फ और से फ्री लाइम के से जो अंसाउंड्स आते हैं वह जो मेजर करने हैं वह मैं करूंगा ली चैनल अपरेटर से इसका डामेटर कितना है 30 mm, इसका डामेटर 30 mm, मैंने इसके अंदर लग दिया और इनके बीच म अब मैंने पहले पहले सेमेंट का पेश तयार किया सर्थ, बढ़िया से मैं उसको उसके अंदर रखा, रख भी हां कोई प्रवडम नहीं, इनको आप 24 घंडे पानी भी होई है पहले, 24 आवर मैंने ठंडे पानी बरक्खा और इनके बीच की रीडिंग को नोट का लिया, 24 घ ठंडे पानी बरक्खे, माले रीडिंग मेरी आई, X, कितने जोसका X, इनके बीच की रीडिंग आई, X, अब मैंने क्या करा, इसी split mold को मैंने क्या करा, अब मैंने उसको boiling पानी में टाल दिया, उबलते हुए पानी में टाल दिया, ठीक है, तो उसको मैंने उबलते हुए पा गो फ्री का मतलब जिसने सी ओ डॉसा यूटसा नहीं बनाया, वो फ्री रह गए, वो बंदन नहीं कर पाया तो भी लाइम बाद में पना है, तो फ्री लाइम उस तीम घंटे के अदर, जो लाइम पूरी जिंदगी में पना है वो आपने टेस्ट के अंदर के अदर तीम घंट निकालूँगा इसका, y-x, y-x, इसी को मैं बोलता हूँ, ली-चैटिलियर, इसी को मैं बोलता हूँ, बेटा, क्या, ली-चैटिलियर, soundness, ली-चैटिलियर, soundness, और यकीन करो, बेटावर, यह समझ जो, free line बहुत ज़्यादा है, free line बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब unsoundness बहुत ज़्यादा है, बिल्कुल सही बात है, unsoundness का मतलब volume change, मैं लिक रहा है, मुझे पसंद नहीं है, volume change हो रहा है, और मैं चाहता हूँ, मेरा material कैसा हो, sound हो, मैं चाहता हूँ, मेरा material safe and sound हो, मतलब मेरा volume change नहीं हो, ठीक है, yes, you are right, ओके, बिल्कुल सही बात है, पीन-चार गंटे तक मेरा सारा line react कर जाएगा, और इसकी volume बढ़ जाएगी, एक्जाम में क्या क्या पूछ सकते हैं, कि unsoundness of cement कहां तर limited होनी चाही है, 10 mm, जितना भी gold है तुम यहां देख वो यहां करना है तुम्हें, अचा माल लो, अब मैंने तुम्हें बच्चों भी आधरत आया है, क्या करूंगा, cement के sample लज़ दूँगा, ठीक है, और उसको pressure दूँगा, तीन गंटे मैं steam का pressure दूँगा, और pressure देने के बाद क्या होगा सर, जायद सी बाद जो मेरा 3-line अब आधर रेक कर जाएगा, और जायद सी बाद उसका expansion होगा, तो मा लिजए उस sample है, मा लिजए सर जो मेरा sample है, उसकी volume बढ़ गी, volume बढ़ गी, volume बढ़ गी, तो इसका मतलब जब volume बढ़ेगी, जब मेरी volume बढ़ेगी, तो क्या होगा, उसकी length बढ़ेगी, और जो length में change आया है, जो percentage change in length आया है, वो 0.8% जादा नहीं होना चाहिए, यह भी इदाम पूछ सकते हैं, इदाम पूछ सकते हैं कि auto click test कभी उसकर जाँ तो आप बताएं कि lime और pagnisar दोनों के ऐसे unsoundness लिखा ले, clear? और अगर unsoundness आ रही है, तो वो 0.8% से कम रहे नीच चाहिए, और यहां पर जो मेरी unsoundness आ रही है, वो 10m से कम रहे नीच चाहिए अब आता है मेरा strength test, देखें, दोर strength होती है, एक होगी मेरी compressive stress और दोर सी होगी tensile stress, आप अगर यहां है cube देखें, यह cube दिखा है सबको, बच्चो, यहां पर आप सबको cube दिखा ही दे रहा है, मैं pro x and pointer बना है, तो yes, cube दिख देखा है, अब इस तरह है कि मैं 3 cube तैयार करत सब्सक्राशी जो कम निकाली दीवापई, यह देखो, बिना पी के तो कोई test नहीं उपर है, इसी पी की मदद से आप ने सब्सक्राशी की है, यहां पर सब्सक्राशाशी की ना nessa चेस्ट किया, यहीं सब्सक्राशी कर रहे है, तो आपने Sample बनाया, कैसे बनाया, Cement and Sand का मसा स्क्राइब क्षैसर पर देख रहा आपको यहां पर बनाते हैं 3 q यहां पर बनातें के तीन क्यूब यहां पर बनाएंगे 3 q ok कोई दीखत नहीं है जोन बरी तो तो में लेकर पासफेस यह वह गहां बना गए अजया-जय पांच-जय चक्रूब अब आप आप से बाते जो स्कुएर है अगर आप इसकी एक साइड निगा लें अंडरूप करेंगे एक साइड आपकी 70.67 मतलब यह जो क्यूब मैंने बनाया है इसकी एक साइड कितनी है 70.6 माइडियोफेंट तो क्यूब मेरा 70.6 माइड का बन गया थीन लिए और तीनों को मैंने दर्भाया और जब तक को फेल निकरा मैं उसकी स्टेंट नापनागा ठीक है तो तीनों प्यूब में कुछा कुछ चैन्ट आएगी मालीज 1 की आई 10 अगले की आई 12 एक की आई 14 तीनों का वेबरेस्ट यह वह आपकी स्टेंट आप सीमेंट हो जाएग वेटा सीमेंट हैं इस्तीमें बूलना नहीं अब ऐसे इंगे बात करता हूं कि इस तरह लेता हुकशं तरह रुकेट के जिए स्यूंपनि करिए उस्वे पिरकाता शींपना नहींस जिसके अंदर में क्या करता हूँ, सेंपल बनाता हूँ, सेंट रेता हूँ, 1-3 और 255 पानी विलाके रखतेता हूँ, और 6 ब्रिकेट का मैं टेंसलिस्टन निकालता हूँ, और अगर इस तरह खीच राओ में तूट गया हो, तो मैं बोलूँगा यही पी तेंसलिस्टन मुझ सफड़ेता ह doubling, क्या वती है क्या, पूल निकरGot बभलता है, बात इस तु अधर आ काम होड़्वेटो फिलिग कोई में निकालता है, रियाद को क्नाल से मिलाग़ के सब बडा समयन कालता हूँ, सु एलगन में जिन्नीके क्या होता हूँ, जिछाầल गयां पानी सो 2 भी पारी तो जाइट सी बात है कर तुम पाल्टी में पानी लोगे और सीमेंट रखोगे तो सीमेंट को अलिकुल डूप जाएंगे सीमेंट को अलिकुल डूप जाएंगे यस वो पाल्बेरी गूट यह जो डामेंशन बताई गई है 25-25-282 वो उस ब्रिकेट की नहीं है समझो वो जो फियल्ड में सा जो मैंने बताया था था ठीक हैं consiste है वह अलग चीज और यह जो 25-25-282 बताया है यह दाएंजन भारी ओटोख्योटेस में न रखते है प्टोख्योटेस में चैंपनाता है उस सेंपल का स्क्रामेंशर कितना रखते हैं 25 पचीज और 282 पचीज पचीज और 282 रखते हैं लेंग कितनी है 282 अब इस 282 की लेंग बढ़के कितनी नहीं पॉइंची पॉइंट परसंट ज्याद नहीं थे रही है तरह बजर बहुत है और याद अटना इस पैसे नहीं को तरह बेंग रखते हैं 25 अटना इस तरह लोग दो किया है तो पर लॉस और इंटिशन की बात करता हूं कि दोस्तों इंटिशन प्या है यहां पर लॉस जादा होगा, आप सोचेंग अगर आपने भटचे के अंदर सीमें को अच्छे से नहीं जलाया होगा, तो यहां पर लॉस ज्यादा होगा अगर बंटे के अंदर सीमेंट को आपने अच्छा बना होगा तो पहले जो लॉस होना तो हो गया होगा सीमेंट अच्छा बना होगा ठीक है लेकिन आप अगर उसको अच्छी से बर्निंग नहीं किये तो लॉस ज्यादा होगा यहां पर औ तो ratio मेरा Aluminium in aion of shard का 0.6 से जादा नहीं होना चाहिए, यह सब तो points है, Magnesia जो होता है, 6% आर नहीं होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए, Because I already told you, I already told you, कि जो मेरा Magnesia है, जो मेरा Magnesia है, वो soundness unsound करता है, क्या करता है, my dear friend, unsound, okay, unsound करता है, ठीक है, और मैगनेशिय की सांसरोंडे से हम लोग कैसे मेजर करते हैं और अर्टोक्लेफ टेस्टिस के साथ के साथ को किया से और एक तरह फैक्टर होता है लाइन सेट्वेशन फैक्टर इसका बहुत अच्छा का सा फॉर्मला होता है यह फैक्टर रेंज करना चाहिए 0.66 से 1.02 के बी अब्जेक्टिव की मैगनेशिय का परसेंटेज मेरा छे परसेंटेज मेरा छे परसेंट से कम है ठीक है बिल्दिंग मैटियल लेक्ट्चर आर अर्डी अप्लोड बेटर माइडियर फ्रेंड और चैनल गो एंड सर्च यह वीर दिलिंग इस मैराफॉन वीर कुल्की रिवा सबसे बेचिक सीमेंट के सारे को मेरा है ओपी सी यह बेटा ओपी सी ओपी सी अब यह जो यह है और यह कि वा फानी बिला देंग तो जो यह तो इसकी ट्वें अ की श्कुट्रेंड के बाद उसकी इस प्रेंड और वो वोती है तो आप समझ रहे हैं? यस बिल्कुल क्लियर एक्डम तो अगला point जो आपको याद रखना है कि जो मेरा cement है उसकी 3 दिन की स्टेंट कितनी होगी 3 दिन की स्टेंट मैंड एक 50 परसेंट होती है 28 दिन की और 7 दे की स्टेंट होती है 2 3 28 दिन की पॉर एक्जांपल आपको OPC आपसे पूछेंगे कि जो आपका OPC है उसकी 3 देश्टेंट कितनी होगी तो आप 30 दिन को हाफ कर दीजेए 50 परसेंट कर दीजेए जो की हो जाएगा अचा फाइनेस कितनी होती है मैंने आपको बताया है फाइनेस मनों निकाला था अपने एयर पर्विट्टी टैस के साब से ओके है इनिशाल सेटिंग टाइम कितना होता है मेरा OPC का 30 मिनिट से जाधा होना चाहिए कम से कम 30 मिन तो हो नहीं होना है इससे जाधा होगा अच्छी बात है जो मेरी इनिशाल सेटिंग टाइम वहली सुई थी बदाया था मैंने आपको और जो मेरा फाइनल सेटिंग टाइम होना चाहिए 600 या 10 घंट टे ठीक है और करता है इसे जाधा पीज दू कुर करता हूं जो i.zy जो जलदी रेयाट करता हुंको बढ़ा दूगा और जो देर वाले के कम कड़ोंगा तो c2s जो देर में चलता था उसे मैने पर करता हुसे कम झा additional इस sudah बढ़ा दिया अठीएक का मैंने 5250 से कड़ी माश्यवी न नितstar है तो ऑबस बाद है तो अब तीन में फारी दिन पेता किया हैं इस उस्क ह Fo закон को सकते मैं इसको कहा हो यूज करते हैं इसको हम लो कहा ही उस करते हैं में थन्डी कंट्री में चालता हूं, जो आपकी रैकि रापटी के रही हो क्योंकि मैं चालता हूंaltens, पानी जमने से पहले, मेरा सीमेन जम जाए। अच्छी बात है। अगर मुझे फॉमबर जल्दे लिए रिमूब करने हैं तो मैं क्या यूज करूँगा रैपिट हर्टिंग है किसी प्रकार की क्वेरीज हो तो आप मेरे सोचल हैं मुझे सकते हैं सोचल हैं मैंने अपने सारे आपको वीडियो को स्टार्टिंग हो बता दिये हैं और पॉर एनी वरीज यूज आसकर उन सोचल है ऑगर चलिए उसके बाद यहां देखे लिखा भी है बंडे के श्रय श्रय ऑचार अब मुझे अगर और स्पीड और और तो मैं क्या करूंगा 2% CSCL2 मिला दुना, 2% CSCL2, CSCL2 is an accelerator, कैल्षे, याँ रखिए, जाम उच्छे जाएगा, कैल्षे हम क्लोईड के है, तो आप याँ रखिए, CSCL2 मेरा accelerator है, CSCL2 मेरा accelerator है, कैल्षे, और उसे भी मैं यूज कर सकता हूँ, लेकिन इतना extra rapid hardening cement है, कि दस मिनिट के अंदर ही आपको mix भी करना है, ट्रांसपोर्ड भी करना है, और पॉंट्रिक को place भी करना है, बहुत जल्दी, चलिए, समझ गया, हाई रोने cement, यह different type of cement है, यह OPC नहीं, OPC का अलग तरे सबंदाद, इसके raw material यह लग जाते हैं, जो raw material, लोग लेकर आते हैं, बही मेरा क्या है, वो अलग है, बॉक्साइट, लाइम स्टोर्ण, यह लग जाता है, और मेरे नए तरह के बोक कमपॉण बनते हैं, इसमें जो मेरे बोक कमपॉण बनते हैं, वो एकदम ही अलग होता है, यह जो सीमेंट है पूरा RSC की तरह है लेकिन ऑफेस भी RSC मेरा OBC की तरह है जिसके बोग कंपोड अलगते है यहां इसके बोग कंपोड अलग बनेगे क्योंकि साहर बॉक्साइट लिया रो मैटिली चेंज कर दिये अपने जो रॉब मैटेल लेता था वो तो मेरा LIME STON था आप सब्जाए रेकिस्टों था उसमें और ख्लेट है सबस सकते हैं तो इसमें सीजरी एक्षेंट होते याद रखिए और क्योंकि यह फार्स होता ये भी याद रखिए एक जांप पूचा सकता है कि alumina cement एक खास बत किया है कि तेजी के साथ साथ इस पीड के साथ साथ ठीक है इसकी चैमिकल बहुत जाता है इसकी थर्मल रेजटेंस गर्मी जेलिंग शम्दा भी बहुत जाता है याद रख स्वॉप जाता है चैमिकल फेस्ट नैट हो अगार्ट के शवाय कसे साथ इस दो काम करते है 2010 और यह जो तीन आपने आप पढ़े हैं, आपका RSC हो गया, Extra Rapid Hardening हो गया, आपका HAC हो गया, इस सब Speed वाले हैं, तो obviously आप रिपेरिंग करेंगे, लेकिन HAC खास इसलिए है क्योंकि उसमें Heat की रेश्टिंस भी जादा है और Chemical रेश्टिंस भी जादा है, ओके, अब मैं बात करत जिसके इसलिए अटेक होने वाला है, जिसके इसलिए अटेक करता है, आज ही मैंने आपको समझाया, महा पे आपका करिये CCA की मातला ही कर दीए, और अच्छे से पीस दीज़े, तो बस आपने OPC में CCA की मातला कर दीए, सिंपल, कहां यूज करेंगे, जहां से सीवर हो गया का नाले, कैनाल हो गए, समुतरी लाकों में सी वाटर होता है, वहां पर आ सकता है तो आप वहां पर पर प्रब्लम नहीं, पिर आता है मेरा Portland flag cement फाय का यंप्राइक 10 फाइना में डैंन्स फइना जार्फका है 12 वे चूपार पाइन और अर्ली स्टेंड आ गई बहुत तमाल का सीमेट है चीज थी साथ सथ चेमिकल रेशनेस भी जाता है जिस भी चीज की हीड रेशनेस जाता होती हो से उसे में बोलतों पेटा रेट्री यस फिर पोटेंट श्लैग क्या होता बेट्चू देखो जो मेरा पिक आइरन होता है प गोलतों ब्लास्ट फर्नेस लैग और ओबसी वाद है तुम आयरन की गईनफैक्ट्रिंग कर देखो तो अपी तुओ तुओ पक्ट्री को च्छांद रहे हो इसको अलग कर रहे हो आरे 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 यह नी निकलेगा और जो पूड़े हैं जो चीज बच गई जो रिमेन ह और उस blast furnace slag में वो सारे calcerious arglaces material होते हैं जिससे cement बन सकता है, तो मैं cement के clicker लेता हूं जो PCC clicker बाएथ है, उसे मैं piece के ground blast furnace slag टालता हूं, gypsum टालता हूं और मेरा नए अप्रगार का cement बनता है, Portland slag cement, खास क्यों है सर्थ, एक तो आपने industry का जो base material उसे यूज कर दिया, उनकी sulfation बहुत ज़ाद है, वो slow होते हैं, जब भी चीज़े slow होंगी, तो चीज़े अच्छी होंगी, slow होने से चीज़े अच्छी होती ही, chemical laces बढ़ती ही, heat of addition कम होता है, crack income पोर्टी है, समझ जो? Yes, my dear friends, yes, my dear friends, तो portland slack, वो मेरा cement है, उसमें क्या होता है, chemical laces जाद होती है, याद रखना, पानी में, अगर हम लोग कोई construction कर रहे हैं, तो वहां मेरा portland cement ये इस्वाल कर सकते हैं, ठीक है, कोई रिक्कद नहीं, yes, चली बढ़ते हैं आगे, तिर मेरा आता है low ed cement, very important exam, पूछा जाएगा, पक heat बनाता है, गर्मी पादा करता है, exothermik reaction होती है, अगर मेरा cement जाएग करता है, तो मेरा exothermik reaction होती है, तो अंदर temperature जाता है, बहाँ temperature बहाँ होता क्या है, इस दे मेरा dam में पानशीट और फूलर लगेगा, तो यहाँ पे temperature टिपने सा जाएगा, वोगाँ जाड़े पढ़न तो क्या खरोगा मैं एक ऐसा Summent लोगा हुआ जिसकी हीट पहले से कम.. अब दिको हीट कम कैसे करूगा ऐसे एक QCompound जिनकी हीट ज़यादा। जैसे CVA और CBS जिनकी हीट ज्यादा थी उन्हे ही कम कर दो bitгеट brave तो हीट आएगी नहीं और जो लोग जिनकी हीट कम थी, जो बहुत कम हीट दे रहे थे, जैसे मेरा सीटो ऐसा जिसकी हीट किनी 260 पर गाम दी, उसको तुम बढ़ा दो, तो चीजे स्लो हो जाएगी, एकदम स्लो हो जाएगी, जो कि देर वाले लोग को जो ध्यारवाने उनको तुने बढ़ा दिया, जो जल्दवाजी वाले से जो गर्मी बहुत जादा दे रहे थे, जो हीट जादा दे रहे थे, जो एकदमी जादा कर रहे थे, उनको तुने कम कर दिया, ओके, यस, बैरी गुड, तो मेरा जो इनिशल स्रीटिंग टाइम है, बढ़ जाएगा, चीजे स्लो हो जाएगी, एक चीजे स्लोड गड़ाँ, एसी तुमारा ज्याय खाल वाला थो, ऐसी प्रकार से उमारा एत्षा विद्पार्ट OVER परिफवाला भी घर, इस परकार से तुमारा प्रेपिरन विख्वाला थो, Susie प्रकार से परिफो जाएग Southern Sm Надग विगें दे शिरिक्म बगै करb कुछ बत करो, पोडलेंट सीमें ने पोडलानी मेटियल मिला दो, अच्छे से पीज दो और तुम्हारा बन जाएगा PPC, PPC अच्छा क्योंगी क्योंकि इसकी वर्किबिल्टी बहुत जादा मिलती है, अच्छे से फिनिश आपाता है सर्फेस के उपर, और क्योंकि चीजे स्ल ने पोडलेंट स्लो होगा, अगली स्टेंट कम आएगी, वीट फेट अफटाइशन कम होगा, चीजे स्लो डाओन होगी, और ट्रैकिंग, सिंके निसमस्था क्योंकि खतम हो जाएगी, अब ये काम कैसे करता है सर्, सर ये पोडलाना होता क्या है, और काम कैसे करता, ये आप कि rice husk ash, silica fumes, metacoline, और भी जो तुम सोच सकते हो, बहुत सारी चीज़ है बेटर है ना, बहुत सारी चीज़ है, तो जो siliceous material होते हैं मेरे जिनके तर silica की मात्रा है, उनको मैं बोलता हूँ, pozoanic material, example बने लिख ये सारे, अब होता क्या है, ये siliceous material lime के साथ चुड़ते हैं, अब तुम्हें पता है, तुमारे cement के अंदर lime होना चाहिए, calcium material होना चाहिए, और argilaceous होना चाहिए, तो lime के साथ भी जुड़ जाता है, अब बतो ये कहां से यादा था, ये तुमारे gel के साथ बना था, बताया था मैंने, कि जब CSR gel बनाता था, तो साथी साथ एक C.O.S. ह जो कि अंदर पढ़ा राता है, और undesirable होता है, कि ये बनाता sulphate attack, ये करता है sulphate attack बताया था मैंने आजी, तो एक तो ये sulphate attack करता है, तो obviously undesirable है, तो ये क्या करेगा, ये पोजलानाक साथ जुड़ जाएगा, ये compound जुड़ गया, अब पोजलाना silica दे रहा है, ये तुमारा lime दे रहा है, और lime और silica की जुगल बनती हो गए, और तुमारा compound बना, पोजलाना एक lime compound बना, अब जो नया compound बनके आया है, ठेक है, वो तुमारा cementing property देगा, और पढ़िया cement दे यार, पोजलाना के अंदर खुद तो कोई cementing property नहीं थी, खुद तो उसके अंदर कोई cementing property नह और हर जाके जुड़ता ही है, डॉट लगके से जुड़ जाता है, और property चेंज जाती है, और प्रॉपर्टी चेंज जाती है, यह तुमारा ओगे, पोजलाना, कहां ही उसकरते है, obviously, लेख सकते हो तो, फिर तुमारा water plant होता है, water plant होता है, जो पानी से दूर भागे, जो पा से नमी बहुत आती है, कोई भी water tight structure जेसे मालो पानी टंकी है, तो वहाँ पे तुम मेटा कॉंसा से समाल गा सकते है, water निकले है, अजब कुछ cement कैसे होते है, colored white होते है, देख white cement कैसे बनता है, मेरा chalk से बनता है, chalk लो, और clay लो, ऐसा clay लो जिसमे iron oxide ना हो, या तको iron oxide से मेरा तो उकसे और clay से जिसके अंदर iron oxide ना हो, तुम से ना पूछ सकते हैं, कैसा cement हो जिसके अंदर iron oxide ना हो, तो तुरंग दाना हो, ऐसा cement सर एक ही है, जिसके अंदर iron oxide ना हो, और वो है मेरा white cement, अब आधे मालो उसी white cement में दोथको, उसी white cement में तुम्हे कुछ colored pigment मिला दिया, माल दो तो इस भूस है, और क्या बोल सकते है rainbow cement, rainbow cement बोल सकते हैं, कई चीज़े बोल सकते हैं, वेटा देख हो, आधे हो, अब यहाँ आता है quick setting, quick setting सर इतना 3 हाड हो, इतना 3 हाड होता है, इतना 3 setting हो तो इतना 5 मिनट के अंदर इसकी initial setting हो जाती है, यह plasticity सर 5 तके दर होच कर ले किसरे बड़ता reaction देज होती है, जल्दे दी हाड होता है, उसके बाद आपने gypsum हटा दिया, जो चीजों को slow करता था दो जो सबकुष रखा था, जो चीजों को slow करके रखा था उसका नाम था gypsum, आपने gypsum हटा दिया, आप से गार मुझा सकता है, with cement is gypsum free, with cement is gypsum free, with cement is नहीं होगा, तो speed देखे कितनी कम हो गई है, speed मतब कितनी ज्यादा हो गई है, time मेरा कम हो गई है, समझे हो, अब gypsum जब रहा है, तो सीथे को control करेगा, सीथे को रहा है, समाझे है दोस्तों आप लोग, yes my dear friends, yes my dear friends, तो आपका कोई setting, कोई setting के अदर gypsum नहीं है, और इस gypsum पूरा सीमेंट हम लोग ने एक घंटे के अंदर यहां पर cover कर लिया है, बढ़िया से, बढ़िया से cover हो गया है, आप दोस्तों हम लोग आते है, confit के और आए चला जाए, confit के और चलते हैं लोग बच्चों, बढ़िया मजा आया कि नहीं, जल्दी कमेंट करके मजा आया कि आप इसको अच्छे से, बढ़िया से, बढ़िया से, बार-बर कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वली, चली, आप हम लोग गोस्तों बढ़ते हैं अपना, confit के और, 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 confit के हम लोग बेसिक पहले manufacturing पढ़नी है, okay, manufacturing पढ़नी है, what estimate ratio पढ़ना है, strength निकाल ली है, strength अगरा समझ दी है, ये topics बहुत इपॉटन, पहले समाइल लेते हैं, जो topics important है, ये 4 बटा देखिए उपर ते, okay, okay, बटा कर पूस्च्चन करेंगे तो समय बहुत जादा हो जाएगा, बहाँ चाप्र खतम करेंगे, पूस्चन करेंगे तो समय पढ़ना है, सारी चीज़ें हम लोग यहाँ, कुइक लिए कवर करते हैं, ठीक है, पोस्चन होंगे, उसके लिए आगा से टेस्स दे रहा हूँ है, special classes क्या दिखता थै, okay, sir, सब मिलेगा, PDF मिलेगी, बिल्कुल चिंदा ना करो, सब कुछ है, सब कुछ मिलेगा, समय सब हो, चले, पढ़ते हैं, ओके, बिल्कुल, आज तुम देखो, अगले दो घंटे पूरी BMC कवर है, अगले दो घंटे पूरी BMC भाई खताम होने वाली है, तुम कहोंगे, sir, मज़ा ही आगा, सारी चीज़ें यह बार में कवर हो गई, marathon class में, बाथे, test में लेते रहोंग सब को पता है, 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 सब को जो मेरा M10 होता है उसकी स्टेंग कितनी होती थे 10 MP है बहुत असान। सर तो ऐसा बताइए जिसे मुझे रेशियो याद हो जाए है तो चरण ट्रिक देखते हो देखो जितों मेरा M5 है फिर मालो तो मालो 10, 15, 20, 25, 30 इस तरह हैं देखो पहले समय बन तो लिख दो 1 का मता तुमारा Cement हो गया 1 सब के सामने लिखो 1 हो गया Cement फिर कुछ ऐसा लिखो फिर लिखो फिर देखो लिखो 5 देखो 5 के सामने 5 लिख रहा है और एकी नमबर कम करते जाओ 4 3 4 3 2 4 3 2 4, 3 2 1 1 एक है से तुछ तरह से तुमारा 0.75 बजाता है देखो इसके यारत पर 25 आटी से आपकी भी लोग को लिख द रजेद करने होते हैं उसके उपर लोग यूज नही बन करते हैं उसके अप्रम उसके और रहाम नहीं करते हैं नॉम्मेल मिक्स तर्ग इस कर दिसकि बहुत प्रणदा शलिए इस तरह आपने लिगती है अब देखिए तरह के लिखा है यह आपका किस के लिए है यह आपका है यहाँ का सीमेंट यहाँ अगरेगे 4 साइकर्टिस का डबल कर दो 5 का डबल 10, 4 का डबल 8, 3 का डबल 6, 2 का डबल 4, 3 का डबल 3, 1 का डबल 2 हो गया याद? हो गया याद? अब आकसे को पूचे M10, तो तुरां ता 5 साड़े साथ से शुरू कर ये, टेवल मना ये, तुरां ता खुजाद है, देख रिजया, M5 सही लिखा है, M10 सही लिखा है, बिल्कुल सही लिखा है साथ, देख लो M10 मान से लिखा है, ठीक है, M15 लिखा ही नहीं, M15 लिखा है बने पूरा लाएंगे मैलफान, चिंता मत परो, पड़िया लेकर आएंगे, जितना हो पाए का मैनत होगी, ठीक है, आप लोग बस जो भी वीडियो के डिस्रिप्शन है, टेलीग्राम गुरूप दिया हुआ, उसे जोईन कर लेजे, उसे फॉलो कर लेजे, जो भी आपने चलिए देखिए, बस जैसे हम लोग महनत करें, वैसे आप लोग महनत करिए, और क्या ही, बस आपको पढ़ना ही दो है सिर्फ, बात की बसके आप इतना मांग रहे हैं आप से कि आप शेयर करिए, हम लोग चालते हैं इतना अच्छा है, थीए बच्चों को मिल ला है, तो य इतना में आजे चर्चा करूंगा, नॉमनल मिक्स आपके सीरेसी आइस होता है, रठने होते हैं, वहीं से यह साब उठाए गए हैं, ठीक है, डिजाइन मिकसे हम लोग दिमाग लगाते हैं, इस्टेंड को अचीव कने के लिए, एक पुरा पोरसीजियर रे डिजाइन मिक्स जो आपका IS 10.262 में दिया गया है, ठीक है, चले, को रिक्त नहीं है, बिल्कुल, बिल्कुल, आपके प्लैन, देखे, मैंने सब कुछ प्लैन करने कोशिच की है, चैनल के आपके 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 मैं क्लासेज लगाता ले रहा हूं, पूरे टीम क्लासेज दे रही हैं, आप स 20-40 अगरे स्टेंज तो मीडियेम, और 20 जादा है तो हाइस टेंज बल् आपके आधारब आधार दो 500 मेरा बहता है उतां का भाउना 518 मँदूप लाइचों 75, 1515 मेरा क्नेज बेंडिया मेरा constructive है और 30 से जादा बहता है घ्र जाल, क्लासिटर केZeट का आप चलिए मनों फैक्रिक भड़ते हैं देगें दोस्तों सबसे पहले बैचिंग करते हैं सबसे पहले दोस्तों क्या करते हैं आ है ॠो कि यह न kadar आ है एक है 말ा आ कि यंजी जरीन होगा है ओró सब भर लbahnाली में चनालियों तरह को प्कित डाले तो आप मपादा चलें z कई मैं फाइन अग्रिगेट जो मसारे डालना, जो सञन्दomyर्ण टालना किया तो किले फ़ी क्या ? कितना रखंोग उस्षार मैं ? वोझे से चलेगा आउ कटना ऊछ्रव मैं मेल दाइग हो ? इसी मेथड को जो मैं या मांश निकाल लागी पां.. तो जब मुझे सीवेंट और सीवाटर का मास या वॉल्यूम पता चल जाएगा तो मैं उनको अच्छे से मिक्स कर दूँगा, अभी मेरा काम है कि उनको से मेजर करो जैसे फ्रील में क्या करते हैं यह लोग तसला लेते हैं पैन बोलते हैं यह लोग क्या करते हैं मालगो रेशियो अगर वन इश्टो फू श्टो फू निकल के आया तो एक तसला एक पैन सीमेंट डाल देंगे दो तसला दो पैन फाइन डाल देंगे सेंड तुमारी और चार त कि यहां पर ने कि अधिये तो होगा आपटने नाल देगे तो होगे अमने इस ए इस प्रक्राइव में और चेजी में डेंट किया इस तन में कौई बालिम न से लिए पर आ है वॉल्यूम ना आपने करें तुम्हारे एक इस्टेंडर गेज बॉक्स होता है याद रखना इस्टेंडर गेज बॉक्स इस यूज पॉर बैचिंग भी गया पॉर एक इस याद रखना दो तरह के होते हैं बस इससे मुझे पता चल जाएगा कितना वॉल्प आखना हैं जाने हैं और पी बॉल्स और रखना स्कूर को अब इंको mix करो, इनको क्या करो, उनको mix करो, इनको क्या करो, mix करो, ताकि अच्छा समय जाए उनिप्शर मिल जाए पढ़िया साय ना, तो mixing दो तरीके से करते हैं, या तो manually hand से, आपने देखा होगा, जो अगर छोटा मोटा work हो रहा है कोई, तो आप लोग क्या करेंगे, मसाले को हाथ से ही तियार कर लेंगे, कॉंटीट को हाथ से ही तियार कर लेंगे, उसे बोलते हैं दोस्तों, hand mixing, okay my defense, और या तो आप उसे machine में mix करते हैं, अच्छा, IRC, IRC ले रहे हैं, आपके मिक्सर देखे होंगे, तो मिक्सर भी आपके रहे हैं, तो मिक्सर भी आपके काई परकार के हैं, तो आप इतना जां लीड़िए मिक्सरर ते मिक्सर्टे मिक्सर होते हैं, जो तरेर होते हैं, और ये मिक्सर टे decisions , और एसा थे अंवर्टिकल बाद़े हैं , नि मिक्सर से लोट से भूप हैं , ये उसे इतना um क्यां इक नकों पिक armour कम करेंगे तो भी दिफ्कर तो अच्छे से मिक्स नहीं होगा इसके दो मिनेट की मिसिंग आप्टिमा में करना है और जो रेवलिशन यहां ले रहे हैं लोग तो आपका सब्सक्राइब कर दिए अच्छे से मिक्सिंग हो जाएगी यह दोनों डेटा यहां रखे का पूछा सक कर देखें जो यहां से का पूप को पहुंचा रहा है बहुत दूर तक दूर है यहां nostra प्र खींचता है रहा भाइप के मादियें सरथ हो घहिंचता है कि इस के दुश्ते के भीज दो है अच्छा पंप क्या करता है दोस्तों और मेरा कितनी दूरे तक कानुटी को भीज सकता है अगर वल्टिकली मेरा फंप पॉनटी को सुरस्टी मीटर चढ़ा सकता है और अगर मैं होर्जान्टल दिश्ट्ट की बाद करूं तो 400 मीटर दोस्त कि अफोर कि अई बस गोत में बहुत कि होता है उपर जाता है सब्रेजी बाकश में आप मादिकुन कारणा मेरा फेल कि बंचारी मेरा करें इसके बंच कारें? यह वेन रखेर आपको मेरा है वीज़़ने है हमें तुर अब इसके र्खतिया थाMusicन तुर आपको तैसा है कोणोरी थिल में सब्सक्राइच इन वाका है यो भर फिंग पली वाक्रों काम दोनों सभाओ देत welcome क्यों कि आगले मिखने ड़ीकन के पैसि निम्राश एक में किरा अगली में अगली माजस्थ भूसा कराहे दूरी तो है अगली दोनों के ड़नों के पत्थर chip में अधर बनदर बना दे aus, इन दोनों बैच में इन दोनों लेयर में मेरी दीज्च सिमला दर킨 भाएं। कमेरी शेता हूं है। अर्डि शे के सब्सक्रीनिनि सीनघ्रशन करें जोगे पहसे हमें। यह पानी का लेवेले बेटा इसमें ट्रीमी पाइप डाली हम लोग ने और ऊपर यहां से हमने कॉन्वीट को लोवर करा चटका देते एक्दम से और चटके से सारा कॉन्वीट नीचे जला जाए और नीचे जाके बेटा आपका है यह रहना पर आपका कॉन्वीट को से अ मांके भी जाहता है आपसे आपका कॉन्के जा रानी का छड़ लेका है को कउद्रण यहां अंडर्वाटर को सतफ करें में बेटान तो मताओ एक्प्स्टीन घाधा है प्लेस कर दिया थोस्तों आप क्या करेंगे टोस्तों करेंगे और थोसे निकल जाए उसके बढ़ जाए आप देखो तरीके मेरे पास्तों क्या थो आप दोसके बीज़ेता हूँ एनर्जी मैं हैंड से ए्षाइब यहां इमेज दिख रही है इंएजाए इमेज क्या कर रहा है अपने हें से एनरजी इंपार्ट कर रहे हैं और उसको फर्ग रहे हैं जिससे ईसके एनरजी वह और पॉंपे wireless तो बाते बहुत हार्श है जितना पानी कम होगा इसे पडिकन दिख्कान आएगा तो मैं क्या करूंगा? उसे जटका दूगा तब मैं क्या करूंगा सर कुछ करूंगा ँसे शोक्त दूगा FR फिर तरह होता है शेटर य एक्षिनल वाइटर अब मालो तुम कहीं पर निडल यूज नहीं कर पाऊंगे तो मैं यूज नहीं नहीं जाएगी टो मैं वहार हां मैं आप नहीं पर शेटर के फिर यूज और यह नहीं कर दो पर पर वाइटर तो मैं निडली बॉस इसफिर्टर ओकर वाया। इसमंगे वację बास तो कॉम्बराइट हो जाएगा और दोस्तों अब तो कोय तरीका बची नियदा SoyAKів वा की सब्चाने क ्वाइट कब मेरा ay चणके सब्सक्षण धिन चुछ स सीब्सक्राइब जो पॉइट बहुत बेशा में, बहुत श्चिपने में, जो बहुत बात ही नी मानन है वो कहाने कितनी अची देदो, हम तो कॉंपैट होने नी वाले हम ले तक हम तो कॉंपैट नहीं होंगे तो उनको उनकी स्टेपनेस को दूर करने के लिए हम लोग लेगा हाँ थे करते हैं, जब तुम्हारा ड्राय बहुत जब आफाधा जादा हो लिदी करते हैं, नोव इसे करते हैं, वाधरीन करें बहुद जादा हैं। जिसको तुम अराम से ओमपमेट कर सको उसके वरिखेविल्टी जा हूँ शिम्पल लाग और जिसको तुम कॉंपमेट नहीं कर वाद जो ड्राई है उसके वरिखेविल्टी अब अगाँ आई इसके बाद इसको कष़क्षिन करने करणा ना मैं finishing करणा है finishing मैं ब्रचो क्या करता हूं , पहले screading, floating करता हूं , फ्रावलिं करता हूं screading मतरर जो भी बड़ हमसे है थीजी हमसे है बहुत सारा concrete फड़ा है देखा होगा तो नहीं बहुत असाँ चीज़ है, फ्लोटिंग करूँगा, पूरा तैरा होगा इसको, फ्लोट कर दिया, उसके बाद, फाइनल फिनिश कूँगा, यह मेरा ट्रॉवल है, लगवाग एक डिमेटर की इसकी को होती है, लेंज, यह मेरा ट्रॉवल है, जो फाइन कहीं सर्ा उसके अंदर पानी कम हैंगे, दिखतत की बात है, उसके जो पोर्स हैं, उसके अंदर वॉइडस हैं वो एकदम सैचुरेटेड़ रहने चाहिए, पुली सेचुरेटेटेड रहने चाहिए सर्थ समझ रहें आप तो वो पोर सेचुरेट अगर नहीं रहेंगे तो आपका जो सीमेट के रियक्षिन हो रहा है पानी के साथ वो नहीं हो पाएगी क्योंकि पानी क्या होता लॉस होता है वेटा थी करेंगे अगर आपने पानी के लॉस होने दिए वहons सरे दराने पड़ मेंदे आप ऑप समझते हैं जरूakes देखा का जो भी नए श्ट्रक्स भंते हैं उनमें क्या होता है अनमें क्यों थैं बहुत स़रे क्रा lad जाते दो में पानि कहीं हमाई को पानी देते हैं एसा देखा गया है कि अगर आपने क्योरिंग करेंगी, कम से कम सात एंधे कि याद रख्ये बाद क्योंकि पानी जब मिलता है कि जलबनता है, पानी आपका वो कंपर सा incluso है, ये जलबनाता है और स्टेंग जंय बनाता है जिए पानी भर दिया। अले करते समय में तो जोँ कोड़ी हुए। मेरপेड़ efendim कुछवो भीने फिसे पाई सेति calendar मेरे कमें देपे आघंगी दिवारों अबने हैं मैं जुदेभी सबिता है OK और सबसे बेस्ट मेरा कौन से है श्टीम क्यूरि बैस मेरा सबसे बेस्ट वो steam curing में एक दिन्याद दिया है, तो यहां पे rate of gain of strength ही बहुत जादा है, यहां लगता है, कि steam curing में rate of gain of strength, rate of gain of strength भी क्या है, जादा, rate of strength, rate of gain of strength is high, very high we can say, very high, okay, हाँ, बिल्कुल सही बात है, लेकिन steam curing में पैसा जादा लगता है, इट एक अनेकनोमिकल, आप बढ़ते हैं पर नहीं करते हैं, चलिए, आप बढ़ते हैं में water cement ratio के ओर, यह तो आपको पता है, पानी बढ़ने से strength हो की है, very important, very important आप सबको पता है, कि, आप यहां देखे, compressive strength है और यहां मेरा water, यहां मेरा water cement ratio और यहां मेरी compressive strength है, दोस्तों, Abram, Abram law क्या है, Abram law यह है कि मेरा compacted cement है, जो मेरा compacted concrete अच्छे से, उसकी strength है, पानी बढ़ने से कम होती है, अगर आप water बढ़ने से जाएंगे, तो strength क्यों होगी कम, आप graph देखने नीचे जा रहा है, graph आप देखने नीचे जा रहा है, no problem, okay sir, okay clear, तो आप जब भी water की मात्रा बढ़ाएंगे, या cement की मात्रा कम करेंगे, तो आप इस निश्टेंग तो cement से आती है, जब cement आपने कम कर दिया, और पानी डिलेटिब भी बढ़ जाएगा, तो strength कम हो जाएगी, simple formula यहाद रखिए, बाकि यह सब जारा डिटेल डिस्क्रास करने रहोत नहीं है, अब अस्मी में, फुल कॉंपैक्टिट होगी रही है, उसमें पहले से कुछ से कुछ एरवाट होंगे, तो अस्मी ग्राफ जो रियल की ग्राफ है, वो ऐसे होते है, वो ऐसे जाते है, जैसे आपका सॉयल में OMC स्टलों जाते हैं आपके OMC वो बिस्टैंट छीन्स करते हैं और फिर इसे कॉम्पैट करते हैं तो यहाँ ही करते हैं और देखना है। स्टलों में च्रीबेट हमेड़े सिहम हो की दिए डिवन कम मेरीं कम सादे हैं, ओबर आपको ülद K यहां ए Пока में इतना में मिलाएंगे और इसके आगे जब बढ़ाएंगे, इसके आगे जब बढ़ाएंगे, तो अब्देसरी स्ट्रेंट आपकी कम होगी, okay, okay, my dear friends, चलिए बढ़िए, ये तो पता ही है, अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टन पैरमेटर है, आप से पूछें, जो मेरी स्ट्रेंट है, उसको सबसे सबसे पहले मेरी कौन सी ए, कम्रेसिव स्ट्रेंट, okay, आचा, देखें, कम्रेसिव स्ट्रेंट समझने से पहले हम लोग पहले चावगाइंगे, क्या होगी है, देखो, मालो तुमने या पर 10-20 क्यूब ले लिए, कितने क्यूब ले लिए, 20 ले लिए, 1-2-3-3-3-3-3-3-3 सबसे निकाली, अब देखो, तुम एक चीज HAione कuciones समझो, मालो, एक के स्ट्रेंट 10 है, एक की 12 है, एक की 15 है, एक की 9 है, आट है, इस तरह से बहुत सरे सेंपल है, डेटा है तुमने क्या करा है, विए, घॉर्ण मेन निकाला, सबसे ले मीन निकाला है, कैसे निकाली मीन इनि तुम ने क्या करा है जिस्ते भी क्यू दे सब का average निकाल लिया है में तो निकाले है लोगे लोगे बेटा कोई बड़ी शीज नहीं है बहुत असान होता है है ना वेरी गुड वेरी गुड माइडियर देट्स यस और भी है बस इतना ही लेकिन याद करते हैं लोगे अब भी आज हम चारे बेटा ताइम बिल्कुल वेश्ट ना और तुम लोगो कम से कम से जाबर जाबर जादा मिल पाए आज़ा दूसरा तो इसी सेंपल की बदद से इस हैंड दिशन निकाल लो कैसे निकले का कुछ नहीं करना है कुछ नहीं करना है हर एक वैल्यू को 10 को मीन से माइनस करो स्क्वाइर करो और सबका एड कर दो एसी सारे वैल्यू एड कर दो और अपॉन एड माइनस वन कर दो ठीक है upon क्या कर दो my dear friends n-1 ठीक है सही एंड ओके एंड तुम्हारा क्या number of sample और इस प्रक्राइब रूट कर तो rms value है यह रूट mean square और तुम्हार standardization मिल गया ठीक है चलो समझ गया अब अगर तुम इसका graph देखोगे तो सबकी strength नहीं mean किसी के strength कम होगी किसी के strength क्याता होगी और कोई होगा mean पर ठीक है देखो ऐसा माना जाता है कि mean mean के आगे 50% होगे mean के आगे 50% सेंपल है और mean के पीछे भी कितने परसेंपल है 50% अब इससे मान तो तुमने यहां बहुत सरे sample ले दे उसका mean निकल गया गया 15% तो तर 15 से कम 50% sample है और 15 से ज्यादा 50% in general देखा गया ऐसा ही होता है किसी भी data के साथ okay mean mean होता है जो तुमने यहां पे q लिये हैं उनका average उनका average उनका average उनका average को mean होता है और standard division भी निका लेगा लेगा बद तो इस formula समझो तुमको यहां characteristic अब्रस्विष्ट है समझने है ठीक है तो एक बात मुझे समझ में आगे सिर एक strength ऐसी एक ऐसी percent एक अजिक स्मेरं में एक meanrise इस graph में इस graph में सब लोग िड़ी कर रहे हैं कुछ क्यूँ ऐसे हों किśćills की strength आप कम है कुछ क्यूँ आप कम हुख क्यूँ आप कमः कुछ क्यूँ आप ऑफ ईस्य情 बातागे, डेटा ऐसी वेरी करता है, ये तुम्हारा हो गया, में तारगेट स्टेंथ, में स्टेंथ होगी है, ठीक है? अब मैं बात करता हूँ, करेक्टरिक स्टेंथ की, ये तुम्हारी जो लाइन तुम्हें देख रही है, इस लाइन के पीछे, इस लाइन के पीछे से 5% क्यूब्स होंगे, और इस लाइन के आगे दितने होंगे 95% और इस पूरे ग्राफ के डिया अगर तुम देखो, इस पू आप समझो, तुमने मालो कोई भी क्यूब्स लिया, तुमने पूछा भईए उसकी स्टेंथ कि पी 9, तो वो बोलेगा 9 है मेरी स्टेंथ, फिर अगले कि उसके पूछा उसकी स्टेंथ मालो 10, 12, 18, किसी के मालो 8 है, इससे से बहुत सारे क्यूब्स लिया ना तुमने, तो ज 1.65 sigma minus कर दिया कि मेरा करेक्टरिस्टिक के स्ट्रेंग कि मेरा करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंग इस में माइनस 1.65 sigma minus कर दिया कि मेरा करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंग कि मेरा करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंग कि मेरा करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंग कि मेरा करेक्टरिस्टिक तो मेरा characteristic compressive function क्या हो जाएगी mean minus or 0.6 sigma अच्छा mean से आगे होने की क्या संभाना 50% mean से पीछे होने की क्या संभाना 50% यही अगर मैं बात करूँ fck की यही सर अगर मैं बात करता हूँ fck की तो fck की सर्थ मैं बात करना हूँ जोदो fck से कम होने की संभाना 50% रेकर हैं इस क्त्रेंज fck से कम हो जाएगी इसकी 5% संभाना है और इस ट्रेंज fck से ज्यादा हो जाएगी 95% इसका मतलब fck बहुत कम value हो है जब वह बहुत कम होगे उसलों जाहर सी वात है सारे लोग उससे आगे रहेंगे अब माल लेते हैं example से माल लेते हैं आप ने बहुत सारे sample लेते हैं उनका mean आ गया उनका mean आ गया 15 जुटन पर ms2 और उसका standard division माल लेते हैं कितना गया तो पताएं कितना हो जाएगा 15-1.65 सिग्मा 15-1.65 सिग्मा यह लगबग लगबग आपका कितना आ गया 1.3 3.4 आपका हो गया और 3.4 3.3 3.3 आपने माइनस किया तो आपका हो गया यह 11.7 आपका कोई बात नहीं तो देखिए आब 11.7 आप यहा जितने भी आपने की संभणाहिं तो 11.7 की स्वावनि भी से संभणास से 5 परसेंटर अब और यह जादा हूनी किस्वावना कितने की संभाना कितनी है सौ फ्यूब में से आपका सौ में से पांच क्यूब ऐसे होंगे सिर्फ मात्र पांच क्यूब ऐसे होंगे जिनकी स्ट्रेंथ 11 पॉइंट से कम होगी और 95 परसेंट क्यूब ऐसे होंगे तो अपसे अगर आप से कोई पूछता है दोसकों, अपसे अगर आप से कोई पूछता है कि What is characteristic compressive strength तो आप मोटा मोटा से रितना बोलेंगे एक ऐसी strength एक ऐसी strength of fuel जिससे ये characteristic strength एक ऐसी strength एक जिससे कम होने की किसी cube की संभावना कितनी है 5% और उससे जादा होने की संभाना दोप्तों कितनी है 95% Clear? चली बढ़िया आप से होगी आप कैसे हैं अब compressive strength नापते कैसे हैं हम लोग सर यहाँ पर 1.5 by 1.5 का cube लेंगे ठीक है आपको पता है दिखता है यहाँ पर है क्यूब देखा है जाओं कि इसको आपनों पीन लेयर में जा करेंगे तीन लेयर हैं पचास-पचास त्यम गर्जे बरेंगे और एक एक लेयर को अच्छी से कॉंपैट करेंगे एक एक लेयर को आपको रोड यहाँ पर कित्ती बार टैम्ट करेंगे 35 ताइम्स ठीक है मशीन से 24 गंट आप बाहर निकालिए और उसको आप पाने में डुबो दीजें मशीन से आप अपने तू को बाहर निकालिए और 24 कह रहा हूं 28 दिन के लिए पाने में आप उसको पॉंड निकर दिजें टीक है डूबो दीजें ओके 24 दिन करेंड अपने में 28 दिन अच्छी से क्योड ने हो गई हो अपका आपने लिए और लोर लेगी कि मेरे compressive state content की भाई हो जाएगे थे हैं सारा याद हो गया एक्जाम दो सतने कि humidity कितनी होती है temperature कितना रखते हैं size कितना होता है cube का पता होना सिर्टी तो तीन cube तो आपको बनाने ही है उनका average लिगालती है compressive state लिगालेंगे ये concrete है सिमेंट में पढ़ा था सिमेंट जो q बनाते है उसका size कितना था सिमेंट जो q था उसका size कितना था मेरा 70.6 ओके और बहुत सारा अच्छों कर्विन देती है कि 35 times लिखा है यहाँ पर 35 times ही होता है 25 times तब होता है 25 times तब होता दोस्तों जब यहाँ पर जो आप concrete लेता है उसके जो aggregate जो कित्तिया है उनका size अगर 20 mm से कम हो ठीक है अगर उनका size 20 mm से कम हो तो मैं 25 दोंगा और अगर अगर उनका size 20 mm से जाला है तो मैं 35 दोंगा और जगली 30 तब होता है तुक मैं 35 दोंगा तो सरा यहां व कहीं to आपकाुकी कॉ ने की होगा और आवका रुच अगर टो रेते कंडा का जाला P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P उत्ध। इसे स्टने刃 90 mm दोंगा Genesis जब तुम इसे force रगाते हो तो side से बटा, side से, side से friction आता है, जी को iya image, side से क्या आता है? तो इसको चारो दुटे की जल्दी नहीं लेकिन क्योंकि यहां सिलेंडर ज्टेंडर ज्यादा है यहां बेग लंबस हो गया है तो फ्रिक्शन इतना एफेट नहीं कर पाद पाद यहां से ऊपर उपर पकड़ के रखा हुआ है यह बीच अली जाएका फुली खाली तो जल्द आएइक है और होको ट्atyशन और से तो अली एिक मेरी कुषम कारी सभना प्रावी बड़ा है प्रेंट काद कर फोनलिक बैल थाओ आपुटे का प्रेंडर जीब सकता है और हтесь कष्ट गाया कुर्ण का फोВы कष्टेंग यहां इस नेए सकता हूं कुटे स्थे मेरी अ दूसरा हमसे मेरा फ्lehy rectangle tension and then Cordy इस में क्या करते हूं मेरा एक beam लेता हूं सर् दिंक रहे है उस इसमें दो roll relates दो rollे रागता हूं दो roll here okay ऊपर से में यहां लगाता हो load क्या लगाता हूं सर मेरा load लगा लगाता हूं लगाए लोड वीन मेरी बेंड होगी सर् और tension के यह से मेरा होता है beam rupture थेख है, बिल्कुल सभी, बिल्कुल सभी, वेरी गुल, confinement effect होता है, l by d constant rupture, सही रखना है, इसने details अब नहीं जाना है, जलिए, तो, तेंसा लिश्टेंड तो मुझे ना आप ने हैं, मॉडल तो मैं बिंट करना हो। आप फॉम्ला देखिए आपका सिंपल की फॉम्ला है तो फ्लेश्टरल इस्टेंट आपके क्या है? PL अपॉन विडियोस पर पी आपके यह लोड है इस सैंपल की लेंद्स कितनी है? 700 देख रही है आपको लेंद्स यहां पर 700 यहां रख दीजे L में B कितना है? देखे B कितना की है अपनी beam की 300 depth कितनी थी कहीं रख दीजे लेकिन यह फॉम्ला दोस्तों तब लगेगा जब A आपका क्या है 200 जाता और यह फॉम्ला दोस्तों तब लगेगा जब आपका A कितना है अब आप पूछें के A क्या है? मतलब Nearest Crack की Distance Nearest Crack की Distance कैए हैं? यह रहा मेरा A A is Distance? Distance of Crack डिश्टेंस ऑफ ट्रेंग तो और यह को मैं अलग टैंपिंग बार से जिसका डामेटर कितना है इसका डामेटर कितना 25 तो इसको एरिया उसका वेड़् कितना 200 और लेंग कितनी चार्प्चर लेकिन यह सब तुम्हें याद नहीं करना है बस तुम इतना जानलो एक FCR के यह से कम होने की समभावने कितनी 5 परसेंट और ज्याद होने की समभावने कितनी 95 परसेंट अब आधा मेरा स्प्लिट एंसे इसमें क्या करता हो मैं सिलिंटर को लेटा देता हूं अब मैं क्या करता हूं अब मैं क्या करता हूं अब मैंने इसे क्या करता हूं अब मैंने इसे क्या करता हूं अब मैंने इसे क्या करता हूं अगर तुम इस एलिमेंट को देखो अगर तुम इस एलिमेंट को देखो तो तो देखो कि इसमें उपर से तो कम्रेशन लग रहा है ल लग तो compression नहां है, लेकिन जब उसको दबाने लगोगे, तो side से खिचने लगेगा, ऐसे जब दबाते जाओगे, तो side से खिचने लगेगा, okay, side से खिचने लगेगा, my dear friends, okay, side से खिचेगा, और B से टेंचर आजएगा, इसी को मैं गोलता हूँ, इसमें टेंचल इसमें P है मेरा load जिसपे failure हो रहा है, P है मेरा compressive load जिसपे failure हो रहा है, B के है मेरा diameter 800, L कितना है मेरा, 300 बता चुका हूँ मैं, क्योंकि अपा ideal, बिल्को सही, और सही बात है, ये flexor tensilation के लगबाद 2 3rd होता है, बिल्को सही, लगबाद 2 3rd of FCR होता है, ये, अचा दोस्तों, एक बात इस Direction दोस्तों क्या करा है, इस Direction दोस्तों क्या किया है, बिल्को अचाल करेंगे जल्दी तूट जाएगा प्राँड माजागा, जाएगा णका लिडर देखने जए, सबसे बेटा कौन सी रहेगे, आपकी FCR, उस सिल याधा कौन सी रहेगी, मेन टेरेटा कोन सी रहेगे, म अभी मैने बता दिया, आप प्रोटिंग है, आचा क्या क्या तर्टे जिसे मेरे strength of concrete depends करती है, दोस्तों size, size बढ़ेगा, तो strength मेरी कम होगी, समझ रहाएं, moisture बढ़ेगा, तब भी strength कम होगी, समझ रहाएं, air, voids बढ़ेगा, तब भी strength कम होगी, बहुत problem की बाद है, rate of loading समझ दोस्तों, और aggregate की बात करूँ, अगर तुम यहाँ माल लो, angular aggregate उस करते हो, angular, तो round aggregate strength कम होती है, और angular aggregate वो फस जाते है, 9 फस जाती, interlocking अच्छी हो जाती है, क्योंकि इसमें interlocking अच्छी ही, दोस्तों, interlocking अच्छी है, तो मेरा concrete strength क्या होगी, दोस्तों, जाधा होगी, देगा, yes, yes, my dear friends, और यह order याद रखना पूशा सकता है, आच्छा देखो, य यह जो split tensile strength है, यह तुमारी pleasure tensile strength है, FCR है, उसका लगबग 0.6 होता है, 0.66 होता है, और FCR का अगर तुमने 0.5 कर दिया, आधा कर दिया, तो तुम्हें मिले कि direct tensile strength है, मुझे समाने यह आ गया, sir, concrete के tensile strength बहुत बेकार है, concrete tension में बहुत भी थे, और compression है बहुत अच्छा है अब अगरा tension नहीं बात करूं, तो tension में, जो tension bending के यह साथ है, जो tension bending के यह साथ है, उसमें तो सही होता है, okay, yes, very good, चली समाझ किया आप लोग, strength अब workability की बात होगी, बच्चों, अब बात होगी, workability की, yes, my dear friends, अब देखते है, workability, तो workability क्या होगी, workability बच्चों क्या होगी, हम लोग यहाँ पर आज break भी लेंगे, ठीक है, एक छोटा सा break भी लिए देएगए, workability दोस्तों क्या होगी, देखे, ease of compaction, compaction करने में असानी कि में दोस्तों क्या बोलता हो workability, अगर आपको कम energy में जादा stiffness मिल रही है, कम energy में जादा असानी से contrast कर पा रहे हैं , उसके बहुंड और जाज़र्छ कर पारे ह। और उसके बहुट खुर्ड नहीं है। क्योंकि इसको आपको बहुत कॉंपैट करें करें ना बहुत कॉंपैट करना पदेगा, जब इसके बहुत कॉंपैट करूँ तब यह जा जए गही होड़ा सा कॉंपैट होगा, तो मैं बोलूगा सर इसमें जो energy लगे अनरजी हों क्या होगी तो समझो अब जरा कॉंसे पानी जादा है जूसे में ज्यादा सबस्वायगा जब जब में छल्य जद्धा टेगा जब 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 जल्य चाहए है जब मिक्सिंग आएघे जद्रें बहाने के जाए में तो जल के बढ़ने से तुम्हारा जल के बढ़ने से जयदा फाणी के बढ़ने से मेरा क्या होसा वर्किविल्टी परगती है और अप कॉमबैक्शन करने एनरजी पहाट कम देने पड़ती है यही मैं बात करूँ इसको इसमें जल की मात्रा बहुत कम है, जब जल की मात्रा कम होगी, तो मुझे convection करने मिद लिए energy बहुत जादा देनी पड़ेगी, इसको मैं फीट-फीट के ठक जाओंगा, लेकिन इसमें से air voids भाग नहीं निकलेंगे, ओके? जब आपके voids कम है, जब आपके voids कम है, जब आपके voids कम है, तो जो आपके gel की requirement होगी, समझ रहे हैं, क्योंकि जब जब जल भी कम चाहिए, उनको अच्छे से lubricate करने के लिए, इसका मतलब, सर, जब जब आपके gel की requirement कम है, तो जो मेरा gel पहले से महजुदों को sufficient है, वो sufficient है, समझ रहे हैं, वो sufficient है, तो मेरी compaction energy भी क्या लगी, कम अच्छे से lubrication हो जाएगा, उतने ही मात्रा में, उतने ही gel में अच्छे से lubrication हो जाएगा, और मैं बोलूँगा, और मैं बोलूँगा, अंदर gappy gap होगा, पहले जयल की requirement क्या होगी? बहुत जादा. जाएगा? अब जब जल कम पढ़ जाएगा, आप समझी रहें? जल कम पढ़ जाएगा, तो क्या होगा? जल मेरा कम पढ़ जाएगा, अब जब जल कम पढ़ जाएगा, तो सोच है आपको कितनी compaction energy देनी पढ़ ाइगी आपको है कि आपको ना इनर्जी आपको इसे दे नहीं पड़ेगी जल कंपड़ जाएगा जब तो आप समझे जब वॉड्विड आपके ज्यादा होगे तो जल भी ज्यादा चाहिए मुझे जेल भी ज्यादा चाहिए और जेल ज्यादा चाहिए लुब्रिकेशन अच्छे से हो नहीं पाएगा इसका मतब रखेविट्टी क्या हो जाएगे गोशनों कम फिर उसे आप अच्छे से कॉंपेट कर नहीं पाएगे ठीक है स्टेमपल सी बात आप मोटा मोटा याल रखिए जब भी आपका फॉय्ट जदा तो अंदर लुब्रिकेशन करने लिए आपको मसाला पेस्ट को लेता है सीमेन कर चाहिए अच्टा या जब जादा होते है जल जादा आ जाएगा ठीक है वरिक्विट्टी आपकी बढ़ जाएगी टेक्स्टर के अगर आपके अगर आपके अगर आपके अगर दो प्रकार के उते हैं तो उते रफ और एक उते दूसरे बताई किसमें लुब्रीकेशन करना आपके अशान होता है किसमें आराम से किसमें पोर्स जादा होता है किसमें वोड्स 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 जादा है तो जल की रिपार्मेंट जाद पार्टिकल कुछी एजी मुवमेंट होता है, तो वाइट से ज्यादा होगा तो असा प्रॉडम होने रहे क्योंकि मेरा जेल तो कम पड़ जाएगा, इसमें तो वर्किविल्टी क्या हो गहीं का, और मेरा कोर्स पार्टिकल है, उसमें वाइट यह नहीं है ज्यादा, तो अब देखो राउंड वाले हैं, अब देखो राउंड वाले हैं, राउंड वाले राम से एक उसे को पर घूम सकते हैं, लुब्रिकेशन ज्यादा होगा, तो राउंड वाले क्या होगे, फस जाएंगे, तो उनकी वाले ज्यादा होगे, फस जाएंगे ना, तो उनकी वर्क प्रेटिटी क्या होगी कम, यस, very good, okay my dear friends, फिर आम मैं बात करता हूँ grading की, आम मैं बात करता हूँ grading की, ठीक है? grading की आम मैं बात करता होगर, तो grading मेटा होते हैं तो, एक होता है तुम्हारा well graded, एक होता है well graded और एक होता है poor graded poor का मतब एक ही तरह के पार्टिकल, well graded का मतब सारे तरह के पार्टिकल से हैं, जेखो होगा क्या, well graded में मुद्धा की concept प्रभू जा रहा है well graded में सारे प्रकार के components है, मेरा force aggregate है, उसके अंदर fine aggregate है छोटे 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 उनके अंदर भी बहुत सारे voids हैं, उन भी कुछा को भरा हुआ है well graded का मतब all type of particles हैं, चाहे बड़े, चाहे चोटे, सब कुछ है, मतब voids कुई तरह से भरे होना है लेकिन poor का मतब सारे particles एक ही समान है, सारे particles एक size के uniform size है, इसका मतब इनके पीच की जगे भरी भी नहीं पाएंगे आप, क्योंकि सब particles एक जैसे हैं, उनके अंदर जाएगा कौन सब का particle size तो सेम ही है, अंदर कौन जाएगा, कोई नहीं इसका मतब poor grade में voids जादा है, और well grade में voids कम है, समझे लोग, well grade में voids कम है, समझे लोग, well grade में voids कम है, और poor grade में voids जादा है, ठीक है, yes my dear friend, yes, okay, okay, बिल्कुल सही है, तो अब तरह समझने कोशच करो, पर, well grade में voids कम, जब voids कम, तो gel मेरा अलाम से lub Guide करदेगा, जब voids कम, तो gel मेरा अलाम से lubikation कर देगा, अच्छे से चिज़ें मि बहुत सारा cement paste चाहिए लोब्रीकेशन करने के लिए लिए इसका मतलब वर्खेविल्टी बेरी कम हो जाएगे लिए यह आपकी होगी वर्खेविल्टी अब वर्खेविल्टी दोस्तों कैसे ना आपने एक होता है मेरा slump test मैं पता ही है इसमें क्या करते हैं हम लोग यहां पे इसका diva ऊपडर 10 cm है, नीचे 20 cm है, हैट किती है 230 cm अब तुम क्या करों कि उच्छी से कॉंप्रीट को इगदर इस बाल्टी को ऐज़ते हैं इस बाल्टी को ऐसे ऊपर उठाऊ दें, इस बाल्टी सोफ़ा ओगैं हो गया होगा होगा क्या, होगा है, तुमारा यह concrete बेहने लगेगा तुरंग यह कॉंफिट मारा बहने लगेगा और देखो पहले इसकी हाइट वहां तक थी यह पाल्टे निकाल के बगल रख देंगें और फिर हम लोग वहां से नाप लेगे कि मेरा स्लम फाइनल में कितना जाके हो गया ठीक है तो अब पता है कॉंफिट मारा फ्लो क कि.1 अब तुम फूर्टर जादा बैड़ सो फाइंगी अगे अक ब्ताल ग अगर वॉटर जाधा मतल प्ले सीबिर विटी क्लेटी के अब मतल प्लेसिबीर्टी जादा एं सब्सक्रम्ण से को है बहुत इंपोर्टेंट है बहुत कॉमन है मेडियम से हाई वरिक्रिविल्टी लालों के लिए हम लोग स्रफ टेस्ट यूज करते हैं इसमें क्या करते हैं सर्म लोग यहां पर यहां पर यहां पर इसके अंदर कॉंट्री टालूंगा यहां से कॉंट्री टालता हूं फिर दर्वाजा खुल जाता है यह गिर जाता है यह दूसी बाटी में फिर यह दराजाथ होता और सारा कॉंट्री यह जाता है सिलिंडर में आप अल्टिमेरी के अंदर वह ऐसी गिर पड़ते हुआ है और वह पार्शनी कॉंपेटटि ओवाए बृच्छे से नहीं एस ग्र कांपेटिड वह वह लिखते ह तो ऐसी गिरके आया, उसका बजन ना पलो, ना पलो कि बताओ, कोई प्रॉब्लम यह आते हैं, आप उसका बजन ना पलेंगे राम से, यस, वेरी गुड, ठीक है, तो पहले आपने उसका बजन क्या गरा, ना पले, बार्सिल लिवा लेगा, अब आपने क्या करा, उसी सिलिंडर को, फिर से आपने साफ किया, ठीक है, अब आपने सिलिंडर फिर से लिया, लेकिन आपने उसमें डारेट कॉंट्रीट बढ़ा, उसी इनीचे अला सिलिंडर जो था, उसमें पार्शली कॉंट्रीट नहीं है, उसमें वो लूसली नहीं किरा है, अब आप क्या करें तो दोस्तों मुझे बताइए जब आप फुली कॉंपैट करेंगे तो अब जब सिरिंडर का वजन करेंगे आप जाधा नहीं आएगा तो देखिये फुली कोंपैक्शन वेल्वाले का मोगा काम होगा तो आपईसली मेरा कॉंपैक्शन भैक्शन वेल्व 1 से कम होगी कोई परण नहीं अब मुझे यह बताहिए दोस्तों ऐसा कौन सा देशे जब इनकों वेल्वाली का नहीं बराबर हो जाएगी यह जोब तब होगा जब partially compact rate म का भेट बराबर हो जए है तला तो यहां पूरा-फूरा-पूरा-पूरा-पूरा-पिनk भर जाएगा, पानी जैसा comfort है फूरा-पानी या भर जाएगा ठीक है और जब बाज में तुम fully compact confident केट होगे तो वह भी पूरा भरा होगा पार्षली वाला यो तुमने बाद में डाल, वह भी फुल्ली शेचुरी tow does, तोद पानी की पांतर बढ़ेगी पांतर मुआ पानी वाला अपने पूली ओपैटिट हो जादा पूरा घर के तो अब मेरा चितना बन से कम होगा इसका मतलब पानी क मात्र उतनी कम है और पानी अगर पूरा-पूरा पानी लेलोगे तो पानी तुमाना गिर के आए चाहिए तुम बाद में उसे भड़ो बजन दोनों सेम होगा फिर पानी अगर होगा लेकिन पानी जतना ज्यादा होगा तो पार्शली में और फुली में बजन का डिप्रेंस ज्यादा नहीं होगा ठीक है समझ गए अब कॉंप्रेक्टिंग फेक्टर बंग यह आसपास अगर मैं बोलूंगो वेरी लोवर्केविल्टी समझ गया तो और जितना वन के नस्दीक उतना हाई वर्केविल्टी जितना वन से पीछे उतना लोवर्केविल्टी ठीक है अच्छे में कहा है यूज करता हूँ रोड्स में मास कॉंप्रेटिंग में टीक है फांडेशन ना जी पहली लेने के कोशिश करता हूँ ठीक है और जहां में बहुत ज़्यादा सरीया है इतनी सरीया हो गई है कि मेरा ड्राइ कॉंप्रेट अंदर जाए नहीं बाएगा तब मैं इस तरह का वेट कॉंप्रेट क्या करूंगा उसके अंदर डालूंगा और हैवी कंजेशन में या जहां रहा हूं इन कॉंपैक्टिंग के कार्सपोंडिंग ये सेलुंप है एंसलम अब होसेलिए पानी ज्यादा है तो स्रुम्टेश योज करो लेकिन जब तुम्ने बाल्टी चटाई और यहां पर कुछ जाय नहीं तो तो तुम काम करना फिर तुम कॉंपैसा कान से करना लेकिन मानलो workability बहुत कम है, बहुत dry है, बहुत ही ज्यादा dry और stick mix है, मानलो बहुत जड़ा dry mix है, और stick mix है, ठीक है, तब slump में तो कुछ नहीं होना है, slump में तो कुछ value change ही नहीं होगी, okay, बिल्कुल से क्रिवी पाइप में use करते है, high workability अला, अच्छा dry और stick mix जब मेरा तब तो बिल्कुल नहीं है, तो slump test कहाई के लिए करेंगे, slump test करेंगे नहीं, और compacting factor मेरा low से medium के लिए, ठीक है, कि मुझे partial में, full में कुछ नहीं कुछ difference दिखाई दे, अब दोस्तों, अब दोस्तों क्या है, आग रोगरे test आता है, वो है vp consistometer, यह होता है for very low to low slumps, ठी क्या लिया यहां पर मैंने, यहां पर एक cylinder देखो, cylinder लिया, vibrating table लिखा, देखो मैंने पहले उताया दा, जो भी बहुत dry है, जो भी बहुत stables को, उसको compact करने के वह बहुत energy देती है, और अम लोग देती है, टेबल को पर मैंने cylinder रखा, cylinder के ऊपर slump phone रखा, slump phone के दर मैंने concrete यहां से लेको concrete डाल देगे अंदर, अब क्या करूंगा, मैं इस phone को उठाऊँगा, phone को जब मैं उठाऊँगा, sir, तो क्योंगी बहुत dry है, तो अब जब तुम phone हटा दो, यहां इमेज देखो, यह जब phone हट जाएगा, तो यह phone ऐसा बन के आएगा, और धीमे धीमे जब हो अब गताओ, जो concrete ज्यादा टाइम ले, शेप लेने में, तुम्हारा जो slump shape है, उसको cylinder shape में आने में ज्यादा टाइम अगर लग रहा है, ज्यादा टाइम लगा है, इसका तो समझे हो, उसमें पानी की बहुत कमी है, ड्राइए हो, और अगर मालो तुरंथी वो, cylinder shape में चल और टाइम लग रहा है, बहुत टाइम लगा है, यह तो 10-20 सेकंड ले रहा है, तो मैं बोलोगा, सर, बेरी स्टिफ, इतना स्टिफ इसको shape लेने, बहुत अनरजी दे रहे, तब भी टाइम लग रहे है, और अगर मालो 18-22 सेकंड लगे, तब तो वह यह extremely dry है, एकदम सूख पानी की बहुत कमी हो गई है, तो याद अटना, वी बी कंसिस्टो में में मैं क्या निकालता हूँ, time, time required, जब मेरा slump का shape change हो जाए, cylindrical shape में, इस time को मैं बोलता हूँ, और यह मेरी vb degree है, vb degree जितनी जादा, मतब उतना try, okay, उतना try, और vb degree मेरी जितनी कम, उतना जल्दी shape लेगा, उतना जल्दी है, cylinder shape लेगा, ठीक है, इसका मतभ़ वर्किविल्टी जादा, तो time जब कम आएगा, याद अटना, यह पूर सकते है, time कम, तो वर्किविल्टी जादा, यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ, दोस्कों, दो पर जोला नहीं, आचा, लास्त है मेरा flow table, flow table की आउता है वेट था, flow table test में, flow table test में तर यूज़ करता हूँ, जब slump value भी बहुत ज़्यादा हो, थीक है, मतलब तुम slump use नहीं कहता हो, slump में क्या होता, पुरा फैल ले लगीगा, थीक है, flow इतना ज़्यादा हो रहा है, त उसकी plasticity ज़्यादा है, कि उमने बालते उड़ा है, वो फूरा फैल गया, तब तुम slump test नहीं, यूज़ करोगे, इसमें तरोगे क्या देखो, यहाँ पर, फैल को नहीं उसको एक flow table के रखा, उसको बढ़िया से सेट किया, और पर slump phone को हटाया, slump phone को हटाया, और तुमन चन्तों मामें मानस करना 25 और अपन 25 between 100 करों को तुमें क्या मिलेगा, अब तुम्स क्या तो उतनी जादा होगी मैडिये फेंट्स टीक है, सिंपल बाद, उतना मसल है उसका वर्ट वेल्टी भी कहा होगी जादा होगी, no problem, yes sir, समाझ गया, लेकिन इसको मैं उसको यूज करता हूँ, जब slump test से भी ज्यादा slump होगा न, तो यह वालो slump क्यों लोगर 100% तक आ रही थ देखो विंडर अडिविक्ष़ तो मैंने सीमेंट मिला यह जिपसम मिला यह जो बहुत पर दो जिनको मेरे होते हैं केमिकल अडिविक्ष़ समझ गया, अब देखो, इंचार एक्सेलेटर, एर एंटरेटर, और फ्लास्क्रिशियर, सुबश्टिश तो चलो पढते हैं, पह प्लास्टिसिटी को बढ़ाते है, पानी, तो सुभी से छिमारि डिया रिकल को प्लास्टिसिटी को बढ़ाते है, पानी, जेखो बहुत ध्याससे को द Twoya representing अफर यहां से घैब के पार्टिकल्ण से है, प्लास्टिकल्डर को बढ़ेत। अब क्या करते हैं लोक़ प्लास्टी सेद डाल जैंसे फ्लास्टी सेदर उनको नगेटिव चार्ज बनाते हैं अब सारे पाने अच्छे से जल इसे मतलब अब क्या है ले ये जादा स्टेंट मिल जाएगी मैं बोलूँलुका से बोलुग को जärदा श्टेंट बिल जाएगी ऊस्त नहीं पानी में मेरी बरिकिबिटी बढ़ जाएगी यह स्टेंद बढ़ जाएगी समझ रहो उतने ही पानी में जाधा का होने वाला है बताब प्लास्टिकि बढ़ गई वरिकिबिटी बढ़ गई क्योंकि इसनों ने क्या करा डिस्पर्स कर दिया ठीक है सिंपल बात और अब तुम जो पानी यह आए हुए जहां बूशा दे सकता है बहुत इससी पॉइंट ऑगी उसे जहां भी तुम लिगनो शब्द का मतबी बढ़ बाटर रेडियूसर जो पानी की रिकर्मेंट करते है कम पानी में सेम एफेक्ट दे इसको आप बोलतो हम बटा प्लास्टिकाजर और सुपर प्ल करते हैं जो तुमा से ओर साओ खख़सर ख़सर नार को इससे वह क्या करत थे रहा है एकप प्लासर जैसे हैं मेकेनिजें आप पूरी वैसे जैसा मैंने वागेचा मांध का लंए लेकिंड हो क्या किते हैं अब यह झू है 10 अग अपक्ल कशन थे पोलो को बेटा water की requirement उख्म करें, वरकेविलेटी स्टो को बढ़ा दे ओकी वाइड ईच्छेर लेकशनी को पानी की requirement को कम करें और वरकेविल्टी को बढ़ा दे, वो होता है मेरा plan कीज़िघर और जो फ़ड़ा खदर्नाग हो और थाइर लेवल पे जाके काम तेरे वो मेरा होगा शूबर प्लाशिजाजर आतला मेरा क्या रिटार्डर बेट रिटार्डर बॉस इंपल सबादे जो केमिकल एक्शन को स्लो करते और सेटिंग को बढ़ादे तो बढ़ादे सब को स्लोडावन हो जाएका और इसके एक्जांपल के आए बेटे शुगर याद इपना शुगर है बहुत इंबरेंट पूच्छा जा सुगा है टार्टरिक अशड है वेरी इंबरेंट यह दोनों याद है शुगर और टार्टरिक असमें मिला मैंने वेरी अंतलिख है और शुगर य्यारीक अशुगर दाति ऑट्र आट कियो घ्यां is उत कैमा स्केमिकल स्वें ऩीरिक्शैंटंवी मुला यह वेरी गूड चलिए अगला एक्रीस्ट आज ही बात हो चुगी है सीमेंट की स्पीड को बढ़ाया था याद करिए एक्स्टा रेपेड हाड़नीं सीमेंट याद रहा था याद करिए आपका दो परसेंट दो परसेंट जा करिए सिमेंट मिलाईए आपका यह क्रों लगे दो पजाया होँ आज सबस्क्राइगे मैं सेशने रहली के ऐसा रखेड़ना भी कर दो डीगान। जो आते हो इंटेस्ट हैं दूसरे निकालते हैं और उनको अमना कॉंटिट इमिक्स करते हैं जिसे छोटी सी खोडी थोडी एयर फस जाती है ठीक है श्रिंकेज, क्रैकिंग, सारे प्रॉब्रम कम, मैं लिख देता हूँ, सारे तरह के डिफ्रेक्स भी क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, अब आप पूछेंगे, क्या होता है, तो मैं आपको दिस्तन जाने जा रहा हूँ, ठीक है, बेरे डूरिबल्टी समझिए, बेटे डू अगर अंदर कोई रहाएंगे, ना उसके अंदर कोई आपको जाहें, कि ञान फ्रीक्ता है, हूंपर आपको प्लेबल्टी को कम करूँगा, अगर रूरिबल्टी गर होगा उनन और, बढ़े डूरिबल्टी को graduates. तो दोस्तों उन्ही परिविल्टी चाम हमेरी मेरे थुरिंड़ी मेरे संदिज को नौ यह थृविल्टी मेरे स्प्रोज्ड चासे trea तीक है लूर भी को है स्कर है उसके बाद वास हो रहा है फ्रिवक्स प्रीजिंग हो रहा है यहीं हो रही है और तुम्हारा ठे measurement हो धा तो मैं चाहता हूं कोदी चीज अंदर ना जाए और यह साज़ाएगा तो मैं चाहता हूं कोदी चीज अंदर ना जाए तो मेरी तुम कोने कोदी तर देखो तुमको पता है अगर मेरा मीरा मेटियल अंडम्ड है अगर मेरे मेटियल a ond मतलब से की じृ तो मैंने अज ही ज़ वर ने सकत्र Members ठालु घर जिया लिया ज Mangal विटान्माटियल यूस का लियांसर्म मत बदद जिनका वालिंस जाना हो तो अब्विस्टी बात है वेटा विटा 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 विगा होगी कम और ट्रेख आजाएंगे स्परकर से क्या आजाएंगे गटा ट्रेख्स टीकहर एक तो पॉंट लियुक्त यह जी है। इससे वड़े क्राइक से कर वो बेटर सब कुछ अंदर चला जाएगा और तुम्हारे डिवेबिल्टी के हो जाएगी कम और बहर जब आई घुलके तो पानी तो मेरा इगापुरेट हो गया लेकिन क्या उसने पीछे छोड़ दिया अपने निशानी उसने पीछे छोड़ दिया सब वहार आया और सरफेस पर डिपॉसेट हो गया और इस प्रकार के वाइट फ्लपी पैचे आप देख सकते हैं इस प आप आप ने पानी उपर दाल नीचे होती है एक दम उसी प्रकार से अगर आपने सीमें को बहुत जदा वाइबरेट कर दिया या उसको बहुत उंचाई से किरा रहे हैं यहां तो मेरा आपसे बिखर जाएंगे लग हो जाएंगेurgMan理 बैड मिक्स है सरह है अमें नहीं पसंदाया यह होईंगे चीज़े अलग होग चीजों का अलगाब होना को देरेकि में क्यक्क 20 शीमें आप पानी अंतंग है है सब कुछ गण चीज़े यह नहीं चाहते हैं तो गर्णी सर्फ परस पानी को यह सब कर झाएं तू बते रहो तू देखो अभी इंग से फिरी ओरबी कर लएँगे जलेगे विदी में क्या उता थे मेरा करसे मेरा सबलाएं चल क्लिए चल किसे कआप मैं झाले के दें किसी से कर दिया टूके और हो कीwach आपने इतना एनर्जी दे दी, ठीक है, और कैपेटी फो हो गया, कैपेटी फो हो गया, और जो अंदर का मिक्सिंग वाटन था, वो सर्फिस में लगा, और इस तरह से क्या होगा, अंदर कैपेटी एफेट चालू हो जाएगा, और सारा पानी बहार निकलाएगा, ये भी नही है, आपको, खांज़ नहीं है, ये ओगते हैं, वेरी गुड, वेरी गूड, माय दॉट्रेंट्सरी बढ़ाते हो गया उजएगा, और फॉंट आएगा जिसके वाद, मेरा कार्फिड बैडार हो जाएगा, तो जैसी चैसे आप उसको कमप्रेस करते जारे हैं, वैसे-वैसे के अंदर दमाव उसके अंदर जो इस्ट्रेस हो पड़ता जाएगा और उसके बाद वो कहेगा हमारा हो गया अब मुझसे नहीं छेल पाऊंगा मैं अब मैं जा रहा हूं मरने अब मैं टूटने जा रहा हूं तो फिर वो सॉफ्ट लेगा सॉस्ट मतलब तो जो इसका तनाव है जो छो इस्ट्रेस है वो कम लगेगा सॉट्टिंग में जाके और मर जाएगा अल्टिमेटल जाएगा ची के सिंपल सर्फ कर देई और ऐसी टेंशन हें तो टेंशन देखें ग्राफ जाता नहीं कि है आप सभी को ये बाद तो पता ही स्वेशेंट में मेरी गोंस्टिंट कर दंध मेरे सिंपल सी बार शिर्ण में कोई प्रापम नहीं है साही बाद है चानल से और जिसका एक प्राइब को बढ़ा है यह सारी प्रापर्टी नहीं को इसे मैं आपको बता दिया है ठीक है नो प्रॉब्लम कारण हम लोग करते हैं हलके हैं आयडेया दू कि नहीं नहीं कहना है जब सब्सक्राद को बाइब कर होड़ है यह सब्सक्राइब कर दो आए छॉया झीक्स मता दिए तो टूब कर दोकि जादा थीए तो पूरा क quoting special life concrete देख वितने आपको आईडियदाई आपको चेलए फूरा सब कुछ कमेदा है और आयमान सब क्कुछ शोके पर आकेर अपको को बकान के अंदर या करते दोस्तों हम लोग एर शेल्स को एंट्राइपDly अ इसे में पर रख द्रेथि का ओधती है तो आपके यहां यूस का सथे खालके काव उबल जिया जो छते बनती हैं पॉल सीलिंग बनती हैं आप उन्हें पॉल सीलिंग देखियों बिल्कुल सही बाद है हाँ, no fine से बोलते हैं, sand को जब उनको कभी-कभी ओमेट कर देते हैं, बिल्बू सही बात है, जब sand को, आपका जो concrete उसमें, आपका cement sand और coarse aggregate होता है, अगर आने, sand आपने omit कर दी, sand आपने omit कर दी, sand आपने omit को आपने omit कर देंगे, इस तरह की concrete को बोलते हैं, no fine concrete को तो कि इसके इस तरह की fine aggregate को बोलते हैं, no fine concrete, okay, yes, फिर होता है मेरा heavy weight, heavy weight में क्या को आपने भारी-भारी aggregate ही उसकरते हैं, यह मेरा retaining wall, dams, भारी-भारी चीजों में इसमाल होता है, okay, heavy weight मेरा guy इसमालो का भारी-भारी चीजों में, फिर होता है मेरा prepet, prepet दोस्तों क्या होता है मैं यहां पर coarse aggregate लेता हूँ बहुत सारा, यहां coarse aggregate में लेता हूँ यहां फूब सारा, और इसके अंदर, cement और sand का मसाला को inject करता हूँ, cement और sand, अजद cement और sand की मसाला को मॉटर को बनता हूँ, मॉटर है न, इसको मैं इसके अंदर inject कर दूँगा, इस core-s aggregate के अंदर inject कर दो, fully compatible मेरा core-s aggregate है, उसके अंदर मैंने cement और sand मसाला को inject करा, और पडिय से एक्टम बना दिये, मैंने ख़ confusion with 20 हिभे आपना फिफिश्क करें अच्छे से इंजेक्शन करने के अच्छे से अच्छे सी पेखाने के साये पानुकर रचुभ होगा तो यह जो बहुत टैंस रहेंगा है कि तुम्हें अच्छे से यहास तिल्ंग करバम और क्योंकि बहुत देंस है तो कोई प्रॉब्लम आने अलिए श्रिंकेज और जो भी प्रॉब्लम से होती है वो सब दूर हो जाएंगे देगा है सारे दूर जाएंगे देख होता है मेरा FRC अच gossip मतलब हमतला इसका उंप्रेश देखास नहीं ह wanna औज तुम को पायाइभर क शकाता है इसको कि जिक अब naatasy है कोई इख लो des?. कार्बन फाइबर, गलास की फाइबर यूज़ लूद लिए बस तुम यह जान लो जुगल बंदी होती है, उमारे कॉंक्रीटमें। कॉंक्रीट और जो फाइवर दोनों जुगल बंदी करते हैं और एक दूसरे कम्यों को दूर करते हैं अब इस टील ने कुमारे टेंशन चेल लिया पता हिए तो फाइवर से भी बहुत अच्छी चीज हो जाती है अब जो मेरा मिक्स डिजाइन है उसकी बात करता है जैसे माल लेज़े आपको एक मीटर की वी पॉंट्रीट तरहीं करना है माल लेज़े दोस्तों आपको एक मीटर क्यू पॉंट्रीट तयार करना है तो उसके अंदर मेरा सीमेंट की वॉल्यूम कितनी है पानी कितना रखना है एयर के वॉइट कितनी होने चाहिए सब कुछ पता करना है तब मिला कि मेरा बनेगा वर मिटर क्यूब ठीक है ओके वाइडिया फ्रेंड्स तो देखिए मिक्स डिजाइन का उदेश यह है मैं यह करता इसने हूं ताकि मेरा वन मिटर क्यूब कॉंट्रीट के अंदर यह जो बाती चीज है ना आपकी सीमेंट इन सबकी मात्र में किस रख न के हुछ दोς को पहला तरिका है तुवार मिक्स और दूसर तरीका है किव्द नियुड इजाइन मिक्स होता है यह पहदर क्यूकि द्मनिक्स होता है और सुमिq धिल वेली तूध हुआ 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 है यह सा मैं कर बापता है गोगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग आइसा हमेशा नहीं हो सकता, समझो मेरी बाद, समझो मेरी बाद, 1-2-3-2-6 तुमने रेल्यू सीदे उठा ले टेविल से, आई-ए-4-5-6 से उठा लिया, लेकिन उसका रियल से कोई मतल भी नहीं, मालों, रियल मेंगर प्वालिटी और इंडिर्स खराब हो गई, तो बताओ चाहिए, तो बटाओ ब्सक्री प्वालिटी और नहीं हो पहुत से जाएं, मेरी बाद, 1-2-3-4-5-6-6-5-7-7-5-6-7-7-6-6-7-6-6-8-6-7-8-7-7-6-7-7-7-6-8-7-7-7-8-7-8-7-6-7-7-8-7-7-7-8-6-7-7-7-8-7-7-8-7-7-8-7-9-7-9-7-7-7-8-7-8-7-7-8-7-8-7-8-7 आपकी स्टेंड और सिमेंट की मात्रह और जो प्यालिटी चेंज हो गई तो आप इसको बार रहा टेस्ट करेंगे तब तक आपका एंट्विटी न मिल यह तो मुझे खुछ सोच करेंगे अच्छा कोन है कौन सा मेरा असली चीज़ों को थ्यान दे रहा है वह थे वो है मेरा design मिक्स डीक है डेकि मेरा design मिक्स मुझे बजाएं सब्सक्राइब दोनों ही mix design का क्या है दोनों ही mix design का क्या है दोनों ही mix design के मैरा odaish है कि कि मैं end में निकालूn मिक्षर का रिशियो मालीजे नॉमिल मिक्ष तो आप सीधे पढ़ लिया मालीजे आप M10 बना रहे हैं तो यहां मालीजे आपने टेविल खोली आई-स-4-5-6 पूला और सीधे आपने पढ़ लिया 1-2-3-2-6 और मिक्ष प्रोशन मिल गिया तो आप बोलेंगे सीमेन की मात्रा बन रखो, पाने अग्रेट की मात्मा 3 रखो, इसकी 6 रखो और वाटर सीमेंट एशियो के अम्रों टेविल से पढ़ी लेंगे, 0.6 होता है, टेविल होती है, पढ़ा, आपने पढ़ा होगा, यह ओती है टेविल देखी, यह देखे लिखा हुआ यहां पे, देखे लिखा ह तो उसे मैं mild condition होता हूँ, अब माली environment aggressive होगा, बहुत ज़्यदा बारिश होती है, बहुत ज़्यदा गीला रहता है, बराबर water रहता है, soil में जुड़ा होगा है, आपको concrete, तो मेरी condition खराब होगी, condition देखे, जैसे से इधर बढ़ा है, condition और खराब होगी, समूदरी पानी आ आज़े है ऐसा push, तो water cement ratio आप table से पढ़ ले गए, और आपको mix proportion में गया, लेकिन design mix में असली में test करूँगा, अगर मुझे m20 बनाना है, तो मैं test करकर mix motion निगा जोगा, और वो ऐसा तुस point में आएगा, वो ऐसे one issue push-upon नहीं आता है, वो ऐसे point में आता है, जैसा आता है point क्यों point में आया है, क्योंकि value change हो गई, क्योंकि real life में जब तुम solve करोगे, तो value क्या हो जाएगा, change, और यहां तुमारा proportion को इस प्रकार साएगा, जब भी तुमारा proportion को इस प्रकार साएगा, जब भी तुमारा इस तो 2.4, 4.8, round off नहीं है, समझ जो तुमारा design mix है, समझ जो concrete mix design का code है, यह पूरा step चलते हैं से, पूरा step होते हैं, पूरा step होते हैं कि पहले water cement ratio निकाला हो, फिर aggregate, fine aggregate सब्सक्तों निकाला हो, तो ultimately, तुमको यह ratio लाना है, और इस ratio की मदद से, ratio की मदद से कुछ formula होते हैं, वहनों लोग में से पढ़ लेंगे, ratio की मदद से कुछ formula होत की और सा मिला जुला के, वहार में मिटर की फूंट में तैयार हो जाएगा, लेकिन वो तुम पता कैसे करोगे, सब की volume पता कैसे करोगे, इस mix proportion से ही, और mix proportion निकालेंगे, दोनों code में अपने अपने provisions दिया गए हैं, यह तुमारा हो गया, क्लियर, क्रेंदिशन समय लगे, mild करें, तो आवी कहा होती है, और नॉर्म से, कोछ नहीं है, सब नॉर्मल, मौर्ड का मतलब क्या हो, दोस्तों अब बारीज बहुत ज़्यादा बहुत रही है, तुमारा स्वाइल या जाल आ सकते हैं, समेझ रहो, तो मालो समुदरी पानी में दूबा हुआ है, सी वाट में क्या है क्योंकि समुदरी पानी बहुत ज्यादा है क्या होता है ठीक है ओकि इसके बाद मिःसी बैद करें हो तो बेरी सीग ना क्या होथा है अगर झैकर जो पालोधी हिस के तरो के लिडरी टाइट आती है शीवाटर के छिड़काव होगा ठीक है? बहुत जाहदा सीवेर अन्वार्टा होगी होगी तुमारी युक। तुमारी एक्स्टीम कंडिशन हो जाएगे युक। अब होता सीवेर और तुमारा कॉंप्रीट कभी भी कोलैप्स कर सकता है। तो उस case में very severe में हम लोग very severe में क्या करेंगे अगा हमार RCC है तो हम लोग M35 grade लेंगे कम से कम M35 grade लेंगे और extreme condition वेटा क्या है मालोग chemical attack में तुन्हां direct रख दिया मालोग तुम industry में को chemical industries होती है उसमें तुमने directly chemical के environment रख दिया chemical environment direct रख दिया समुद्वी तट के वालोग इदर समुद्वी तटो के आसपास जो building है जो coast है समुद्वी तटो को English में बोलता है coast समुद्वी तटो को English में बोलता है coast समझ गया तो चलो इसके साथ तुमारा concrete का भी super region हो गया super region हो गया कि विद्व घंटे के अंदर हमारा बचा भी ख़ता हो जाएकर सरा क्या किया कवर करेंगे ब्रेक टिंबर और ब्रेक टिंबर और रुमारा क्या नाम है इस्टोन ठीक है चलो दो बीस पर हम लोग थाई बजय मिलेंगे पढ़ा जाए जाए बढ़ा जाए तो ब्रिक शुरू करते हैं लेट सार्ट ब्रेक एंड पर्स आम लोग इंट्रडक्शन देखेंगे ब्रेक के मेरे मित्ते क्लेंट उसलबंघं योई उसमें क्या डिया चीजिञ भी उसलिए ते उसमें किया क्या चीजेई होती हैं बहुत और लोग को टेलीरइन आगेशस्टों पहले होगे हैं इसमें याल्यों 5ippa student लॉट आते हैं यह अशिर आ 많은 मनुरे टेक सो में trying देके, एरिट कई सालों से चली आ रही है, कई सालों से चली आ रही है, लगवद 7000-2.000 बीसी से, मतबब बहुत रहाइन नौँ हजार साल पहले से मेरी एरिट इसमाल होगी आ रही है, इस प्रकारी को देखती थी, तेके, कितनी की संपाना हैं, आप उठाले जो चाहे, आप मैं निकालता हूँ, खले निकालता हूँ मैं धृद्टी से और उस लिए की मदब से मैं इस बनाता हूँ अब में लोग अच्छे संजें कि कैसे होता है तो जो मेरी ब्रिक है, वह 8 इंधी की हम लोग बनाते हैं लेकिन पत्थार मेरा फस्रों वो पहले से हें मुझे तहां मिलता है आपना खंश मक्रून में तो मेरा função प्रुख होता है मेरा प्रॉब होता है असलोंगत था अ की तो आ खतो fluky सब्आउंद नाइटीन 9 cm CR यह फ्रॉक्स पुड़ जाता है फ्रॉक की घ्याई ऑफ सो 1 cm होती है अब यह क्यों किया गया है ताकि मेरा बॉंडिंग हो सके अच्छे से अगली टिवर के साथ अच्छे से चुड़ जाएगा बॉंडिंग के लिए अगे मेरी सम्जाओ का जैता है मॉटर लगा देते हैं तब मैं इसको बोता हु नौम्नेल साइज है आज की आपने जो बिष यूदती उसे नॉदल भी और पहले यूज़ नी प्रिक्स पहले पुरानी चुलती नॉटी थी नॉटवर तो नॉन मोडुलिटिक्स का साइज होता है मेरा 23, 11.4-7.6 cm यह पुरानी ब्रिक्ती जो नहीं चलती है अब फिलाल पॉन्स चलती है मेरी 99 और अगर उसे मसाला अपने चाहता है तो एक सेंटिमेटर्स जोड़ो देंगे तो जो आएगा तो एक सेंटिमेटर्स जोड़ो देंगे और मेरा वज़ाएगा 20-10-10, इट का वज़ें मेरा होता है 3-30 kg जो मिस्टेनिस टॉपिक्स होते है मेरे उसका बेटे हित्रा कम है बेटा कि पढ़ने के ज्यादा फाइदा नहीं है आएगा तो एक बनना आएगा नहीं क्योश्ट तो इससे अच्छा है कि आप जो है में टॉपिक जिसनए क्षचन आने जिए सेमेंट कॉपिटर्स को आएगा, क्षचन पहले हम साईगा मैंने शब करना दियोसमें तो जो आrhा है ज्यादा आ रहा है उमित की पढ़िये मैं सिने स्टापिस इसे सो बिल्कूल कोई परह Parris एक्जां में बहुए लोग जाएत हैं जो कमछीदोता अत्मान पढ़ते हैं कम चीजों को लिमिटेट चीजों को ज्याद आप पढ़िए अच्छे से आपकी रहक आएगी को डॉल नहीं आएगी से मैंने भी आई किया हुए मैंने बहुत साथ चीजों को बहुत आप पढ़ा है और आप सेलेक्शन हो जाता है तो कम प्रिक वाथ क्लासिटियशन करता हूं है दो हिर नियुकर प्रिक है इसके पाईए धिल barbecue का अधिenne में तोструल कढ़ा से प्रफेक्षंटिंद्र और पर्परिक्षेंद्र ли यॉक्स को क्वरेय pessim में इसको नहीँ buyingर को वह ब्रक्राइब करते हैं और टेविल मोल्ड करते हैं इसको ब्रिक को अकार जो मैंने मिल्टी विडलती है उसको मैं अकार टेविल को उमर देना हो को वह रहा सा फर्स्स क्लास आजाता है इसको जब मैं गिराओंगा इको में गाइट से तो यह ब्रेक नहीं होना चाहिए आज सकी क्रेशिगिस्टेंट ऊपर वोँ तस से जादा होगी चहिए इसको दोस्तलों यूज़िय्स का करतें बाहर कीडिवारों पे जैसे आप यहां देखे यूजाकी आपकी बाहर की डिवार आजरे शु कर लेंकरी बिना किसी ट्लास्टर के चोकि पर्फेक्ट्ठ्टन इनका जो corners है, edges are all kind sharp हैं, तो इसको उनों सीरे सीरे थ्लोर पर यूज कर सकने हैं, okay? Yes, my dear friends. Okay, my dear friends, okay. तो, अब मैं बताऊंगा आपको second class, तो second class इसे पुझा बेकार होगे हैं, ठीके? Second class, देखिए, first class आपका table में mold हुआ था, लेकिन बंटो में गरम हुआ था. Second class, अब आपका table से नहां उतर क्या आपका ground के, आपका ground में mold करना हैं, okay? जला उसको अब भटो में रहे हैं, okay? तो अच्छा तो रहे गई, सब कुस सही है, सब कुस सही है, एक्दम ऐसे ही है, लेकिन इसमें फुड़ा सा अनीगन ने सा जाती है, फुड़ा सा बेकार हो जाता है, इसमें sound का भुछ परक नहीं पड़ेगा, sound जो आपका रही है, कि क्रश्इंग यहाप भी आएगी, क्रशिंग इसमें 10 से साथ आगई है, और वॉटेगा अब ज्यादा हो जाएंगा, पानी ज्यादा एज़व करएंगा, तो वेकार हो जाएगा, तो पहले बीस प्रशंच अब टोर आप तर आप लेकार उज़व करा था लिए है, इसमे डारेक्टली बाहर इसमाल लहीं करेंगे इसको अंदर है या उसके ओपर प्लास्टर कर देगी ताकि इसफोस्टी कोई है इनकी शक्ति कम है इनकी स्टेंड तो प्राइसन हो गहीं दौर कम हो जाएगी अब मेरी स्टेंड क्या हो गई सर्फांज हो गई वाटर दोप्षिन से भी जादा हो गया 25 के आसपथ चला गया अब मेरी सांट कैसे आरी ना आने पर डल सांट आरी है इस यह इतो बहुत बेकार देख रही है यह इस मेरी बहुत बेकार है इसमें क्या है इसकी शेप तो बहुत इर्रेगुलर है बहुत इस्टॉर्टेट एज अब बहुत बेकार है इसमें यह इसे जैसे आप 1st class से 3rd class की और आएगे वैसे वैसे आपका कलर ब्लैक होने लगेगा, ब्लैकिश होने लगेगा, समझ रहे हैं? तो आप यहाँ देख सकते हैं, क्रशिंग इसकी कम होगी है दो एक मेरा क्लास बेगे तो यहाँ होता है, जयसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे अध्यी, सप् से पर गोला oh सब्स से काला होने बढ़ेगा, मेरी इृत्त बलैकने स्पड़ेगी और जो और यहांधी स्पान क्का क्या हो गिए कम है अब मेरी brick earth के अंदर क्या होता है देखिए दोस्तों, जो मेरी wheat, wheat, wheat है, उसको मैं जिस मिट्टी से बनाता हूँ sir, उसको मैं जिस मिट्टी से मनाता हूँ sir, मिट्टी के अंदर silika, alumna, lime, oxide of iron, magnesium, alkali, co2, CO2, CO3, यह सब कुस होता है, लेकि main silika alumna, lime, main silika alumna, lime, trick दोस्तों आपन क्योंकि Salim, S मेरा silika, A मतब alumna, L मतब lime, I मतब iron oxide, M मतब magnesium, फढ़ा है दोस्तों आपने, Salim मेरी trick है, Salim मेरा brick earth के composition देगा, brick earth मतब मिट्टी, जिसके मैं यह बनाने जारा हूँ, तो अच्छी मिट्टी कौन सी होगी, इसके अच्छी मिट्टी कौन सी होगी, जिसके अंदर sil देखें, यह जो आप देखें, lime से लेकर यहाँ पानी तक यह सारे जादर नहीं है, यह सारे जादर नहीं है, यह सब मिला जूला के, यह सब लोग मिला जूला के 20% से कम होने चाहिए, और ज्यादा तर मेरा कौन होने चाहिए, आप यह माने चलिए, लगबद 60% इसमें इसका function क्या है, यह मुझे बताई है, देखें, alkalis तो undesired है, यह inflorescence करेंगी, यह सब नीचे ली चीज़ें undesired है, ऊपर के 3-4 function है, silica, aluminum, बहुत अदर नहीं है, चलिए, okay, okay, my dear friend, yes, foundation है यह को दोता है, मेरा ज्रामा परिक, आपको पता ही है, चलिए, silica देखें, बच्चों से बचाता है, stress देता है, अच्छे से, ठीक है, shrinkage से बचाता है, जो आप heat को बच्चे में जला रहे होंगे, तो उसके सिकूर नहीं होगा, sir, मेरे जो silica होती है, वो heat को जले है, बहुत सक्षम है, heat को अच्छे से resist कर सकती है, तो shape नहीं भीगड़ेगा, समझ रहे हैं, और बाल्यू जैसी होती है, लेकिए बाल्यू के जो particles होते हैं, आपस में चिपकते नहीं, उनके बीचे कोई cohesion नहीं होता है, आपने देखे हैं, आपस मेल लग होते हैं, ठीक हैं, उनके बीचे कोई stickiness नहीं है, कोई cohesion नहीं है, तो अगर यह जादा हो जाएगे, दोस्तों, मेरी जो मिट्टी है, मिट्टी के बीच में cohesion खता हो जाएगा, और मिट्टी बिखा जाएगी, लेकिन मुझे तो मिट्टी चेहें चिप-चिपी, मुझे चेहें मिट्टी जो पास-पास है, जो अच्छे से बंदर मना सके, ओके हैं, ओके हैं, बेरी गुड, यस, तो आग आगर दोफसों, याद रखियें, जब alubina होता है, alubina की मात्रा मेरे अगर clay में ज्यादा है, Yes clay यूज़ करते हैं, black cotton so I use कर सकते हैं, इल्गुल सहीँ बात है, अगर अलubina की मात्रा ज्यादा है, देखें, दो प्रागार की clay होता है, एक में होता है clay, एक होता है high alubina clay, ए तो जिसका alumina की मात्रा जब जादा होगी तो इसका melting point दोसको क्या होगा जादा होगा और अगर मेरा alumina की मात्रा कम होगी तो melting point कम होगा समझ रहे हैं समझ रहे हैं तो इसको बिल्कुल सही बात है चलिए तो आप यहां पर सब्गिए कि alumina का function क्या है दोसको प्लासिस्टी प्रवाइट करना और आकार देना ठीक है लेकिन अगर यह जादा हो जाए तो शेव बिगर सकता है ठीक है आप जो उसको सुखाने जाए जाए इंचेट को बट्टे में तो आपका शेव बगर सकता है इसके अगर जादा मत करिए फिर मैं बात करतों लाइन के यह कुपोजिशन 10% से काणो चीए जो यह जो इसको बताता है लाइन को सबसे मीन पॉंकोनेंट है यह फ्लक्स करता है यह सबको आपा से फ्यूज करता है अब तुमसे का पूशर है तुमने बोला सब आप ज्यादे कर जादा होगा तो अगर मिल्टिग मट जादा होगा त सब को दोस्तों का ओप संब करता हूँ लाई के समस्तों में एक उच्छा जाता है लेकिन दोस्तों धिशास पांड़ जो जाएगा लाई उच्छाथ कम करता ह्या है नियुक्त अछिए से गणि और युश करते हैं सब्सक्राइब इसक्राइब लगर नगरें अगरें एक दिए मत्राइब अभ बाद करतें आगें और यही पीन से मेरे यही पीम आद अपने बढ़ है अब इसे अग्नेशा रहा भाएगा और सैक जिए न अदर यहीं पहार दाएगी तर आप या अच्छी बात है स्दों चाहिए। मेड़न मंचलिक म्याइप गया साउ haiti अफंग देता है। जाए पर अइस सौना होना हर चाहिए। हरड़नेस स्क्राच करें। तो मेरी फिंगर नेल है, उभु हो तूट जाए। लेकिन ब्रिक। तो आदो बरिक आ लो फ़र गई विस इंब आ पड़ गया तो इस चीज का हाड किस बात का हर अगर हारी हार्डनेस का मतलब उस पे इंप्रेसंद ना पड़ें नगों से खरोष्मे इंपरें पड़ें साउंडेस दोस्तों क्या है साउंडेस जब आप एड को रड़ा रहे हैं मेटालिक लिंगिंग साउंड आ रहे हैं को अगर अगर अच्छी रिट है तो उसका जो बाटर ऑच्छन है 20 घंडे में 20 परसेंट से कम होगा दोस्तों इस बहुत इंपॉर्डेट पॉइंट है यह ए को इन सबसे त्री उनी चाहिए त्यंग किπο应 मिट्टी प्रिपेर करते हैं, मिट्टी पहले तैयार करते हैं, फिर उसको आकार देते हैं, फिर अपनी इट को सुठाते हैं, और फिर भट्टे में गरम करते हैं, और हमारी इट बन जाती है, तो देखें, पहले पहले मिट्टी तैयार करते हैं, कैसे करते हैं, पहले हमारी ज ताकि जो भी गंदगी है, पेबल से वह सब भड़ जाए उसके आदो दोस्कों उसको मौसम के लिए चोड़ देते हैं, मौसम में खोड़ देते हैं, बैदरी मोजाती है, अच्छे से खिए हैं, ताकि जो मेरा ख्ले है, जो अंदर पड़ा दबाद दिमें उसके, वो समय कि ऊशते हैं, य। अच्छे से कएो प्रण। य। जाएं गएं, सोफने मेलोम will be face more, य। देम एप जाएँ, और को दिमें रहे, आउब हॉस्कों कशी रेख साट काको भी नुन कि मिला रह रान दी है कि श्वा। तो आप दोस्तों क्या करेंगे उसकी टेंपरिंगे अब आप उसमें पानी डालेंगे बहुत आपकी इस जो मिट्टी है तयार हो गई अब उसमें पानी मिलाएंगे ऐसे गोला करती है और इसमें पानी बढ़ती है अब अब आपका वर्ग करेंगे इसको मिलाएंगे अब देखेंगे यहां तो मैंदोली करते हैं पानी डालं यहां पर देखें लेवा अपने पैर से यहां पर वर्ग कर रहा है इसको मिक्स कर रहा है इसको मिक्स कर रहा है तो जब मैं पानी को मिक्स करों अंडर प्रेशर आज़ायगे तो क्या हो जाएगा तो उसको मां दोल। आट एंटर से इंटर करते हैं और दूसरी और से यहां से आपकि बड़ी यहां से गुथी होई कले, मिट्टी आपकी बाहर निकलके आ जाती है इसको मैं मोलता हुद कले बाहर निकलके का इता है आ मीड़ी प्लास्टिक क्ले, यह घुखे बढें बढ sovereign findings ofётся what the अब देखो हाथ से सब्सक्राइब देखो यह तो मशीन से दे सकता हो आप अच्छा आए गए और हैंड से जो मॉड्लिंग करूंगा वो तो पूड़ी बेकार होगी इस्टिक है एंप बिल्कोल सही, आप देखो ground पे उड्लिडिंग कर सकता हैं या तेबल पे कर सकता हैं तो उनकी मैं molding, उनको मैं akar machine से दूगा, लेकिन मेरी, क्या नाम है, soft clear है, जो मैं akar दूगा hand molding से, ठीक है, यह जो भाई साब यहाँ बैठे है, जो आप दूँद देख रहे हो, यह देखना है, तो यह मिट्टी को इसमें भरेंगे, ठीक है, यह साचा है, mold है, इसमें भरेंग इसमें अच्छी है, एक बात और सम्झें, यह दो मोल्ड दिखाए दे रहा है, यह wooden mold है, इसका size थोड़ा से ज़्यादा होता, क्यों, क्यों कि दो बेटा है, जब तुम यहाँ पे ear to रख रहे हो, जब तुम यहाँ पे ear to रख रहे हो, okay, ear to जब तुम रख रहे हो, तो ear to 8% ज़्यादा होता है, उस wooden mold का size 8% ज़्यादा होता है, as temperature final mold, क्योंकि मोल्डिं के बात, उसको मैं करता हूँ, जब मैं drying करूँगा, बर्निंग करूँगा, तो मेरी, यह जो ear to here मजबूर बना रहा है, वो थोड़ा सूप के छोटी हो जाएगी, उसका size थोड़ा कम हो अगर मैं उसको directly जला दिया दोस्तों, तो बहुत सरे crack पढ़ जाएंगे, बिक्कति आ जाएंगी, इसके मैं उसको पहले ट्राइंग करूँगा, देको ट्राइंग दो कर सकते हैं, आर्टिंच ज़्यादा हो, आदेको इंडिया में आर्टिंच ज़्यादा होता है, ज़्य ज़िसा, बिक्तौन ममें ज़्यादा होता है, çıkart में अटे को सब्सक्राइब गो सब्सक्रा थे, हैं दो तिन दिन के अंदर दोनों, कभलो जाते हैं और अच्छा शाबF नग T. söyl. भ Herrn Keelich. अपर रुसको फ्रम उन ने टरुन करते हैं, क्रूसको तो बेच के एंड्या जगें उनी चाहिए कितनी कम से कम वन एमेम ठीक है याद रखना है कि जो से मौश्य कंटेंट पहले 20-30% होता था वह मौश्य कंटेंट अब कम होते हैं तो अपनी जो पहले सौटी जो ब्राउन प्राउन प्राउन दिख रही है अगर आप उसको लाल रंका देखना चाहते हैं तो आप क्या करिए उसको जला दीजे या तो क्लैम में और किल मेरा जो भढते है मेरे वह बढ़िया तरीक है यह लगनतरेह थो प्रमेश्चStart अर्यू drift &arch Land यह प्लमेकर अब कर दब्राउन बीक्त को क्यो गते थो आपने इट रखता जला तिर निकाल को प्रेश में क्या चाहरा रेट प्रेश का पुल कर देख कोच और दो यह जील को धर रहा है। और यहां फ्यूल को जला देके और एक दो मेरे तक आपकी इड़ जलती रहेंगी ठीक है और जो फूल थिखनेस देखनें आप फ्यूल की थिखनेस वह आपकी सब्सक्रस सेंटीमेटर है और यस वेरिगोड तो आपकी क्लैम्स क्या करेंगी इड़ को अच्छे जला देंगी और यह दो मेरे तक आपकी जलती रहेंगी लेकिन नॉन इविफमेटर है कहीं ज्यादा जल जाता है इसके यह अच्छा मेतड नहीं है लेकिन बहुत कॉमन एंडियम होता है इसके कम से कम तीज चले जाएं प्रिके निकल आती है एक सीजन में ठीक है चलिए फिर आप मेरे इसके में एक सकसी के नालेज है और आती है लेकिन इसरे स्कूलाद कम है शकर शेत शेप केजिए जर्म रहेंगी ड़्यक्ष्ट, बहुर और जताने के अदशत्य मेरे एक तो सारी भड़े ड़्यत पकन है थीक है तो नीचे मेरे अखर बढ़ पखनी हाई हो जाएगी के ओपर मैरा अदर बगनी को जाएगी लेकिन इसमें भी 9 इनिफॉर्म clicked yopen फाने क्या है है इसके बैतर तॉर कि kut और यहां क्जों समल के बैतर तान जाएगल तो आप यहां समझी की बहस्या необход कहां थे तर को होठे भाट या मेरा दाओं प्रॉट क्यों पां गर्मीलरा प्रॉट की यहां पूर्स भामी उनिक कभी इस ये सह दाउंडॉड सोध है वह अलिखन旗 मेरा कुरा अंग जाता है और पिर जगे जहाती जगे नीचे रहें ये साथ बहुत है और पैं से नाड़ूड ded तो मैं डाईरॉव्ड़ किन इस उप्ड़ॉड उंग उप्ड़ा यह आथा फार्शली बान लोंड दिyon इसमें क्या होता है आप देखें इर से लिट को लोड करके यह इन तेर गंदन जाती है और यह प्रति me अग्राइम के दूसरी बेलटे यहें है तो चीज़ा कि धने की सब्सक्रेंद 10 une कंष्यास कर दूल करा हों यहां पर पर प्री तूल करुश्य कर से यहांपर पर । याद कैसे गाती ही यहांपर पर प्री हीटीं पिर मेरी बर्निग के भाद अच्छे काथ पर यहांवरे चलता है। यहांपर क्री अथ ह readiness है क्धा के हुए इंडिया में काफे पॉप्लर रिस्ती है कि इनिशल बहुछ किसी कम होती है तो इससी को भटता खोलना दूप से पहले वोल्ड ट्रेंच के लिए कोली तो कि यह मेरी नहीं पूल्ड ट्रेंच के लिए इसमें उपर जगे होती है जैसे माली यहां पर पूरा हीटे सजा दिया है यह पर से फ्यूल डाग दिया अंदर फुरा धुवाँ दुवाँ का वह दुवाँ यहां यहां पर आके इधर से यहां चिम्नी से बहार निटा जाएगा यहां पर अपका बढ़िया से बिटा चलता रहता है यह यह तेमरी रूफ होती है बढ़ते जला जला लेकर दो भूट इसको हटा देंगे तो बस और चिम्नी जो होती है यहां मोवेबल होती है चिम्नी को आप मूव करते हैं कि किसी भी चेंबर में आप पर निकर से आप च प्रॉसस चलता रहता है उसी प्रेकार से लेकिन इसकी इनिशल कॉस्ट ज्यादा होती है यहां से बड़े अमॉंट अप इडालते है गुड पार्टी ब्रिक मिलती है देखे दो पंड या तक लीजे जो अच्छी ब्रिक मेरी गुड पार्टी वो मिलती मुझे होफ मैं से सब्रिक मुझे आप इंसे इनिशल कॉस्ट ज़र है करना है दो तो बस और यह कुछ नहीं करना है आप क्या करना हैं चेंबर प्यूल डालिएे उर अफनी चैने इड को से फटा तो 50 अच्छी कॉंटी की शाधे कि भी और ठेक works 2,5 में हीटिं Nh Glass पहले प्री हीटिंग, फिर असली वर्मिंग, और उसको हलका थंडा करके हम लोग बहाँ निकालने के टिक है, सिंपल सी वाद है, और कई सारे डोर हो गए, यह आपके में डोर हो गए, यह आपके में डोर हो गए, सारे डोर है, बारा डोर हो गए यह आपके कम्मुनिकेशन ड आपने 20 रिटों को एक साथ रख जाते हैं, तो यह मेरा तो यह 2 रिट, 3 रिट, लाइन से 20 रिट रख जाते हैं, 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 लाइन से 20 रिट रख जात जब एक मेरा नप्वे में हैं, जब width and height में नप्वे में हैं, तो बताओ, 20th कितने जएक अचारस हो, 20th कितने जएक अचारस हो, ठेक हैं, आप कोड में तॉल ने लिगाई है, कोड में बोला है, यह जो पारे 20th कि length है, या width है, 20 years, height width length, plus minus 80 mm, plus minus 40 mm, plus minus 40 mm, तो कोई रिकत नहीं है, इसका उतलब length लगवत सही है, इसे मैं बोलता हूं, dimension and dash, एक-एक एक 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 आपता हूं, very good, very good, 3800 mm, यह मैंने कोड से फिकर उठाई है, तो इतना टॉलेंस चलती है, प्लस मैंने चलता रहता है, आप में बात पर हूं, compressive strength test की, तो बहुत simple है कुछ नहीं करना है, यह देखो तुमारा इर्ट रहा है, यह इर्ट रहा है, इसके उपर तुम्हें क्या करा, यहां पर ऐसे यह लगा दी क्या नहीं है, कारबोर्ड, देखो, पहले क्या करते हैं, जो तुम्हारा प्रिक होता है, उसका जो फ्रॉग है, प्रॉग में मसाला भर्दो और उसको क्योरिंग कर दो 24 घंटे, मसाला भर्दो 1-3 वाला मोर्टार और गणी बैग में उसकी 24 घंटे क्योरिंग कर दो ठीक है, फिर तुम क्या करो कि एट को तीन दिने पाने भुगो दो और फिर क्या करो यहां पे लाके लोड लगाओ लोड लगा दिया और फिर जब तुमारी जब प्रिक तूट जाएगा यहां पे रीडिंग को मिल जाएगी तो तुम बोलो कि यह हो गया मेरा पहले से शामव भी Compass 계य रखेंशन पीयर पीट के लट खाय चाहले अगल priv cri का ज़्टर अगला आता है पिर मेना कंपरसीी क्तैन कर था और आपारह। है मेरी जब मेरी जब मेरी उआ अपिनल मेरी a ट्रैम 8 को अब दूसको क्यां जब व अद्रेश जो एसे के फुटने फानी परुटने मेरी तो किपनी पानी हो a to do अगर अच्छी रिट है तो मैं बोलूगा कि मेरा बॉर्ट जादा नहीं होना चीट है चौविस गंटेंगे अगर बात पर अगर मालगो तुमारा जो एडिया है तुमारा जो एडिया सिर्फ दस से कम परसेंट कवर वो तुमारा जो एडिया है उस पूड़ी एरिया का 10% से भी कम एरिया दा कवर वो वाइट ना तो मैं गोलोगा स्लाइट अगर मालों कि 10 चे 50 परसेंट चवर हो लेकिन पॉडर ज्याद ना बने है लेकिन जो ज़यप पैसितमार फैसे जड़ा प्रॉड़िंग ना Saying नाय庭 about DANIELS Lake डिकाव हैं डिख मेर, από मेरी दिख भाध के हैंAU लेकिन दिख्रम नेस अब माण तुमारा अब माणलो कह्यार आप माणलो कि तुमारा अधिच गया कि 50% हो गया डिपॉजेट लेकिन पोडरींग भी है। अब तुमशंच पर संथ तक अब पूद्री के साहत तो मैं बोलुगा है भी। दूपर से क्या हो रहा है ठीच हो रही है पूर्ण हो रही है już इसंतर रख्या परदा हिस्ट करतेए उसके किते हैं 7 कि यहां 10 से 50 होगां proceed 10 प्रेंड प्रेंडी उसमें 10 से 50 है इसने 50 से ज्यादा इसे 50, अरे से यह 0%, यह 10% से कंब, यह 0 के लिए हो गया, नहीं तुर्णा पर्काई है, फेवी में और सिर्यसर पर्काई है, फेवी में क्या होगा? तो तुमसे कोजे है तो तुमसे तो बता तो कि पचास परसंद ज्यादा तो पुमारे एडिया वाइट वाइट पैसी से कवर होगी लेकिन अभी नहीं नहीं हो रही है यहां लिखा हुआ है यहां लाल जो तुमसे तुमसे अःख़र note में यर्ष के सबसा球 yolते हैं यहां सिर्जाव अछ गर्शनकर में पर जावारे ऑसा lagi की क्रूति मुष्ट की पहुंमारे उदर पार्पार्ष के सबसा शेसे का इसी सब्सों अधिक नहीं प्रते हुआख़ अधिया कंपेसे तुमसे अगर अंदर बंडिंग अगर होगी तो मेरे फोर्स बहुते हैं अच्छे बंद नहीं हो पाएंगे और बंडिंग यहां होगा ज्यादा काली हो जाएगी शेप बिगड़ जाएगा थीग है अगर अगर को बंडिंगरिंग नहीं होगा इसे बिए वल्क इन दो ब्लेक जाएगा इन दो अगर्प ड्रॉने दोस्तों कोंड़ेंग श्रॉनेश श्रण श्रॉनेंग धरी जाएगा पनिवक्न दोस्तों क्या हो जाएग झारम धर्वी ए बुचाइगा function दोसी वनाइगा से लिखें इतके लिखें हो तो औवसी क्रैकिगी हो ओगी थीखें आजएगी थीखें के फिर स्पॉट जब मेरा श्पाइट आज़ाय तो काले शबंद बिखाई दे नहीं काले खर बिखाई दे येस, ब्लिश्टर सब ट्रैपिंग ओपेर कें येसे मेरे इट को ब्लिश्टर आ गया. येस, वेरी गुड. लेटी गुड्ड लेमिनेशन कें शर्च अब माले जिए कि एर ट्रैप पोईट इतने बड़े हो गये हैं यहां से मैरे एछ स्लाइस पुरी बहार आ गई बहारी होती है इस परकार की दिखाई जेती है उनको कहा है यूज करते हैं बहारी जगाओ परें क्योंकि यूज कि एवी डुटी प्रिस्की जो गईरी स्टेंट है वो वो 440-5cm शपर्यटिक है 400 से भी जाधा है स्टेंट हैं इंको है यूज करें थे यूज के हैं घ्यूज करते हैं कि यूज करते हैं इस थे खाय कि परपुरिटिशंत होती है यह जिन के अदर अधर परपुरेशंट हो थे हैं दो सब्सक्रियों क्या होगा हर फार्टिशन के वल्म वालो पिक्स में एर होती है तो ओविसकी भीटों को ट्रांस्वेट नहीं करेगी तो अब जाएकिए अधर पेरी होती है फायर क्लिफेक्स अंदर में अलम्ना औ शिलकी मात्रा बढ़ा लता हूं चारसो का मतलब चालीज तो यहां रहा रहाता है चारसो केजिए पर सेंटिवेट्वेट्स कर दिया है इनकी हीटेलिंग संता बहु जाए होगी हीट रेजिस्टेंट होगे है और इसमें लाइम के मात्रा में कम करता हूं कुकिdayि मेरा क कम हो जाता तो टो टो मेरी हीट को ना जिल मंको बढ़ा दो और यह तिन प्रकार के होते है अंसीध बैसि़ और वह तो है बढ़ति है यह यह प्रकार के ईकिकिंद प्रकार के रिखिका e- integrated हमें कि तो मैं प्रकार यह उत यह थी कि ज tätä होधिनpping तो है और भीज मीण रिखे भीया है. और लाइन दो वाइंटिंग रिजेट होते हैं , और फिर मेरा स्रेंड होती है , सेंड यह अप उस्रेंगिश कम करना है , रिड़ना में और अबर्ल आमा ओवर्व कॉस्त करना होते है , तो जब मैं लाइम यूज करना हूँ सीवेंट से साथ तो मैं उससे होता हूँ केश मोटर रिशयो होता है 1-2, 1-2, 6 का उपके बढ़िया आप देखिए जो टाइप आप आप याद कर लिजेगा यह पूरा याद कर लिजेगा कि पॉइंटिंग में सीवेंट सेंकर रिशयो क नहीं अजिती है चुछ इसे इसे मसालों के दिंके तरब भादिया अजिता बेदे बेडिया में यूसे होता है तो फैर्विया यह जो आप देखा दां लिए जो एक्सरे नामें बेडी लेता है ऐसे रिट एकसरे आप धो इस अगिए अबच्छा निया करता हो सुआख से मसाली आप्लाई कन्यक्त को और खंपर्सितन सबस्कर्षा साðथ है और मोटस्ड़शन से 40 glaze अज सबस्क शाथ है गांक Great सबस्क्राइब करने है टें गांतर पारम झीआङटिए एयगeten offers 11 appropriate सब्लिए जल्ए अब है चेसे बिंट्युक्त में संप्टक्राइज में स्विद्ध सब्सक्राइज को इस THEY exec土 है göstete हुआ पीठी को चेंगे समाज्रा को बृट्वा कसे सब्सक्राइज में जमत्या और पूरी दिवार गण नहीं है और ससके हैं काम देखक are यह आपकी ब्रीट में सेंडी बनी हुई है यह जो भीश में आपका आपका मसाला है चलिए अब आप सारे तब समगते हैं देखिए यह जो लॉंग फेस होता है वेटर यह जो लॉंग फेस देख रहे हैं इसको मैं बोलता हूँ स्टेचर अब देखिए ओवरलेटर बढ़ते हैं 50% फूरी ओवरलेटर इस तरह से ओवरलेटर वोगी होगी है ओके वाडियर फेंट्स ग्राउटिंग डिफरेंट ओपी है आपके ग्रितियां पड़िए और आपने इसमें इंजेक्ट कर दिया इसके अंदर आपने बीच में मसाला इंजेक्शन कर दिया ताकि पूरी जो ग्रिति के बीच वोईट वो सब भुट गए का इंजेक्शन जैसे आपके बीच के प्वुट वोईट से ज्यूट अन्युक्त, सब ये एक लयन आएंगे नियुक्त तर अब एके लाइंगे तो इनी इमेजवी लाइंगे उने इमेजवी लाइंगे को जिस्में ऑल्टरनेट कोर्श Bor 59 जाएंगे कि एे ऐगे लाइंगे इमेजवी लाइंगे आअअअवर्ट को यदि की जा जाना फिक टीक हैं उसे मिलता के लिज outfit इन जो आपने ब्रिंस और उसे यहको, जापन तो इसको आपने और प्रिंद ऐलारा को बेड़ें। आपने ब्रिंस दीजिए दीक अपयरा कर दिया, qrinka अफ़ आपने अभावनिज को अभी मालतल दी भी है कि धुर को टौत हो कि यह इस बोलता हूं को अगा की का कुरह मिरा ऑट फैसे लहdown मोई का को बनख कुरह ी है अइस लेकिन से अंडरे ले अपन दें यूदक कुरह हूं स्कूंतिए इस लेदा से टीम कैम क्उक्णिन अरे यह लेंग्ज है ना यह लेंग्ज है लेंग्ड करें यह लेंग्ड करीए इस ने तो अगर आपने बीट करेंगे टो एक हुट व कुण करेंगे हैं। विट के एक्रॉस सा आपके कुठ किया तो मेरा बैड अगर आपने विटा ही तराफ बैड ही विट से हाफ पता प्लार के तो मेरा ग्लोसर penalty प्लो दो हाज बिखके लूँँं हेद्ध दिद्ध के लूँँ गें। को फोला मैश्था सी आइडर दिखना है को इस तरह के बॉलता हूं कि कुछ तरह के बॉलता है। वो दिवार की चोड़ाई कितनी आएगी? एक इंस चोड़ाई है ना, जो 20 cm, ये लेको 20 cm मतले हैं फसाल एक साथ, लेको एक चीज संजो बहले, 10 cm मतलब हाफ ब्रिक थिक, हाफ ब्रिक थिक, ठीक है, 20 cm दोस्तो, ब्रिक थिक, अब क्योंकि यहाँ पर तुमने हेडर यूस किय तो ये जो अंदर की चोड़ाई आएगी, वो 20 cm मतलब हाईगी, तो ये जो ब्रिक थिक वो लूँ है, तो ये जो ब्रिक थिक हो लूँ है, और कोने में यहाँ पर बैट लगा है, कोने में 3-4 बैट लगा है, ताकि क्या आप अल्टरनेट एक से सामने आ साथे, अगर कुम ये अगर 40 cm के आप सबसें तुम अभर हो लूँ हाँ, तो ये जो ब्रिक है, तो ब्रिक तिक तो बताओ कितनी थिकने सो गई, कितनी थिकने सो गई, हाफ रिक तो गए, इसमें मैं क्या करता हूँ, कोने में पर देखो क्या किया है, मैंने हाफ बैट यूज़ किया है, हाफ पिल्ड पिल्ट प्रोभ इस पर पिल्ट करने से तुम्हारा ओवर्लैपिंग हो जाती ओवर्लैपिंग उपलाइबिक अच्छे सब्सक्राइब और आप प्रणाए इसको ने रखा होता तो मेरा बॉंड ब्रेक नहीं होता तै मेरा overlaping नहीं होती अब देखो English bond होता क्या है English bond में सर लेज़ा एक porce 1 वाला, 3 वाला, 5 वाला, 7 वाला एक जैसे है और 2 वाला, 4 वाला, 6 वाला यह सारे एक जैसे है यह सारे सर लेजर roger हो गये यह सारे आपके strac heard strac header ranger लेज़ा हो गये एक porce strac har क्होंने में क्या रगता हूं क्या है क्वोइं क्में क्लोजर को देखो एकमें पूरा हैड़र और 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 में पूरा स्टेचर इसे हैं इसमें इसे 3Con कंदर एक ही कोड़ में मेरा क्या है एंडर है स्टेचर है फिर ही कोड़ में है अगले कोड में यह सब्सक्राइब इस पुर्णी तो दोस्तों घ्यास देखते हैं, यह गोड़ा है डवल फ्लेमिश, यह गोड़ा है सिंगल फ्लेमिश गोड़ा होता है, जब तुम सामने से देखते हो, तो तुम्हें फ्लेमिश जैसे देखाया जाता है सिंग्ल व्य मैंश का मतल्स चल तुम साद हम देखा उपर से, लेकिन पीछी हम देखता है स्टेचर स्टेच़ धर हेको फेल चेक्स लिए और अगे से ऍका है नेively बिड़ा मतल्स अगे से देखा तो फ्लेमिश देखा टम के क कह anthropology हो। तो मैंने English दिखा इस तरह के bond को मैं बोज दाओं single-flemish wand लेकिन double-flemish क्या होता है चाहे तुम आगे से देखो चाहे तुम पीछी देखो चाहे तुम पेसिंग से देखो चाहे तुम बैकिंग से देखो से देखो तभी तुमी अजीख भी दुमा quy देखे का है और देखो ने देखो यहाँ पर, आरे, हेडर,इस्टेचर,एडर,इस्टेचर,थिक मैं तो दोनों साइध से तुम साइध से तो से देखा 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 दे खे में में double-flemish pineapple की दिखा भी देखा वोता हूं तिया संदर कोड़ी जादा है अपटी आती है। मों कॉम्पेट होता है। और यह कुड़ा होता है इसमें प्लेमिश हो जादा है। ब्रिक आपका सहाओ को गया ब्रिक आप समय लिए अच्छे सारां बैंने आपका ब्रिक कवर करवा दिया है। अब दोस्कों बढ़ते हैं Timber के ओर, आज वो बेटा दोस्कों आप चलते हैं Timber के ओर, बताओ सारे trips and trips कवर होगे, सारे testing होगे, सारे defects होगे, सब कवर होगे इंपरिक में, बताओ कोई प्रॉब्लम होगे, कोई प्रॉब्लम नहीं से, अब मेरा आ रहा है से Timber, अब आ रहा ह Timber में आज को classification पढ़ेंगे, structure देखेंगे, properties क्या होगे, को समय में, difference important है, preservation कैसे, fire, seasoning सब पढ़ना है, चले शुरू करते हैं, important इसमें क्या है, सबसे अजरूबी क्या है, इससे question आते हैं, इससे classification सोड़े question आते हैं, seasoning से question आते हैं, चले पढ़ में सुरू करते हैं, तो मेरा इसका भजन कवे, strength ज्यादा है, इसकी बहुत खास बात है, तो इसके timber को में इसमार करते हैं, आप timber को carry कर सकते हैं, लेकिन concrete को carry करने हैं, बहुत तिक्कत होगी है, तिमबर हलका है, और strength उससे बहुत ज्यादा है, लेकिन problem क्या है दोसको, ये uniform नहीं है, ये uniform नहीं है, moisture changes बहुत जादा होगे, moisture changes बहुत जादा होगे, इसमें decay होगा, सड़ने लगडी मेरी, ये सब कुछ प्रॉबलम है, आप देखे दोसमों, ट्रीस मेरी दो प्रकार की होती है, एक तो exogenous और दूसर मेरा endogenous, टीक है, exogenous टीक है, एक तो exogenous टीक है, जो बहुत जादा है, जो दोस्तों यहाँ पर आपकी, तो ये जो मेरी endogenous टीक है, invert, grow, invert, grow, invert, और ये मेरा एक ग्रो करती है, grow, outward, endogenous टीक है, दोस्तों, endogenous टीक है, अपकी जो है, अंडर के दर ग्रो करती है, और limited applications रहती है, इंजिनिंग में इतना इसमाल नहीं होती है, limited engineering applications चीक है, लेकिन जो मेरी ex अच् scrambled, अश्माट सब्सक्राइब करते होती है, उसमें दो प्रकारती होती है, एक होती ही फिर धी सॉंद्ड-Word, पॉणिफर कषप्लांट, और ह tätä रहट बहर द benefici है, आपने पड़ा भी हो, उनकी लीख Fest स्ब्रेदर करते है, तो से परकारती होती हो, देखिए आमने कृश वो निडल शेप की हैं और इसमें बेर पतिया होती है टेसी दोल बहुन चोरी होती है ब्रॉड शेप होती है थी कहें ब्रॉड शेपल लीज होती होके ओपे निए यह सोपे बाइडे अलगा नहीं है अज़िए तो फास्ट ग्रोफ फास्ट होगी है ना पेट हलका, डेंसिटी कम, उसको काटना पीटना, कनवर्ट करना असान, उसके अंदर बोन की मातरा ज्यादा, उसके अंदर रेजिनेस मेटियल ज्यादा होता है, उसके जो एनुल लिंक से अलग अलग दिखाई देती हैं, और इसके चेल, पर्द, योदार, कैल, पाइन, यह सब जैसके एक्जांबल हैं, और यहीं अगर मैं बात करो, यहीं मैं अगर बात करता हूँ, अपनी ब्रॉट हार्ट बुड़दी, तो वह उतनी है, ब्रॉट शेपक्नियों वाली, डेजिदुस्ट्री, इनके साथ सब कुछ ज्या होता है, इनकी भारी है, हेवी है, ठीक है, कलर डार्ट है, और इनकी अनुलिक दिखाई देती नहीं है, टीक साल और शीशम आपकी सबसे तगली लगड़ी है, सबसे बहत्वीन लगड़ी है, जिससे आप लोग पनीचर्स बनाते हैं, गुड क्वालिटी पनीचर आप अब जो आपका फेड होता है, ऊपर आले पार्ट को अब बोलते हैं क्राउन, इसको अब बोलते हैं तना मतर स्टेम और इसको बोलते हैं रूस, अब अगर स्टेम का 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 उसके बार्थ जो मेरा गोल्ड बड़ा होता है यहाँ इसको मैं कहम बलता हो जो केम्बियंब क्या बहुते हैं य क्या दुस्कों यह देखोगो यह देखाऊ है यह मेरा जैंटérie यह क्या है केम्बियंब लेर ar unreli Yes, very good और जो मेरा बाहर यहाँ पर आउटर कवरी है यह है मेरी बार्ख यह क्या है दोस्तों बार्ख है यह क्या है मेरा बार्ख अच्छा बारक दो प्रकार गाए, एक तो इ cerva बार और कका है इंदर बार्ख और एक दुमारा पर गाए आउटर गाश फिक है पढ़ी होती है, पेड़ बढ़ा होता है, तो मेरा जो सेंटरल पोर्शन है, वो मर जाता है, ठीक है, वो मर गया, अब क्या होगा, उसके अंदर का जो गोंता हो सब बहार की दरब चला गया है, हार्ट और भी मरी हुई है, यह जो लकड़ी है पहले जिंदा थी लेकिन अब अ और इसके अंदर के जितना गोंता वो सब चला गया बहार की हो, सब चला गया बहार की हो, ठीक है, तो जो सैप उड़ है, उसके अंदर अपी कोंद है, वो जिंदा लगड़ी मैं यह लिख देता हूं सर, मैं यह लिख देता हूं, कि जो मेरी लिविंग होड है, इसके अंद हर साल में एक बार आती है तो अनुल बोलते है अनुल मुतब साला ना यह रिंग अगर तुम्हें गिल नहीं तो पता चलते है कि एज किनी है ठीक है पूछा रत एक्जाम में कैसे मैं पेड़ की एज पता लगाऊं तो बताते हैं अनुल लिंग लो उसके तुम यह जो रेल्स लेखे हो। यह रेस होए फिसमें थी नहीं है, इनको बोलते है Medullarize, यह अपर रेस, यह रेस का काम है कि सारी अनल लिंगो पकड़ कर रखे, Medullarize को पकड़ कर, Medullarize का क्या होता है, सारी अनल लिंग को पकड़ कर रखता है, टीक है, Strength बहुत तो दोसको सब्सक्राइब टरूण है । निम बात तरूणे परिया पर लगटी पर लगटी की बात तरों आप अजीये रखते जनाए ठाल रोगटी की ठाले में तो पर लगटी की जो स्पचिपीक की बात तरूणी आजिक है फिसी तुम चूलिए पाई। पानी के खी अझाछी भागदी अटिन है। शिद अजली भीच पाईवाहिट हो अगर लगडी फाट रोंड़नो धुच्छे स्गाटिने पहती हैं। वित गीन अलगदी पांदी के भाँ अगर जो क्या अश्कित्एक हैं। तो वो लकडी के ओपी 1.54 के आस पास्ती नहीं तो लेकिन ओर अवरिदेंसी तो भाई पानी से कम रहती है और टैटी है वो मुश्यर कंटिंट लेकर मैं बात करो हुँ तो देखो तम्हारा जो यह एक फाइबर से कarden अजरा रही होँगी एक से डूक जाओ क्या देख्ए और यह जो अदिफ हैं यह अदरत आ इसवारी तो म ere crack्र hardware हैं एसके अधार हैनि यह और महती हैं व안च्थ ने तो पे इडार सब को फीस लेटी है यहां पेजमने कोशिष करो यहां पईल पानी कि कैविटीמת होसकता है और पानी तुम द्वार कोब्र में उसकता है जो अंदर someday जगे हैं वाहा से पाने क流गर हुआ घएक है। को के तो यहां से पानी निकलना शुरूँ होग और और बॉल्यूम चेज नहीं आए गा। लेकिन जैसे ही ही तुमारा कइविटी का पाने खतम भूआ। जैसे तुम्हारा cavity के पानी खतमगा फिर इसका नंबर लगने वाला है? फिर इसके पानी निकलना शुरू होगा? छेल से पानी तुम्हारा फाइबर से बहार निकलागा बहुत है जब तुम उसे ट्राइ करो देखे हैं है सर क्योंकि अवी स्रेटी से बाहर गया है लेकिन सेल वाली अधिक है तो एसा वार्टरा कंटेंट जिसके ने मेरे फाइबर फुली सैचुराइट रहें है इस वार्टर कंटेंग तो मैं बोलता हूं पायबर सैचुरेशन पोईंट क्या बोलता हूं और अगर तुमने इसके की वॉल्यूम काम होती है सेल की वॉल्यूम तभी कम होगी जब उसके अंदर का वॉटर कम होना शुल हो जाए तो फाइबर सैचुछिन पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है जिस पर इस सेल वॉज तो पूरे सैचुरेटरेटर है लेकिन लेकिन मेरा कैविटी खाली हो चुकी है अचा कितना वर्चर कंटरेटर इकमेंट के जाता है दस से बीस परसेंट दस से इस परसेंट चलिया इस डाइकशन का बहुता हूं अच्राइबर याध खीगा लोंगडू अच्राइर की जैथेटरेटर खाली हमाला लेजिए तो यह आपकी लांगडू आर्टिफर रेक्ष्ण और यह आपकी ट्रांफर्स दाइक्शन तो लागडू और दॉनिडूडू और यह आपकी ट्र जाता होगा है कि तर वि猪 है आप लगडी को एशे फूल करेंगे यह सारे फाइबर हो गए आप ने आपकी को कंथो कि तो कर अब है नुग तो ब subsidiर प्राइबर करें यह है अब आपने क्या करघा है अब आपने क्या क्या करें अब फिये लगाए तो क्योंकि फाइब्र आपके अपहीं मंट चाहिंगी, इस मतलब अलों आप यहाँ जेली ऑफ इस तो को हो सुद्ध मस टॉक्ट ने पड़ेंगे ड्यूनám ऐसे क्लिसों कि एंपर ज्लमाच शियेगं देज़ह दोस्तों यहां में बहुत सारे फाइबर पढ़िए हैं और फाइबर में जब हम नुए यहां और बंदालन फाइबर लगागे असे ऐसे को पड़े ओड comentarios जब पारे writing पाईबर और खंट मेरा देज ढ़न जांते हैं अब मैं बात करूंगा तो तो टेंसाल सबसे दा हो थी फिर बेंडिग मेरा पेड़ होदा है और तो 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 दब जाता हो जाती है वाटर पर्मील्टी क्या हो जाएं इसा ना हो कि आप लगडी के अंधर पानी जाएं पानी जादा सोख लेगो हो समझ रहा है उसी खुष्पू अच्छी रहनी चाहिए है फाइबर उसके स्टेट उने चाहिए समझ रहा है पायर रिष्टें जाए हो बेसिक चीव है यह होते पूछा के तो मैंने बता दिया है यह पूछा कि आप पान चाहिए यृवर्ट करते हैं फूचन करते हैं कुछ्छ फूछ था छाटे हो पाई लगडी को फिर निताती है और यृवर्ट करती हैं फो चलिए पहले रहने प्र पढ़रां देखिए अभी या ज्यां दीगी जै यहाँ पर जिर से कंट है ज Pearson पर जाते हैं विवाल्षेटिक देखते हैं जो को रोल होनी है इसे देखना जुटाहिए है चोंब जिर जाते हैं टिर स्वाइबर शोह पर Caesar策ता है तो उसको मैं बोलता हूँ तॉन गरेंगा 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 तॉन वह देख्जे स्वाइन है जुदू से रहती है तो मेरा क्या क्या रभ्दा है बेन चिंश कता है बेन इमेज के साथ आपको ढियदी नग से अज़में आ जाएगा आज आप अब फंगस देखिक दों फंगस क्या करता है सिर्ण देखिए देखि ऐसा fungus जो मेरे लकडी के सैफ को अटेक करे ना जो गोंद को अटेक करे और फ्लूगलगे धभ्बे बनगे बनगे देखिए यहां ब्लूगलँ पढ़गे तो मेरा ब्रूगल नोगे पर मिरा आता है ब्राउन रॉड यह देखिए यहां ब्राउन रॉड में आचार या जब बेंटिलेशन अच्छा नहीं होता है तो आपकी लकडी सढने लगती है और पाउडर का भूग लेने लगती है इसको मैं बोलता हूँ ड्राइ रोड अचा हार्ड मतलब हार्ड वूड देखिये हार्ड वूड देखिये हार्ड वूड तो आपकी बीच्टी होगी अंदर स compelling慟 जब मेरी सढ़ जया अंधर से लेकडी अदर होगर देखिये हां तो मैं बोलूगा में हार्ड वूड बoss स्वाकरी अंदर हिलका पठने लग्ता है जो मेरा sap, जो मेरा gohn रूज होने लगे, क्योंकि अंदर जो गॉन पे उसको फंगस न टैक कर लिए तो जब उसका पड़ने लगे तो में दुस्तों क्या पोँँदा ? बॉर्म भ्राइट कैमीकाला खर्शू रखो कमीकल आधा है इसाइक है करने कणने लगता है। थैए लैक्स पोड़ने लिख गुलिया रगता है, निगे रूदेफंटा लिखेग केमीकल еп warum है वहCrage भूल के जबारा कमे चाहिए। किई ? क्योंकि उसमें कुष्षा वज़ता है वैच वेसव वजङ वे वाइट निए डरक से वाइट निंडुर में और पर यह सेुलोलिलॉश यह वज लेकिन अब इस सम्झझो ज़या नहुत को इसमें cellulose attack होता है ठीक है अब ठीक है चलो पड़िया कोई प्रॉब्म नहीं यहां पर यह पढ़ लेना अच्छी से एक्जम असाल सी वास है जो important exam में आता है वो तुमारा बेटा है dry rod ठीक है हर्टृट में हाता है हा hours how to do queue okay एक है को यह ऑफ लाक है त्पर एक ऑर लीघनें पर ओश्ली पाहन क करता है वह तुमारा when is a wind rot , startling , chemical decommunion चलो तुमारा इंसेक्ट देखो महीन महीन पोल कर दें पिं거를 सोते पिंपोल क्र दें च्छोटे च्छोटे गोदा पिंके डायमेडर कर देंके बीटल refriger चोटी बेटल यो मेरीद मोर्ट से बड़वड़े हो था इंक तो लगड़ी को तहस्नेस कर देते हैं, फिर आती बड़ी में दीमत जिसको उतने हैं, तर्माइट और वाइट नहीं नहीं लगती हैं, तो लगड़ी जानती हो, दीमत को खाई चाती है, तीन तरह के नहीं इंसेक्ट हो गया, कुछ लग्डिया होती है जो तर्माइट रिश्टेंट होती है जैसे तुमारे टीक हो गई शीशा हो गई यह सब इस पर बीमत नहीं लगती है अब में बात करतो नैचरल पॉर्सिस कुदरती तरीक है तो केमिकल स्टीन होता है देखो देख रहा है यहां पर केमिकल स्टीन हो फेड हो गया है कलर चला गया है यह कुदरती अपने हाँ है एक्सटनल एजेंसी एस यहां पर कुछ तुमारा जो लकडी है वो डीकलगाई हो गई है फिर उकी मेरे नॉट्स तो यहां आओ तुम पहले नॉट्स तो निशानन पड़ गया है उसे में नॉट्स टीक है। जब तुम किसी उटा यह कारत होगे तो तुम नॉट्स पड़ जाये consume certification उसे यह चिछोंगर meditation एक बात जानले, यहां लिख देदा हमें note दालके, knots, decrease strength of, knots, decrease strength of timber, क्योंकि discontinuity आजागी, ठीके, strength क्या होती ही, अगर तो फूल करो, strength क्या होती है, कम, तर शेक्स मेटा क्या होती है, देगो जहाँ समेठा, शेक्स मेटा विख्या होती है, संजो, जो मेरी annual rings है, बताया था मेरी annual rings, वो separate हो जाएं, यहां लिखा हो है, longitudinal separation of annual rings, longitudinal separation of annual rings होती है, मेरी longitudinal separation of annual rings मेरी क्या होती है, शेट, अब होगा क्या, तुमारी दो annual rings एक के बाद एक लगी होई थी, और इसके उपर तुरंटी दूसरे annual rings शिपट के लगी होई हृए लेकित, अब क्या हो एन के बीच में आगा racialreck में इनके बीच में आगया gap, इनके बीच में आगया gap थी。 ऑब मेलो। यहां सेदोणी हैं year away. इदने अरिया में अलग होगी और यह पूरा नीचे तक गाया हूँ पूरा गाा पूरा नीचे तक. यहां देखो बेरे और स्वाल खुटा और सखुटा आई पूरी रिंक की आते हाई आई टिक है फिर हार्ट शेक में या और आ आए और बाहर की तरफ जाके छोटे हो जाएं यहाँ यह इस तरह के जो मेरे क्रैक्स हाते हैं जो अंदर की तरफ जाधर चोड़ें लेकिन बाहर की तरफ हो थो ऑखलें हैं बहार की तरब रहें लेकिन अंदर की तरफ रहे हैं इस तरहिक जो में हलाइक होता है और in derived जो बाहर की दरफ चोड़ी है उल्टा जो बाहर की दरफ चोड़िए लेकिन अंदर की तरफ बाहर की दरफ दोस्तो और ये वह गए बाहर की दरफ पत्पने ऊंचे मैं पी तो इस सारी आदके आख कूशेया सिर्क चैलस किया होता है सर जो की लकडी है उसमें आप देखेंगे गर जब चोड लग जा तो पगर में जो सॉफ टिशू निकलाता है इसको मैं कैलस भोलना हूँ निकलाता है मेरे करने दो कि पारल मेरे भटा का सुनित है ह। जब मैरे सब्सक्राइब करिए हुआ है कर समय दोसको कर समय जो रप्चर आजा जाता है इसँ मिख चलती है तो इस तरह की कुछ पढ़ जाते है बहार से तुम्हें देखा हो के लखो ऑनगारी जी चाल होता है उसे हृत बहुत चा सीघ्ठें गट्र अाइयज होते हैस न यहाँ मौत Research पानी में नवे पानी काम करते हैं। और वाद उसको और काती है। उसको और चोड़ा कटी है ? तो लगड़ी सिखूड़ने लगती हैं से और हवार की तो यो मेरे क्पड़ी भी सुझ पढ़ जाते हैं। अटे बहुत का जाता है, और न सबस्ट कर्णाथा है। कर संब्सक्त करें वर्ष नगल कंता वे पानी कहांते हैं कर मुख然 के बाष हैं ऐससे कम करने कोसिच करेंкус करेंगे मैं संथी समस्धा के संदा चोनग वह कंता है चोना आप मेर हैं करेंकच यह प्र सिंधा द मैंद्टिस प्रॉपलम कर दिया चैकिती है अगर मान लोग width के cross, यह width है, यह length है, अगर length के long बुड़ गया, length के long अगर width के cross बुड़ गया, तो मैं असे cut बोलूगा, ठीक है, क्या वो दोंगा, चोंग कर, okay, बिल्कुल सही, आचा, burl रहे गया, yes, burl रहे गया है, आचा, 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 burl लहे गया है, आचा, आचा, मान लो कहीं, जैसे मान लो तो अपने साथ सोचो कि तुम्हें बहुत को गहरी चोट आ गई, तो जब तुम बढ़े होगे तो उसका निशाना मिशा रहेगा, ठीक है, उसी प्रकार से, मान लो ट्री के stem में, कहीं पे मान लो चोट लग गई, बच्पन में, ठीक है, तो वहा पर भण, बच्पन में, तो मैं बढ़न, कब, ठीक है, और केस हार्टिंग, दूसको क्या होता है, दीखो, कोई सर्फेस, लकडी जब होती है, अगर उसमें केस हार्टिंग नहीं होगी है, तो ऐसा रहेगा, ऐसा दिखेगा, लेकिन होता क्या है, कहीं पे स्रिंकेज जदा ह तो उसमें तनाव आ जाते हैं रेजिट्विल स्ट्रेस आजाते हैं उसके से होता क्या है लेकड़ी केस हार्णिंग इसे अंदर छे जाते हैं कहीं जाता है यहाँ जाता क्या है उस तनाव यहाँ पे तो यहां पे वालो टेंसार पॉर्स आगया है। तो लखडिया आधी कहीं चोली आधी कहीं पद्धिय आधी अगर पूरे ऐसे स्प्लिट कर दे लखडी को फीस से आता कर दे तो मैं बोनुमा स्प्लिट अगर चेक तुमारा एक एड़ से दूसरे एड़ तो उसे बोनुमा स्प्लिट तु पुष्ट उपन समझते ही हो मेरी पुस्प कर्दी स्प्लिट कर जाती है जाबर्ड गरं करें पर वैसे मेरी टिंबर भी ऑड़ कर लेकिशिये चेयँ है तो पीक है पिजर्शन क्या हो कर तो आपना चक्रत पार्णों कर चाहए अचा सभी कि आप सम्झोज़ रहा है। तो प्रेजर्वेशन हम लोग करने के फूरी कोशिश करते हैं। लेकिन याँ अपको प्रेजर्वेशन से मेरा मॉइस्टर ना कम होता है ना मेरा स्टेंज बढ़ती है। अब आपको प्रेजर्वेशन मेरा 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 वहाँ अपको प्रेजर्वेशन एक पार्स लेकों अपको अपको अस्वाइशन नेकरते हैं। और पानी के लेते हैं और बढ़िया से मिला के ब्रश कर देते हैं इसके उपर लगडी के उपर और ये जो है नेरा वाइट एंड से दीमत से मेरे लगडी को बचा लेता है दीमत से मेरे लगडी को बचाता है याद रखना है एक्जाब हो सकते हैं कि A.S.P.U. ट्रिटमेंट क्या करता है तो तुम बोलोगे दीमत से बचाता है वाइट एंड से बचाता है ते और क्या तरीक है चेमिकल सॉल्स कुछ हम लोग नमत के सॉलूशन लगा देता हैं तो इस इसमें कामाता है fire resistance लिए फिर मेरा clayosot oil होता है tar oil देखो यहां पे hair को में दिख रहा है अगर तुमने इसकी paint इसको अच्छे से brush कर दिया तो तुमारे जो fungus है तो फंगस सारी मर जाएगी बहुत जहरीला होता है clayosot oil बहुत जहरीला है तुमारे clayosot oil और नमारे fungus मर आप ऐसी moisture दूर भागते है याद आपको oil paint से काम होता है moisture से बचाना और उमर को बढ़ाना तो अपने ग़र है painting के उगड़ ताकि तुमारे durability बढ़ सके है ताकि तुमारे जो दिवार देख बढ़ से बढ़ से बढ़ से तो जो काम oil paints ना कर सके है अब हम लोगे करा solinum paint से तो जिए जैसे oil paint कलर दे रहते है Solinum paint भी कलर देते हैं देख साथ ही साथ यह क्या है बहुट tocsic है और white end जो मेरी दीमा ते उसको भगाते है तो solinum paint से इतना अच्छा है कि आप उसे painting कर सकते हैं, color भी पा सकते हैं आपने साब से color ही पा सकते हैं, color ही लेके अपया सकते हैं, और दीमा भी उपाझ जाएंगे, जा आ आ पूसकता है कि solinum paint क्या हठाने के लिए छीज करते हैं, इसको भी समझते हैं, इसको भी समझते हैं लोग। । इन्हों क्या करा। यहां sodium silicate है, और तुम्हारा चूना होता है, lime। भूजा हुआँ चूना, slate lime, उसको मिलाया। या ठखना sodium silicate और lime को मिलाया है। sodium silicate और lime के solution को मिला दिया दोस्तों मिला दिया ठीक है अब तुम क्या करो कि जो solution बना उसके दो पोड तुम्हारा जो लगड़ी उसके ऊपर एक बार बुल जाओ अब दोस्कों अगलाद वारा है सीजनिक देखो जो लगड़ी नहीं नहीं हम लोग गिराते हैं अभी मालो ताद आज लगड़ी अभी अभी गिरी है तो उसके अजर बेटा मुश्य कट्री बहुत ज़ग होता है जो फ्रेश्की कट्री उसके नहीं पचाथ से सा करते हैं मोश्य करके काम करने को मैं क्या बोलता हैं सीजनिक क्या बोलता हैं के यह utamakar तो युद तो सीजनिक क्यों कर रहे हैं आपको सुपन चलेगी और या तो या तो या तो नो घुड़ी आब उसकी आर्टोबीशनी कर दीजाए घर बहुत समझ रहा है तो अब ज़रा सुडू करते हैं कि कौन से मिखड कैसा है आट इपसे ने बॉइलिंग चेमिकाल लेट्रिकल किया है कि वाट पर सब लोग करते हैं लोग चली देखा जाए देखने क्या है एक देखने किया है एक बारिश का पानी ना चला ज़ए ओके यहां मैंने अब भूगा क्या है इसके भी से हवा पास पूसे अराम से एक दफिक और शूच जाएगी ताइम लगता है महीनों लग जाते है इसमें तो मैं बोलूगा इसमें कि रेट आप द्राइं बिटा अब लेकिन सफता है अहान है इसमेल है रिलाइबल है वो दिकत भात है नहीं पड़ी हुई अपनी और इसमेरा मॉश्यर कंटेंट कहां तर रिडियू हो जाता है इसमेरा मॉश्यर कंटेंट कहां तर रिडियू हो जाता है इसमेरा मॉश्यर कंटेंट कहां होगा इसमेरा 12-15 पर से रिडियू हो जाएगा अच्छा दूर्तों एयर सीजनिंग मेरा एयर उसकी जो असली शमता है, उसमें जदा परनिपड़े का ड्यूरेवल अची भी अच्छी रह लेह लिए हो लेकिन अब जब आप उसको अर्टिप्शिल करेंगे जैसे अर्टिबल करें एको बॉइलिंग तो बॉइली तो दोसले आप विल्म बनाए तो तु दोक्टिका आपने गरम कर दिया यहा उसके अंदर से जो भी ग्वन है. लकडी को आपने पानीता और परवर गरंग किया और उसके अंदर के सारा गोंद निकल गया उसके अंदर के सारा गोंद निकल गया किए कि दूसरा आपका क्या है है chemical सीजी दूसरा आपका कौन सा है chemical सीजी तो chemical सीजी की क्या होता है आपको जो टिमबर है यह टिमबर देख रहे हैं उसको आप नमक के solution में salt के solution बेटा आप उसको दूब हो देते हैं यह आपका container देख रहे हैं इसके लगडी बड़ी और salt का solution डाल दिया है क्यों क्यों कि आपको पता है नमक से असमोसिस की प्रकीशु उसीऊ जो जाती है और रहे मीटमर आपकी जो बहला जाएंगा आपकी जो बहु जाती है जो आपकी लखड़ीया है बहुत लचीरी जाती है उनकी लास्टिसिटी कम्जोर हो जाती है बड़ बहुत कोई मेखाड है बॉइलिक केमिकल्स का यूज करते हैं अम लोग 30-40 दिल लगते हैं उसको अम लोग दूबार हैं देते हैं अगला है दोस्तों मेरा अलेक्रिकल्स कीजिने क्या है इसमें क्या करते हैं लकड को रखते हैं इसके अत्रौस हम लोग विट्पी तुहारा दोड़ाते हैं थेकर मेरे पांच से अर्ट गंटे के अंदर यह सबसे रैपिड बढ़ते हैं जब आपकर करेंट इसके अंदर तौ सब क्या होगा खता हो जाएगा सब या पूरेट हो जाएगा ओके मैं इस चेंबर है ना सर उस चेंबर में सारी कंडिशन्स मेरे मनुताविग हो सकती है क्यों ऐसा सर उस चेंबर में सारी कंडिशन्स मेरे मनुतावि हो सकती है क्यों क्यों ऐसा सर क्यों क्योंकि बिड़ा इस चेंबर में जो भी बंदर मालीजे आपको मॉइस्चर कंट्रोल करना है आपका जो इंदर हुमिडिटी है जो भी हुमिडिटी वो सब आप कंट्रोल में तो फुल कंट्रोल मेरे हाथ में है, आप जैसे एर सीजिंग में आपका सब कुछ खुला हुआ था, कोई कंट्रोल नहीं है, यहाँ मॉइस्चर है, नमी है, टेम्प्रेचर है, हर यह चीज आपके कंट्रोल है, तो जो भी सुखाने का काम चलता है, वो एर टाइट चलता है, और एकदम सारी चीज़ें आपके कंट्रोल में हैं, तो कोई प्राउब्लम की बाद नहीं है, ठीक है, और किल सीजिंग में फास्ट होती है, लेकिन सबसे बहत्रीन लकड़ी जो मुझे मिलती है, वो मिलती मुझे किल सीजिंग से, याद रखी है, तो आपको याद रखना ह किल सीजिंग के एक एक एर टाइड चेंबर में होती है, जिसमें अंदर की कंडिशन पूरी हमारे कंट्रोल में होती है, और इस तरह की लकड़ी की स्ट्रेंज, डाम से अटैक नहीं होती है, युदि बहुत ही मजबूल रखी है, लास्ट है मेरे गोस्तों, वाटर डेख रहे है आपने इमेज दिखाई दे रही है, यह जो लकडि है, लकडि को दोज सो लोग पानी में छोड़ दते है, रनिंग वाटर में नंकडि में छोड़ देता हूं, और पानी इस डिर्शें देखे है, तो मैंने लकडी का बड़ हूं है, जो बड़ा क्रोस क्रो ak्य जो लकडी के अंदर वो सारा पानी क्या गड़ेगा थींच के फोंगे से बाहर करने का दूसरी रोड इस प्रकार से अगर मैं अपनी तिंबर को रुनिंग वाटर में इमर्स करता हूँ पार्शली आधा अंदर आधा बाहर तैरता हो जैसे कि आप यहां देख सकते हैं इमेज आपको दिखाई देही रही है तो इस प्रकार से क्या होता है मेरा क्या होता है गोंद सारा बाहर हो जाता रुनिंग वर्टर इंको बांद करते हैं और फोड जया तो लगडी निकल गई करते हैं और टिंबर जो मेरा है तो इसका सारा गोंद रिभू हो जाता है और फिर उसको बाहर निकालेंगे और उसको आप सुखा देंगे तुरण सुख जाएगी दूप में अच्छा लेकिन यह जो लगडी है इसकी वार्पिंग हो सकती बटा थिक है थोड़ी वार्पिं तो बहुत सारी प्लाई को जोड दिया तो बन जाएगा मेरा प्लाई बोल्ड तो मेरा बन जाएगा plywood ठीक है, combination of veneers, veneer मतल्ख slices, आपकी लगडी की बहुत पत्ली-पत्ली slices है, कुछ mm की है, आप देख रहेगा, यह जो slice आप देख रहे हैं, यह बहुत पत्ली-पत्ली पत्ली है, 0.5 mm ठीक ply यह बसी है, है ना, और बहुत सरी ply तो आपको जोड दिया, एकच उपर एक तो अबन जाएगा प्लाइबोर कोउमिरेशन औरिकला में यह सभाएवेवोर्ण में अमोर इस लिकला है यह प्लाइबोर आपको देख यह श्काते है इस प्लाइबोर आपको दिंग झाती को लिसे भीएख ने। इससे होता क्या है ? X में मजबूती रहती है और Y में मजबूती रहती है अब इस ply को जैसे महाले कि यहां मैं बनाऊ यहां करना प्लाइ बनाऊ तो इसको चाहे आप X में खीचे चाहे इसको आप Y में खीचे दोनों दर मजबूती बनाबर रहेगी क्योंकि X direction में आधी ply काम करेंगी और Y direction में भची हुई आधी ply काम करेंगी समझ रहा है यस सर तो plyboard इंदर मेरी दोनो डारेक्शन लगी हो थी है 90 degree पे और अर्थे चिपका जी आथी अच्छे चिपका जी आथी करका बादा जुआ जो मातें चाररा होता है तो जो भी तुमाने देखना है बहुंसरी जू भी उबहारी एंको तुम क्या करते हो सब को साफ लाके अच्छे से कम प्रेश कर देते हो ठीक है अ आप बुट डर्ष्ट हो गया है या बहुत सारी आपने पाईबर्स हो गई, या भूसे को नोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं? हस्क हो गया, है ना, हस्क हो गया, या वेजी टेबल और एनिमल, वेजी टेबल वेस्ट हो गए, तुमने बच्पन ने गर hard word पे लिखा हो बच्चो, hard word पे paper दिया तुमनों में, होर तुमों देखते हैं गंदा-घंदा रहती है यह तुमों गंदा रहता है तुम आरफ के डेखीया पाइज-धॆ छेगे वेटा तुम्मों जिसे फ्लाइड रहती है पड़ियों जिसी फ़ी उते हैं तुम्हें हमगाचा की फ्लाम में वेटेबल में अच्छे से कंप्रेस कर देते हैं अच्छे से कंप्रेस कर देते हैं अच्छे से कंप्रेस करा एक दम चिप्का दिया और मेरा बन जिया है फाइबर बोर्ड और हाइबर बोर्ड को मैं अपने स्कूल में कि लुए कि युवाट होते हैं फिर और ब्लॉप कर्द गवें z हैं फिर राचर ब्लॉट धालिज में अगा सकति है अगर प्लाइव के प्लाइब लाओ ये वी शेट हैं below you can get throttle under up containing equipment on your target रखते हैं बस 20 में लकडी और दोनों तरफ उसको किससे सराउंड कर देते हैं यह प्लाई दूसी प्लाई देखी और फिर उसको जोड़ देते हैं आखरी तिमबर और उसके यूज आपको समझ जाजएगा आपको समझ आजएगा इक फाइबर बोर आखरी में है कि चली आप देखिए कुछ पिंबर और उसके आतम नों खतम करते हैं तो जो चिर लकड़ी हो पर हलकी ती चिर दियोदार यह मेरी क्या थी सौफ टूकी हलकी लकड़ी ती तो वह दियोदार मेर बिए कि अच्छी लखडी होगी इन्हें अच्छे से कर सकते हैं इसमें शाइनिंग आती थोड़ी सी तो साल लखडी से मैं और अगूशड जो होते हैं इसे मैं यूज़ करता हूँ वह मेरा कौन साल लखडी है बच्छो बिल्कुल बद भूलिए का टीग मेरी सबसे स्ट्रॉंगेस लखडी है सबसे हाई क्वालिटी का फरनीचर रेल्वे के स्निपर होते हैं जब भी मुझे हैवी रोड देना होता है तो मैं टीग लखडी यू मलवरी पेटा आपकी श्पोर्ट बुड में यूज़ हो ती है विलो लखडी भी होती है इसे मैं यूज करता हूँ तहां एक विलो भी ऐगजांबल लेते हैं जो कश्मीरी लखडी आती है कश्मीरी लखडी आपको पताओ तुनिया वर्डी जितने बैट से जो भी स्पोर पॉड़ो are many Pinnca सब्सक्राइब अब यह सबत है मेरे शव coffee मैरन सब्सक्राइब आप और करके यह आपके 90-95% कुश्चन इस माराथान के अदर से हो जाएंगे, ठीक है, गेट और यह सीगे, क्योंकि कुश्चन जातर बिटा, इसी मैं साथ है, आई होप आप लोग को अच्छा लगा होगा, ठीक अब यहाँ स्वाप करते हैं, चलिए आप लोग गें सी की लेक्चर को ऐसी फ आनगार्मी की आप में जाके आप सर्च कर लिए चेतन सक्से ना मुझे फॉलो करिए, मैं महां पर आप लोग के लिए इस्पेशल ग्लासिस दूँगा, पढ़िया से इक रहा है, चिंता मत कीजिए आप लिए इस्पेशल ग्लासिस आपकी चलेगी, चेतन सक्से ना सर्च क तो सुबह मिलते हैं दोसको हम लोग, यस हो बाती जोगी जोगी चीज़े होंगी उसको हम लोग कवर करने कुशिच करेंगे, बाती पीडियास की चितना मत तो आज ही मैं कुछ करूंगा, ठीक है, और जो भी आप लोग के डाउट होगे रहा है वोसा आप जो है, सोशल हैं यह और पॉजिटिव रही है जब ठीक है, चलिए, थैंक्यू अव्रीवन, पीडियास आपको मिल जाएगी